नमस्कार साथियों, उम्मीद है कि आप ठीक होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि भारत सरकार ने अभी हाल ही में लॉकडाउन थ्री की शुरुआत कर दी है और ये कहा है कि चार मई से भी अभी स्थितियां ठीक होने में समय लगेगा। दो सप्ताह का लॉकडाउन फिर से बढ़ाया है। हमारे फ़ायदे में ही है कि हम सुरक्षित रहें और अगर सरकार ने ऐसा किया है तो ज़रूर इसके पीछे कुछ मजबूरियां रही होंगी। इस कोरोना से, नोवल कोरोना वायरस से लड़ना उतना आसान है भी नहीं जितना हम सोचते हैं। लंबी लड़ाई है, विशेष रूप से शिक्षण संस्थाओं के लिए, सिनेमा हॉल्स के लिए, ऐसे हर गतिविधि के लिए जहाँ पर कई लोग एक साथ होते हैं, लंबी लड़ाई है। मेरा ख्याल है कि अभी कम से कम कुछ महीनों तक क्लासेस की परमिशन तो नहीं मिल पाएगी, इसलिए ज़रूरी है कि हम थोड़ा सा ऑनलाइन लेवल पर पढ़ने का अभ्यास करें, किताबों से पढ़ने का अभ्यास करें और मुझे उम्मीद है कि आप इसकी कोशिश कर भी रहे होंगे। करीब सात आठ दिन पहले मैंने एक वीडियो पोस्ट किया था जिसमें बताया था कि केशवानंद भारती केस की बैकग्राउंड क्या थी और उससे जो मूल ढांचा यानी कि बेसिक स्ट्रक्चर of constitution develop हुआ उसकी कहानी क्या थी। मुझे डर था दो बातों का। एक तो ये कि कुछ लोग कह सकते हैं कि ये बहुत ही मुश्किल है, इतना क्यों संविधान के आर्टिकल्स को आप बीच में ले आते हैं। तो मैं सचमुच डरा हुआ था, इसलिए मैंने कहा भी था उस वीडियो में बार बार कि भाई अगर आप घबरा जाएं तो बीच में पॉज लीजिए, ब्रेक लीजिए, चाय पी लीजिए, उसके बाद कर लीजिए कवर। दूसरा, मैं ऐसे भी कुछ विद्यार्थियों को जानता हूँ जो मेंस देते भी हैं और उनका कहना ये होता है कि हम एकदम टू द पॉइंट चाहते हैं कि हमें हर प्रश्न के नोट्स मिल जाएं, बस पॉइंट्स मिल जाएं कि कौन से चार पॉइंट्स लिखने हैं, उसके बियॉन्ड हम ना पढ़ें। तो मुझे लगा कि शायद हो सकता है कुछ लोग ये भी कहें कि इतना विस्तार में, इतनी गहराई में जाने की ज़रूरत ही क्या है। पर हाँ, जहाँ तक मेरा सवाल है, मुझे हमेशा से लगता है कि पढ़ाई गहराई में ही होनी चाहिए। पढ़ाई का मज़ा ही तब है कि जब सारी बातें समझ में आएँ, तुलनात्मक अध्ययन हो, पृष्ठभूमि का अध्ययन हो। और मेरा मानना है कि दुनिया में कुछ भी समझना हो, यदि आप उसकी बैकग्राउंड समझ लेंगे तो आपको वो चीज़ें एकदम साफ समझ में आएंगी। बिना बैकग्राउंड को समझे चीज़ें समझना मुश्किल होता है। मैं तो कई साल फिलोसफी का अध्यापक भी रहा हूँ और मैंने हमेशा पाया कि अगर आप किसी भी फिलोसफर की बैकग्राउंड समझ लें कि वो कौन से स्थान पर था, कौन से समय में था, उस समय और स्थान के सिचुएशंस क्या थी, तो आप पाएंगे कि उसका नब्बे फीसदी दर्शन, उसके नब्बे फीसदी विचार उन परिस्थितियों से ही डेवलप होते हैं, रिफ्लेक्ट हो जाते हैं, बहुत आसान हो जाता है। बहरहाल आज हम थोड़ा और आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको धन्यवाद देना चाहूँगा कि आपके कमेंट्स इतने अच्छे आए, इतने प्रोत्साहित करने वाले हैं कि मैं उन दोनों भयों से मुक्त हूँ कि आप डर जाएंगे या आप लंबे वीडियो से बोर हो जाएंगे या आप चाहेंगे कि इतना विस्तार में ना जाएं, गहराई में ना जाएं। मैं उत्साहित हूँ। हिंदी माध्यम को लेकर लोग कहते हैं कि उसमें लोग गहराई की अपेक्षा नहीं करते, उम्मीद नहीं करते, लेकिन आपके कमेंट्स ने बताया कि आप ऐसी एजुकेशन जिसमें गहराई हो, विस्तार हो, उसे पसंद करते हैं और मैं बहुत शुक्रिया कहना चाहता हूँ आप लोगों को। और इस वीडियो को लेकर आपकी खुशी का एक परिणाम ये भी हमने देखा कि पिछले सात आठ दिनों में लगभग सत्तर अस्सी हज़ार लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब किया और देखते देखते ये चैनल तीस लाख सब्सक्राइबर्स के साथ केवल आईएएस की तैयारी से जुड़े हुए चैनल्स में सबसे ऊपर आ चुका है और मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने ऐसा किया। आप सबसे निवेदन है कि अगर आपको इस तरह के वीडियोस अच्छे लगते हैं, पढ़ना चाहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों से भी कहें ताकि वो लोग भी इन चीज़ों का अध्ययन कर सकें, आनंद ले सकें। बहरहाल शुरू करते हैं। जो कमेंट्स थे वो कमेंट्स थे आमतौर पर यह कि शाहबानो केस पर एक वीडियो बना दिया जाए, तो शाहबानो केस थोड़ा सा हटके है, उसको हम करेंगे, जल्दी ही कर लेंगे कभी ना कभी। मैंने तय किया कि जब तक लॉकडाउन चलता रहेगा मैं लगभग हर आठ दस दिन में एक आध वीडियो बनाता रहूँगा ताकि कुछ ना कुछ चीज़ें आप तक पहुँचती रहें। अधिकांश लोगों ने कहा कि बयालीसवां संविधान संशोधन, चवालीसवां इमरजेंसी, उसको हम समझना चाहते हैं। तो मुझे भी लगा कि 73 तक हमने जब केशवानंद भारती केस पढ़ ही लिया तो उसके बाद लॉजिकल प्रोग्रेशन यही बनता है कि हम पहले उसके बारे में देखें। कुछ व्यूअर्स ने और भी कुछ सुझाव दिए, वो हमारी टीम ने नोट कर लिए हैं। जब जब मौका मिलेगा उस पर हम वीडियो बना के आपसे डिस्कशन करेंगे। बहरहाल आज मैं जो कहना चाह रहा हूँ, मूल मुद्दा ये है कि जो बयालीसवां संशोधन था और चवालीसवां संशोधन था, हमारे संवैधानिक इतिहास के सबसे महत्वपूर्ण अगर आपको दो संशोधन चुनने हों तो मेरे ख्याल से इस पर कोई विवाद नहीं होगा कि बयालीसवां और चवालीसवां संशोधन ही सबसे महत्वपूर्ण है। बयालीसवां हुआ उन्नीस सौ छिहत्तर में इमरजेंसी के दौर में, और चवालीसवां हुआ उन्नीस सौ अठहत्तर में, जिस समय जनता पार्टी की सरकार चल रही थी, मोरारजी देसाई उस समय भारत के प्रधानमंत्री बन चुके थे। ये दोनों बहुत व्यापक संशोधन है, इनको समझने के लिए अपने आप में हमें दो से तीन घंटे कम से कम देने होंगे। संविधान के बहुत सारे प्रावधान समझने होंगे कि आखिर क्या हुआ था उसके दौर में। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि बयालीसवां संशोधन ठीक से समझें तो पहले उसकी बैकग्राउंड को समझना होगा। और मेरा ख्याल है कि आज की जो क्लास है या आज का जो वीडियो है उसमें हम बयालीसवें संशोधन की पृष्ठभूमि तक पहुंच पाएंगे, क्योंकि उसके पहले भी बहुत लंबी डिटेल्स, बहुत लंबी स्थितियां हैं। और हमें यह समझना है कि 1971 से लेकर 1976 तक क्या परिस्थितियां बनी कि भारत में आपातकाल लगाना पड़ा? मतलब इंदिरा जी की भाषा में कहें तो लगाना पड़ा और जयप्रकाश नारायण जी की भाषा में कहें तो लगाया गया, गलत तरीके से लगाया गया। क्या वजह थी? अगर उन परिस्थितियों को थोड़ा ध्यान से समझेंगे तो आपको सारा का सारा संविधान का विकास क्रम समझ में आएगा। 1971 से 76 के दौरान 24वें संशोधन से लेकर लगभग 39वें संशोधन तक की सारी प्रक्रिया पूरी हुई। मैं 1976 में अभी केवल 15 अगस्त तक की बात कर रहा हूँ। 15 अगस्त के बाद संशोधन और भी हुए क्योंकि 40, 41, 42 भी इसी साल में हुए थे। लेकिन मैं अभी 15 अगस्त की डेडलाइन दिमाग में रख के चल रहा हूँ, या और स्पष्ट करूँ तो मैं 10 अगस्त की डेडलाइन ध्यान में रख के चल रहा हूँ। 10 अगस्त 1976 तक जो संशोधन हुए वो 24वें से लेकर 39वें तक थे। इनमें से कुछ संशोधन तो गौण हैं जिनका बहुत महत्व आपकी पढ़ाई में नहीं आता है, लेकिन कुछ बड़े महत्वपूर्ण हैं। तो बेहतर है कि हम थोड़ा सा बैकग्राउंड समझते हुए चलें, कब क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों देश में आपातकाल लगा, क्या सिचुएशंस बन गई थी, उसका इतिहास क्या था और उसके साथ साथ संविधान में परिवर्तन कैसे कैसे हो रहे थे, ये समझने का प्रयास करते हैं। लौट के आते हैं पिछले वीडियो की कुछ बातें मैं फिर से लिंक करूंगा। पिछले वीडियो के अंत में बहुत संक्षेप में कुछ बातें की गई थी क्योंकि समय का अभाव था। आज वहीं से शुरू करते हैं और वो है 1971। आपको अच्छे से ध्यान होगा कि 1966 में शास्त्री जी की मृत्यु के बाद Indira Gandhi प्रधानमंत्री बनी। 66 से 67 तक स्थितियां डामाडोल थी क्योंकि देश में दिक्कत थी और कांग्रेस पार्टी के भीतर भी दिक्कत थी। 67 में इलेक्शन हुआ, लेकिन उस इलेक्शन में कांग्रेस पहली बार बहुत कमज़ोर तरीके से जीती और बहुत सारे राज्यों में गैर कांग्रेसी सरकारें बनी। उसी समय राम मनोहर लोहिया साहब ने एक नारा दिया, गैर कांग्रेसवाद। उन्होंने ही कहा कि Indira Gandhi एक गूंगी गुड़िया है जिसको कांग्रेस ने जानबूझ के पर्दे के सामने खड़ा कर दिया है। Indira Gandhi ने इलेक्शन किसी तरह से लोकसभा में जीता, सरकार चलाई। मोरारजी उनके उप प्रधानमंत्री भी थे, वित्त मंत्री भी थे। 67 से 69 तक चीज़ें किसी तरह खींचती रहीं। इस बीच में Indira Gandhi चाह रही थी कि बैंकों का राष्ट्रीयकरण करें, प्रिवी पर समाप्त करें। मोरारजी क्योंकि पूंजीवाद के समर्थक थे, उनकी इच्छा थी कि ये सब न हो। अंत में राष्ट्रपति चुनाव के समय ऐसा हुआ कि नीलम संजीवा रेड्डी को राष्ट्रपति का प्रत्याशी कांग्रेस ने जैसे ही बनाया, उसके एकदम बाद Indira Gandhi ने मोरारजी से इस्तीफा मांगा वित्त मंत्री के तौर पर, यह कहते हुए कि आपकी विचारधारा पार्टी की विचारधारा से या सरकार की विचारधारा से मैच नहीं करती है, इसलिए आपका इस्तीफा चाहिए, आप उप प्रधानमंत्री बने रहिए, लेकिन आपको वित्त मंत्री पद से इस्तीफा देना होगा। ये बात जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर की बात है।
ये तो बहुत अपमान की बात थी। मोरारजी को इस्तीफा देना पड़ा और जैसे इस्तीफा दिया, इस्तीफा देने के तीन ही दिन बाद बैंक राष्ट्रीयकरण का अध्यादेश आ गया। उसके बाद राष्ट्रपति के चुनाव में आपको ध्यान है कि नीलम संजीवा रेड्डी हार गए, वीवी गिरी जीत गए। उसके बाद कांग्रेस संगठन के साथ Indira Gandhi की तकरार बढ़ती गई और 12 नवंबर उन्नीस सौ उनहत्तर को उनको कांग्रेस पार्टी से निकाल दिया गया। उन्होंने फिर किसी तरह से डीएमके और कुछ कम्युनिस्ट पार्टियों के सहयोग से सरकार चलाई। सहयोग मुफ्त में नहीं मिलता है राजनीति में, हर सहयोग की कुछ कीमत होती है, वो कीमत भी चुकाई। वो कीमत क्या है शायद आज नहीं तो अगली क्लास में डिस्कस करेंगे, बीच में जिक्र आएगा उसका भी। 69 से 70 तक किसी तरह से सरकार को खींचती रही वो। बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया, सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया। प्रीवी पर्स के लिए अमेंडमेंट करने का प्रयास किया, राज्यसभा में एक वोट से हार गई तो उन्होंने एक आदेश निकलवाया राष्ट्रपति से, सुप्रीम कोर्ट ने वो भी खारिज कर दिया। और उस समय तक गोलकनाथ केस का फैसला आ ही चुका था। सुप्रीम कोर्ट ने सरकार के हाथ बांध दिए थे कि वो किसी भी वजह से किसी भी मूल अधिकार में थोड़ा सा भी संशोधन नहीं कर सकती है। Indira Gandhi मन बना चुकी थी, 20 सूत्री कार्यक्रम अनाउंस कर चुकी थी, जनता के बीच में ये भाव देने लगी थी कि अगर गरीबी हटानी है तो सरकार को शक्तियां मिलनी चाहिए। एक बहाने की तलाश में थी और बहाना उस दिन मिल गया दिसंबर 1970 में, जिस दिन सुप्रीम कोर्ट ने प्रीवी पर्स वाले मामले में Indira Gandhi के आदेश को खारिज कर दिया, रद्द कर दिया। उसके तुरंत बाद Indira Gandhi ने दिसंबर 1970 में कहा कि अब हम इलेक्शन करवाएंगे। इलेक्शन जो कि 1972 मार्च में होना था, 1971 फरवरी मार्च में हुआ और एक साल उसको प्रीपोन करके Indira Gandhi ने एक और फायदा उठा लिया जिस पर बहुत कम लोग ध्यान देते हैं। फायदा ये उठा लिया कि उससे पहले तक उन्नीस सौ बावन, सत्तावन और बासठ, सड़सठ इन सब में जो इलेक्शंस हुए लोकसभा के और सब राज्यों की विधानसभाओं के एक साथ हो रहे थे। जैसे Indira Gandhi ने लोकसभा का इलेक्शन 1972 के बजाय इकहत्तर में करवा लिया तो लोकसभा और विधानसभा के चुनाव अलग-अलग हो गए। आजकल आपको पता है कि नरेंद्र मोदी जी की सरकार कोशिश कर रही है कि सारे इलेक्शन साथ-साथ हों। उस समय पहली बार ऐसा हुआ 1971 में कि इलेक्शन अलग-अलग हुए। इलेक्शन अलग होने से फायदा जो इंदिरा जी को मिला वो ये फायदा था कि जब साथ-साथ होते थे तो रीजनल पार्टीज, क्योंकि रीजनल पार्टीज 1967 से बड़े पैमाने पर आने लगी थी, तो क्षेत्रीय दल क्षेत्रीय मुद्दों को उभार के विधानसभा और लोकसभा दोनों चुनावों में बढ़त बना लेते थे। अब अगर केवल लोकसभा के चुनाव हैं तो इसका मतलब है कि राष्ट्रीय मुद्दे केंद्र में रहेंगे और राष्ट्रीय मुद्दे केंद्र में रहने पर Indira Gandhi जी को फायदा होना ही होना था। तो आपको पता है कि 71 में वो तीन सौ बावन सीट लेकर आई, जो कि ज़बरदस्त जीत थी। और चार पार्टियां जो उनके खिलाफ एक साथ अलायंस बना के लड़ी थी, ग्रैंड अलायंस बना के लड़ी थी, जिनमें एक थी कांग्रेस ऑर्गेनाइजेशन जो निजलिंगप्पा और मोरारजी देसाई की पार्टी थी, के कामराज की पार्टी थी वो। दूसरी थी स्वतंत्र पार्टी, जिसमें अगर आपने नाम सुना हो चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, उनकी पार्टी थी। उन्होंने उन्नीस सौ उनसठ में कांग्रेस से अलग होकर एक नई पार्टी बनाई थी जो पूंजीवाद का समर्थन करती थी, बेसिक सी बात यह है। तीसरी पार्टी थी भारतीय जनसंघ, जो उन्नीस सौ इक्यावन में बनी थी श्याम प्रसाद मुखर्जी जी के हाथों, और इस दौर में बलराज मधोक, दीनदयाल उपाध्याय उस पार्टी के केंद्रीय नेता हुआ करते थे। और चौथी पार्टी थी संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी, जो जॉर्ज फर्नांडिस नाम के एक बहुत अच्छे नेता की पार्टी थी, जो प्रजा सोशलिस्ट पार्टी से अलग होकर बनी थी, बाद में वापस उसमें मर्ज हो गई थी, लेकिन इस समय वो अलग पार्टी थी। इन चार पार्टियों ने मिलकर चुनाव लड़ा उन्नीस सौ इकहत्तर का। जो राजा महाराजा थे उनमें से अधिकांश स्वतंत्र पार्टी के साथ जुड़े हुए थे। और हुआ क्या, Indira Gandhi को तीन सौ बावन सीटें मिली और इन चारों पार्टियों में ग्रैंड अलायंस को मिलाकर उनचास सीटें मिली। तो Indira Gandhi एकदम धूमधाम से प्रधानमंत्री बनी, पूरी ताकत उनके हाथ में थी। और अब यहां तक का हिस्सा मैंने संक्षेप में पिछली वीडियो में आपको बताया था, यहां से समझना शुरू करते हैं आगे क्या हुआ। मैंने बांग्लादेश का जिक्र भी किया था, लेकिन आज बांग्लादेश को विस्तार में समझना पड़ेगा क्योंकि उसका संबंध हमारी इमरजेंसी से बहुत गहरा बनेगा। कैसे बनेगा वो अंत में समझ में आएगा, लेकिन अभी बैकग्राउंड के तौर पर समझ लेते हैं। अब उन्नीस सौ इकहत्तर में क्या-क्या हो रहा है ध्यान से देखना है। Indira Gandhi जैसी पीएम बनी उन्नीस सौ इकहत्तर में, उनके सामने सबसे पहला जो संकट था वो बांग्लादेश का संकट था। बांग्लादेश के संकट को लेकर कुछ बेसिक फैक्ट्स आपको पता होने चाहिए। आपको पता है कि जब पाकिस्तान बना तो पाकिस्तान एक अजीब से नक्शे वाला देश था। पाकिस्तान का एक हिस्सा था पश्चिमी पाकिस्तान, जो आज का पाकिस्तान है, जिसमें पंजाब का हिस्सा आता है, बलूचिस्तान का आता है, सिंध का हिस्सा आता है, वो सारा पश्चिमी पाकिस्तान है। और पाकिस्तान का दूसरा हिस्सा जो आज का बांग्लादेश है, जिसको पूर्वी पाकिस्तान कहते थे। देखिए, पाकिस्तान का जन्म एक बहुत गलत आधार पर हुआ। वो आधार ये था कि एक धर्म को मानने वाले एक देश होने चाहिए। भाई हम भी मुसलमान हैं, ये भी मुसलमान हैं, सारे मुसलमानों को एक देश होना चाहिए। ये ग्राउंड जिन्ना साहब ने लिया था। और जब जिन्ना ने ये ग्राउंड लिया, जिन्ना अपने आप में शुरुआत में सांप्रदायिक नेता नहीं हुआ करते थे, लेकिन लेटर फेज में सांप्रदायिक होने लगे और उन्होंने पाकिस्तान का जन्म करने में बड़ी भूमिका निभाई। लेकिन ये इतना आसान था नहीं जितना वो समझ रहे थे। पश्चिमी पाकिस्तान की भाषा थी पंजाबी, थोड़ी बहुत आप सिंधी मान लीजिए, थोड़ी बहुत बलूची मान लीजिए। पूर्वी पाकिस्तान की भाषा थी बांग्ला, क्योंकि वो पश्चिम बंगाल से अलग होकर बना था।
धर्म से बड़ी चीज होती है भाषा, ये बात जिन्ना समझ नहीं पाए थे और बाद के लोग भी समझने से इनकार करते रहे, जिसका परिणाम ये हुआ कि बांग्लादेश एक स्वतंत्र देश बनकर सामने आया। 1948 में ही जिन्ना ने, जिन्ना की मृत्यु 1948 में ही हुई, जैसे महात्मा गांधी 1948 में गए, जिन्ना भी 1948 में चले गए। उससे पहले जिन्ना ने घोषणा की कि पाकिस्तान की जो राष्ट्रभाषा है, राजभाषा है, वो उर्दू होगी। उर्दू भाषा का संबंध दरअसल किसी धर्म से है नहीं। उर्दू भाषा क्या है? जो हिंदी भाषा है उसका ग्रामर और फारसी भाषा के कुछ शब्दों का अनुपात ज्यादा हो तो उसको बोलते हैं उर्दू। उर्दू का जन्म और विकास कहाँ हुआ? थोड़ा सा दक्षिणी भारत में हुआ, दक्षिणी भारत में हुआ, हैदराबाद के आसपास, मराठा क्षेत्र के आसपास, थोड़ा सा मेरठ और दिल्ली के आसपास हुआ। पाकिस्तान जहां बना उस इलाके की भाषा वो थी ही नहीं, पर उन्होंने तय किया कि अब उर्दू को, क्योंकि उर्दू को वो स्टेटस देना चाह रहे थे ताकि लगे कि पाकिस्तान एक मुस्लिम देश, मुस्लिम भाषा वाला देश है, जबकि भाषाएं हिंदू मुस्लिम नहीं होती हैं। जैसे ही घोषणा की वैसे ही पूर्वी पाकिस्तान में शेख मुजीब और कई और लोगों के नेतृत्व में उसके खिलाफ आंदोलन हुआ, क्योंकि उनका कहना यह था कि हम बांग्ला भाषी हैं, हम बांग्ला के माध्यम से ही आगे बढ़ना चाहते हैं। पाकिस्तान के निर्माण के समय से ही भाषा का मुद्दा उभरना शुरू हो गया था। खैर, वो दब गया, चलता गया, चलता गया। पाकिस्तान में 1970 तक इलेक्शन हुए ही नहीं। कहने को उन्नीस सौ चौवन में एक बार हुए, उन्नीस सौ बासठ में दूसरी बार हुए, किंतु वो दोनों इलेक्शन इनडायरेक्ट इलेक्शन थे और सीमित इलेक्शन थे। 1970 में याह्या खान वहां के सैनिक तानाशाह थे। उनको लग गया कि अब इलेक्शन करवाए बिना मामला चल नहीं पाएगा। तो फाइनली तय हुआ कि 1970 में अनाउंस हुआ कि अब हमारे देश में पहले आम चुनाव होंगे। दो पार्टियों में टकराहट थी। पश्चिमी पाकिस्तान में जनरल अंडरस्टैंडिंग थी कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, पीपीपी है, उसके नेता उस समय जुल्फिकार अली भुट्टो हुआ करते थे। जुल्फिकार अली भुट्टो की बेटी थी बेनज़ीर भुट्टो, और बेनज़ीर भुट्टो के बेटे अभी जो बिलावल भुट्टो हैं, जो बाकी पॉलिटिक्स में नए नए नेता हैं, वो हैं। जुल्फिकार अली भुट्टो को लेकर सहमति थी कि पश्चिमी पाकिस्तान के सबसे लोकप्रिय नेता वही हैं और उम्मीद है कि वो सरकार बना सकते हैं। उधर पूर्वी पाकिस्तान, पूर्वी पाकिस्तान की आबादी ज़्यादा होने की वजह से वहाँ सीट थोड़ी ज़्यादा थी। कुल 300 सीटें पाकिस्तान की नेशनल असेंबली में थी, यानी कि वहाँ की लोकसभा में थी, जिनमें से 160 सीटें, 160 के एक सौ बासठ सीटें शायद थी वो पूर्वी पाकिस्तान में, जो आजकल बांग्लादेश है। 161 या 162 सीट्स वहाँ पर थी।
याह्या खान को भरोसा था कि पश्चिमी पाकिस्तान में जब जुल्फ़िकार भुट्टो साहब जीतेंगे तो ये बन जाएंगे पाकिस्तान के प्रधानमंत्री और ये मुझे राष्ट्रपति बनाने की व्यवस्था कर देंगे। ये उनके बीच की अंडरस्टैंडिंग पहले से बनी हुई थी। इसी उम्मीद पे इलेक्शन करवाए गए थे। इलेक्शन हुए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पश्चिमी पाकिस्तान, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, इन्होंने जनता को वायदा किया रोटी, कपड़ा और मकान। और भुट्टो साहब मतलब ऑक्सफोर्ड से, स्टैनफोर्ड से पढ़े हुए थे, काफ़ी ज़्यादा उनका अध्ययन था, उसके बेस पे वो बात करते थे, रोटी कपड़ा मकान की बात करते थे और अच्छे पॉपुलर आदमी थे। पर जो पूर्वी पाकिस्तान था वहाँ मुजीबुर रहमान, शेख मुजीबुर रहमान उस समय नेता थे। इतने लोकप्रिय थे कि लोग उनको बंगबंधु कहते थे, बाद में उनको फादर ऑफ बांग्लादेश कहा गया। तो उनका जो चुनावी वायदा था वो ये था कि अगर मैं बना प्रधानमंत्री, हमारी पार्टी अवामी लीग सत्ता में आती है, तो हम पूर्वी पाकिस्तान का भेदभाव समाप्त करेंगे, हम फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन की बात करेंगे जिससे पूर्वी पाकिस्तान के पास पर्याप्त अधिकार हो, हम बांग्ला भाषा को स्टेटस दिलवाएंगे, हम बांग्ला भाषी समाज को, बांग्ला समाज के रिसोर्सेज जिसका फायदा पश्चिम पाकिस्तान ज़्यादा उठाता है उस पर कंट्रोल करेंगे। पाकिस्तान की सेना में, ब्यूरोक्रेसी में, जुडिशरी में जो बांग्ला भाषी मुसलमान हैं उनका प्रतिनिधित्व बहुत कम है, हम उस पर लड़ाई लड़ेंगे ताकि वो हिस्सा बढ़े। और कुल मिला के बांग्ला स्वाभिमान की बात उन्होंने उठाई जो देखते देखते पूरे पूर्वी पाकिस्तान में फैल गई। वो इतने लोकप्रिय नेता थे, जितनी लोकप्रिय नेता थी उन्नीस सौ इकहत्तर में Indira Gandhi भारत में हो गई थी, लगभग उतने ही लोकप्रिय, उससे ज़्यादा लोकप्रिय नेता, बल्कि उससे कहीं ज़्यादा लोकप्रिय नेता उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर के बांग्लादेश में या पूर्वी पाकिस्तान में शेख मुजीब थे। इलेक्शन हुआ, पूर्वी पाकिस्तान की निन्यानवे प्रतिशत के आसपास सीटों पर शेख मुजीब जीत गए, यानी 160 सीटें जीत गए, कुल 300 सीटें थी। एक सौ इक्यावन पे पूरे पाकिस्तान में बहुमत होता था और शेख मुजीब जीत गए 160 सीटें, जिसका सीधा मतलब था कि अब इस्लामाबाद का शासन शेख मुजीब संभालेंगे, जो कि पूर्वी पाकिस्तान के आदमी थे। पश्चिमी पाकिस्तान में हड़कंप मच गया इस बात से। याह्या खान को बंगालियों पर भरोसा नहीं था। अच्छा, बंगाल में उस समय एक करोड़ के आसपास हिंदू भी रहते थे। इस बात से पश्चिमी पाकिस्तान बहुत चिढ़ता था कि पूर्वी पाकिस्तान अभी भी हिंदुओं के प्रभाव में है और बांग्ला भाषा से नफरत करते थे, बंगाली मुसलमानों से नफरत करते थे। अब वो बड़े परेशान थे कि अब क्या करें।
खैर, 1971 के जनवरी महीने में जुल्फिकार अली भुट्टो भी और याहिया खान भी अलग अलग यात्राओं पर पूर्वी पाकिस्तान गए, ढाका गए और शेख मुजीब से मिले समझाने बुझाने के लिए। शेख मुजीब अड़े रहे कि भाई जब तक फेडरलिज्म नहीं होगा, जब तक पूर्वी पाकिस्तान को सत्ता नहीं मिलेगी, तब तक हम कोई समझौता नहीं करेंगे। याहिया खान भी अड़ गए, वो तैयार नहीं थे बिल्कुल भी। उन्होंने नेशनल असेंबली की मीटिंग ही नहीं बुलाई और अंत में घोषणा कर दी कि जुल्फिकार अली भुट्टो ही पाकिस्तान के प्रधानमंत्री होंगे। अब ये सुनने के बाद पूर्वी पाकिस्तान के लोग क्यों स्वीकार करते हैं? और इसलिए शेख मुजीबुर रहमान ने मार्च महीने की शुरुआत में 6 मार्च के आसपास सविनय अवज्ञा आंदोलन की घोषणा कर दी। जैसे सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ, पूरा पूर्वी पाकिस्तान उसे समर्थन में उमड़ गया। अब याहिया खान क्या करें? ये चल ही रहा था कि उसके एक दो दिन के बाद शेख मुजीब ने स्वतंत्र बांग्लादेश की स्थापना की घोषणा कर दी। अब याहिया खान से बर्दाश्त नहीं हो रहा था। उन्होंने क्या किया, उस सरकार ने क्या किया, एक तो रजाकार संगठन को लगा दिया कई ऐसे लोगों की हत्याएं करने के लिए जो आंदोलन कर रहे थे। रजाकार, आपको ध्यान होगा अगर आपने कश्मीर वाला लेक्चर सुना हो इसी चैनल पे मेरा ही, जब हैदराबाद की बात चल रही थी उस समय एक रजाकार संगठन बना था। रजाकार का बेसिक मतलब हुआ मुस्लिम समुदाय में कुछ ऐसे कट्टर लोग जो अपनी रियासत या अपने संप्रदाय की रक्षा के लिए हिंसक कार्रवाई में भाग लेते हैं। जब उससे बात नहीं बनी तो 25 मार्च 1971, ये तिथि ध्यान रखिएगा क्योंकि सी ए ए एन आर सी जब आप पढ़ते हैं उसमें असम समस्या पढ़ते हैं, बांग्लादेश के अवैध आप्रवासियों की समस्या पढ़ते हैं, तो उसमें सबसे महत्वपूर्ण डेट है 25 मार्च 1971। 25 मार्च 1971 के दिन याहिया खान ने अपनी सेनाओं को आदेश दिया कि आंदोलन करने वालों को कुचल दे। ऑपरेशन सर्चलाइट कहते हैं इसे। जीनोसाइड हुआ, नरसंहार, जाति संहार हुआ, चुन चुन के हिंदुओं को, चुन चुन के बंगाली मुसलमानों को, चुन चुन के नेताओं को, आंदोलनकारियों को मारा गया। अब वो आंदोलन करने वाले क्या करें? वो बेचारे डर के मारे भाग के भारत में आने लगे। और भारत में आने का मतलब क्या था? या तो बांग्लादेश में, इधर पश्चिम बंगाल में आ सकते थे या असम में जा सकते थे। और असम में जाने का भी जो रास्ता था उसका बड़ा हिस्सा वो था जो मेघालय, आज का मेघालय है, उस समय मेघालय राज्य नहीं था, वो असम राज्य के भीतर एक राज्य बना हुआ था उस समय। वो एक अलग कहानी है, कभी और समझेंगे। या थोड़ा सा त्रिपुरा की तरफ जा सकते थे। इन सब राज्यों में, असम में, मेघालय, आज का मेघालय, उसमें पश्चिम बंगाल में, थोड़ा सा त्रिपुरा में ये लोग जाने लगे।
अब Indira Gandhi पर दबाव था। पूर्वी पाकिस्तान के जो लोग यहाँ आए थे उन्होंने एक अपना संगठन बनाया गुरिल्ला युद्ध के लिए, उसका नाम रखा Mukti Bahini, liberation force of Bangladesh कहते हैं। मुक्ति बाहिनी का पर्पस था कि हम भारत के सपोर्ट से यहाँ रह के अपने देश की आज़ादी की लड़ाई लड़ेंगे। Indira Gandhi उस समय कुछ करने में हिचक रही थी क्योंकि भारत देश उतना मजबूत नहीं था। उन्नीस सौ बासठ में चीन से हार चुका था। पैंसठ की लड़ाई के बाद युद्ध का बोझ इतना बड़ा था कि हमारी इकॉनमी दुरुस्त नहीं थी, चीज़ें बहुत कमज़ोर चल रही थी। एक और युद्ध लड़ना आसान थोड़ा ना था। और फिर और भी चिंता थी, अमेरिका खुल के पाकिस्तान के साथ था। ध्यान रखना, उस समय अमेरिका के राष्ट्रपति रिचर्ड निक्सन थे और उनके सुरक्षा सलाहकार थे हेनरी किसिंजर। निक्सन Indira Gandhi से लगभग नफरत करते थे, भारत से भी करते थे, Indira Gandhi से विशेष रूप से करते थे। Indira Gandhi ने उनसे कई बार बात भी की, अमेरिका भी गई, लेकिन उनकी बातचीत के बारे में एक कथन एक अखबार ने लिखा कि दो गूंगों की बातचीत हुई, बात हो ही नहीं पाती थी, संवाद इतना कमजोर था उनके साथ, इतनी नफरत उनके मन में थी। हेनरी किसिंजर फिर भी समझते थे चीजों को, लेकिन किसिंजर भी भारत के साथ नहीं थे। इधर चीन और पाकिस्तान के बीच में अच्छा सहयोग हो गया था उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के बाद से। चीन में चेयरमैन थे उसमें माओ, और उन्नीस सौ उनचास में जब से ची-, चीन में माओ ने शासन संभाला, चेयरमैन बने, तभी से वहां के जो प्रीमियर थे चाउ एन लाई थे, प्रधानमंत्री कह लीजिए आप उनको। इन दोनों की मृत्यु उन्नीस सौ छिहत्तर में हुई, चाउ एन लाई शुरू में छिहत्तर में और माओ छिहत्तर के अंतिम दौर में सितंबर के आसपास। ये दोनों नेता विशेष रूप से चाउ एन लाई पाकिस्तान के पक्ष में बुरी तरह झुके हुए थे। उन्होंने पाकिस्तान सरकार को चिट्ठी भी लिखी थी कि आप चिंता ना करें, यदि आपकी संप्रभुता पर कोई हमला होता है तो हम आपके साथ हैं। ये चिट्ठी पाकिस्तान के अखबारों में छपी थी। Indira Gandhi के सामने संकट ये भी था कि अगर उन्होंने कुछ किया और अमेरिका और चीन दोनों उनके खिलाफ हो गए तब भारत की रक्षा कैसे होगी, सीमाओं की रक्षा कैसे होगी। इतना आसान थोड़ा ना होता है अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को संभालना। तो Indira Gandhi की चुनौती क्या थी कि अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को समझाएं कि क्या स्थिति है। इसे 25 मार्च से लेकर लगभग 6-7 महीने तक उन्होंने कुछ किया नहीं, 8 महीने तक भी नहीं किया, मतलब खुल के नहीं किया। मुक्ति बाहिनी का सहयोग किया, उसको फाइनेंशियल हेल्प भी की, उसको ट्रेनिंग वाला काम भी करवाया। पहले सीमा सुरक्षा बल ने ट्रेनिंग दी, बाद में भारतीय सेना ने ट्रेनिंग दी, ऐसा किताबों में मिलता है।
और इस बीच में अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में अपनी बात को रखा कि आप ये मत समझिए कि भारत कुछ करना चाह रहा है, आप समझिए कि पाकिस्तान ने अपने पूर्वी पाकिस्तान के हिस्से के साथ क्या ट्रीटमेंट किया है, जननेता को अरेस्ट कर लिया है। ये ध्यान रखना, 25 मार्च के आसपास शेख मुजीब को उठा लिया पाकिस्तान ने और पश्चिम पाकिस्तान में किसी अज्ञात स्थान पे रख दिया। वो थे ही नहीं उस समय पूर्वी पाकिस्तान में। उसी समय अगस्त में स्वर्ण सिंह, जो कि हमारे विदेश मंत्री थे, यूएसएसआर की यात्रा पर गए। वहां डीपी धर काम कर रहे थे, जो Indira Gandhi के बहुत विश्वस्त राजनयिक थे, राजदूत थे यूएसएसआर में भारत की तरफ से। बहुत इंटरेस्टिंग बात है, यूएसएसआर ने अप्रोच किया भारत को कि हम एक स्थायी या एक दीर्घकालिक मैत्री संधि कर लेते हैं। अजीब सी बात है, वैसे भारत को करना चाहिए था क्योंकि भारत कमजोर देश था उस समय, यूएसएसआर तो बहुत ताकतवर था। पर लेटेस्ट डॉक्यूमेंट्स बता रहे हैं, अगर आप बिपिन चंद्रा, रामचंद्र गुहा, कैथरीन फ्रैंक, इन सब की बुक्स पढ़ें या नेट पे और लेटेस्ट डॉक्यूमेंट सर्च करें, तो रामचंद्र गुहा ने कुछ लेटेस्ट डॉक्यूमेंट्स को बेस बना के ये बताया है कि ये बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि इस समझौते का प्रस्ताव भारत की तरफ से नहीं गया था, बल्कि सोवियत संघ की तरफ से आया था। और सोवियत संघ ने क्यों प्रस्ताव किया? क्योंकि उन्नीस सौ बासठ में चीन या उन्नीस सौ उनचास में चीन बनने के बाद, सिक्सटीज़ में उसकी और ताकतवर होने के बाद हुआ यह था कि अब चीन यूएसएसआर के कंट्रोल से बाहर निकल गया था। बल्कि चीन और यूएसएसआर में झगड़ा था कि कम्युनिस्ट जो आंदोलन है दुनिया भर में, उसका नेता उनमें से कौन होगा। 1969 में तो युद्ध होते होते बचा उरी नदी के नज़दीक उन दोनों के बीच ये स्थिति बनी। तो यूएसएसआर दबाव में था और अमेरिका और चीन जिनके बीच में बातचीत बंद थी, उनको फिर से बातचीत के मंच पर लाने वाला देश पाकिस्तान था। यूएसएसआर को लग गया था कि अगर अमेरिका, चीन और पाकिस्तान एक फ्रंट बन जाते हैं तो उसके लिए एशिया को संभालना आसान नहीं होगा। इसलिए उसको लग गया कि अगर भारत हमारे साथ हो और कल को अगर बांग्लादेश बनता है वो हमारे साथ हो, हमारी टीम में हो, तो एक बैलेंस होगा। और फिर बातचीत हुई। अगस्त महीने में Indira Gandhi और वहाँ ब्रेजनेव उस समय थे वहाँ के अध्यक्ष राष्ट्रपति, उनके बीच में संधि हुई, सिग्नेचर्स हुए। और उस संधि में एक वाक्य लिखा हुआ था कि यदि दोनों देशों के साथ किसी का युद्ध होता है तो दूसरा देश उस देश के साथ बातचीत करेगा और दोनों मिलकर इस समस्या का समाधान करेंगे।
अब भारत के हाथ बहुत मजबूत थे। अब पाकिस्तान और चीन की इतनी हिम्मत नहीं थी, अमेरिका की इतनी हिम्मत नहीं थी कि सोवियत संघ के साथ युद्ध में कूद सके। वियतनाम का मामला चल ही रहा था, अमेरिका के हाथ वहां जले ही हुए थे, तो अमेरिका वहां भी फंसा हुआ था। Indira Gandhi जो डिले कर रही थी उसकी एक वजह यह थी कि अंतर्राष्ट्रीय समुदाय बात को ठीक से समझे, और दूसरी वजह क्या थी, उन्होंने मानेकशॉ से पूछा था कि युद्ध अगर करना ही पड़े तो कब होना चाहिए। मानेकशॉ ने कहा कि देखिए, अगर युद्ध करना है अपने टाइम और अपने स्थान पे करेंगे, क्योंकि युद्ध में इस चीज़ का बड़ा फर्क पड़ता है। मानसून में युद्ध नहीं कर सकते क्योंकि मानसून में बांग्लादेश का जो इलाका है उसकी ज़मीन बहुत दलदली हो जाती है, वहाँ सेनाएं मूव नहीं कर पाएंगी। युद्ध का सबसे अच्छा समय है सर्दियाँ, क्योंकि सर्दियों में चीन चाहकर भी अपनी सेना भेज नहीं पाएगा क्योंकि हिमालय बर्फ से ढका होगा। उसी बर्फ की वजह से पश्चिमी पाकिस्तान भी इस्लामाबाद के आसपास के एरिया में, कश्मीर के एरिया में युद्ध नहीं कर पाएगा। तो युद्ध होगा भी तो थोड़ा सा राजस्थान की तरफ होगा, थोड़ा शायद जो कच्छ वाला हिस्सा है जहाँ उन्नीस सौ पैंसठ का युद्ध हुआ था, थोड़ा शायद वहाँ हो, और बाकी पूरा फोकस हम कर पाएंगे केवल इस बंगाल वाले इलाके पर। तो ना सर्दियों के बाद करना है, ना सर्दियों से पहले मानसून में करना है। तो Indira Gandhi मन बना चुकी थी कि सर्दियों में युद्ध करेंगे। पाकिस्तान भी समझ चुका था कि सर्दियों में युद्ध होना है। अंदर की बात है कि 4 दिसंबर की तिथि Indira Gandhi तय कर चुकी थी कि हम युद्ध करेंगे, पर हिचकिचा रही थी कि भाई कल को इतिहास में क्यों लिखा जाए कि युद्ध की शुरुआत भारत ने की थी, जबकि सिचुएशंस बहुत ग्रेव थी। 1 करोड़ से ज़्यादा पूर्वी पाकिस्तान के लोग भारत में आ चुके थे, रेफ्यूजी बने हुए थे, उन सबकी चिंता भी करनी थी, उन सबको हम खुले तरीके से अपना रहे थे उस समय, उनकी सहायता कर रहे थे। 3 दिसंबर को याह्या खान ने पहली गलती की और अपने बहुत सारे हवाई जहाज भारत में भेजे, सीधे युद्ध शुरू कर दिया। उनका टारगेट था कि वो पश्चिम की तरफ से हमला करेंगे, बहुत सारे हमारे एयर बेसेस पे हमला करेंगे और यूनाइटेड नेशंस को, अंतर्राष्ट्रीय शक्तियों को बीच में लाएंगे और मामला किसी तरह से रफा दफा कर देंगे। 3 दिसंबर को सुबह जैसे ही हमला हुआ, अब कोई वजह नहीं थी कि हम पीछे हटें। इंदिरा जी ने अपनी सेनाओं को मानेकशॉ से कहा कि युद्ध तुरंत जीतना है। जनरल अरोड़ा उस समय हमारे जो पूर्वी कमांड थी उसके हेड थे, उन्होंने युद्ध लड़ा, बहुत शानदार तरीके से लड़ा। 3 दिसंबर को युद्ध शुरू हुआ। 6 दिसंबर को भारत ने स्वतंत्र बांग्लादेश को मान्यता प्रदान कर दी।
तेरह दिसंबर तक होते होते पूरा जो ढाका का इलाका था उसको हमने घेर लिया। 16 दिसंबर यानी युद्ध के तेरहवें दिन पाकिस्तान की सेना को आत्मसमर्पण करना पड़ा और तिरानवे हजार सैनिक उनके हमारे नियंत्रण में थे और पश्चिम की तरफ पंद्रह हजार स्क्वायर किलोमीटर का इलाका उनका हमारे कंट्रोल में था। इस ग्राउंड पे आके उनके जनरल नियाजी ने हमारे जनरल अरोड़ा के सामने आत्मसमर्पण किया और जैसे ही आत्मसमर्पण हुआ, भारत ने अपनी ओर से पश्चिम की तरफ भी युद्ध विराम की घोषणा कर दी, क्योंकि भारत युद्ध खींचने के मूड में था नहीं। यूएसएसआर ने कहा था कि अब युद्ध खींचना घातक हो सकता है, क्योंकि अमेरिका का सातवां बेड़ा, एक समुद्री बेड़ा जो आईएस यूएसएस एंटरप्राइज के नाम से था, वो हिंद महासागर तक आ चुका था। उससे परमाणु युद्ध करने की क्षमता थी उसके पास, पर वो कोरी भपकी थी, दिखाने के लिए था, क्योंकि सोवियत संघ हमारे साथ था ही, तो इतना आसान तो था नहीं उसके लिए भी। और दूसरा, वियतनाम युद्ध में उलझा हुआ अमेरिका वैसे भी इस हालत पे नहीं था कि वो पार्टिसिपेट करे, एक नया युद्ध करे। चीन भी मौखिक समर्थन करता रहा पाकिस्तान का, भारत का विरोध करता रहा, किंतु उसने भी युद्ध वाली बात नहीं की, क्योंकि मौसम भी अनुकूल नहीं था और चीन बहुत कैलकुलेशंस करने में माहिर देश है, उसको ये समझ में आता है कि हम कितना नुकसान अपना कर सकते हैं किस चीज़ के लिए। युद्ध खत्म हुआ, उसके लगभग 10-15 दिन के बाद पाकिस्तान से शेख मुजीब को छोड़ा गया, जो दिल्ली होते हुए ढाका गए। Indira Gandhi दिल्ली में उनसे मिले। उसके बाद Indira Gandhi ढाका भी गई, दोनों के बीच में लंबी बातचीत हुई, संधि हुई, मैत्री संधि हुई 25 साल के लिए। दोनों देश परस्पर सहयोग कर रहे थे। शेख मुजीब बहुत शानदार नेता थे। उन्होंने एक सिद्धांत दिया जिस सिद्धांत को मुजीबवाद या मुजीबिज्म कहते हैं। और मुजीबिज्म के तहत मुजीब ने कहा कि जो बांग्लादेश का शासन है वो तीन चार प्रिंसिपल्स पे चलेगा। इसमें से एक प्रिंसिपल है नेशनलिज्म, कि हम अपने राष्ट्र का सम्मान करेंगे। ठीक बात है, कोई भी करना चाहेगा। दूसरा, उन्होंने Indira Gandhi से भी वायदा किया कि हम सेकुलरिज्म में विश्वास करेंगे, जिसका मतलब है कि उनके बांग्लादेश में जो हिंदू हैं, माइनॉरिटीज़ हैं या बाकी माइनॉरिटीज़ भी हैं, उन सब का ध्यान रखा जाएगा, उन सबको मूल अधिकार दिए जाएंगे, नागरिकों के बराबर अधिकार मिलेंगे। तीसरा, उन्होंने कहा कि हम डेमोक्रेसी का ध्यान रखेंगे। तो अच्छी बात है, लोकतंत्र से चुना हुआ व्यक्ति लोकतंत्र का ध्यान नहीं रखेगा तो फिर कैसे बात बनेगी। और चौथा कहा कि हम सोशलिज्म का ध्यान रखेंगे, यानी अमीरों और गरीबों के बीच का अंतराल कम करने का प्रयास करेंगे। हम ये चार सिद्धांत लेके चलेंगे। इन चार सिद्धांतों को एक साथ बोलते हैं मुजीबिज्म। मुजीब का शासन शुरू हो गया, सरकार बन गई, Indira Gandhi यहाँ खुश थी। 1972 के जून में शिमला समझौता हुआ, जिसमें जुल्फिकार अली भुट्टो शिमला आए, शिमला में समझौता हुआ। उससे पहले उस समझौते की पृष्ठभूमि लंदन में लिखी जा चुकी थी। Indira Gandhi के जो सलाहकार थे उस समय पी एन हक्सर थे। पी एन हक्सर ने दो व्यक्तियों को इसके लिए डेप्यूट किया, जिनमें से एक भारत के लेफ्टिस्ट व्यक्ति थे सज्जाद जहीर, और एक पश्चिम पाकिस्तान में जो डॉन अखबार वहाँ का है, डी ए डब्ल्यू एन नाम से डॉन, सबसे प्रसिद्ध अखबार वहाँ का है, उस अखबार के जो संपादक थे मिस्टर खान, मजहर खान। मजहर खान और सज्जाद जहीर पार्टीशन से पहले दोनों साथ साथ काम कर चुके थे और पी एन हक्सर के भी दोस्त थे। पी एन हक्सर Indira Gandhi के उस समय प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, सबसे महत्वपूर्ण ताकत रखते थे। इन दोनों ने लंदन में पी एन हक्सर से मिलकर लंबी मीटिंग्स की और कोशिश की कि एक ऐसी बात हो जाए जो दोनों सरकारें मान सकें। उस भूमिका से बात आगे बढ़ते बढ़ते फिर जुल्फिकार भुट्टो भारत आए, समझौता हुआ। समझौता अच्छा हुआ बुरा हुआ उस पर डिबेट है। भारत ने उनकी कुछ बातों को मान लिया, सारे सैनिक छोड़ने की बात कह दी, ज़मीन छोड़ने की बात कह दी, कुछ हिस्सों को छोड़कर ज़मीन छोड़ दी। उसके बदले एक सहमति ये बनी कि एलओसी जो 1948 के युद्ध के बाद बन गई थी नियंत्रण रेखा, line of control, line of control को दोनों देश मान्यता प्रदान करेंगे और उस पर शांति मेंटेन करेंगे। और दूसरी बात, कश्मीर सहित किसी भी मुद्दे पर दोनों देश आपसी बातचीत से समाधान करेंगे, उसमें किसी भी रूप में किसी अन्य देश या अन्य संगठन को बीच में नहीं लिया जाएगा। ये सहमति भारत की बनी, जो भारत के लिए बड़ी अचीवमेंट थी। हाँ, कुछ लोग कहते हैं कि भारत उन तिरानवे हज़ार सैनिकों के आधार पर, उस पंद्रह हज़ार स्क्वायर किलोमीटर ज़मीन के आधार पर सब कुछ वसूल सकता था। Indira Gandhi के ही दूसरे सहयोगी डीपी धर का भी मानना था कि हम उस समय वसूल सकते थे, लेकिन यूएसएसआर का भी दबाव ऐसा था और कुल मिला के स्थितियां ऐसी थी कि Indira Gandhi को ऐसा लगा कि इस समय बहुत खींचना ठीक नहीं होगा। और वैसे ही पाकिस्तान का आधा हिस्सा कट चुका था उससे, यदि हम बाकी ज़मीन भी छीनते तो ऐसा हो सकता है कि स्थायी रूप से आतंकवाद, अशांति, वो सब घटनाएं होती। इस विश्वास में कि शायद इस हमारे अच्छे संवाद से पाकिस्तान कुछ बेहतर रिएक्शंस देगा, हमने ऐसा किया। हालांकि वहां से रिएक्शंस अच्छे नहीं आए। जो जुल्फिकार भुट्टो शिमला में Indira Gandhi से पर्सनल मीटिंग में कह रहे थे कि मैडम कुछ ऐसा कीजिए कि मैं वापस जाके मुंह दिखा सकूं, उस समझौते की स्याही सूखने से पहले ही पाकिस्तान में कह रहे थे कि देखो भारत के पास सब कुछ था, उसके बाद भी हम सब कुछ वापस लेके आ गए उनसे। बहरहाल भारत ने शर्त रखी थी कि समझौता जो भारत पाकिस्तान के बीच में होगा उसमें बांग्लादेश भी एक पार्टी बनेगा, उस चीज के लिए जो तिरानवे हजार सैनिक छोड़ने वाली बात है उसके लिए।
73 में पाकिस्तान ने बांग्लादेश को मान्यता प्रदान की, उसके बाद सैनिकों की अदला बदली हुई। पाकिस्तान के बांग्ला भाषी व्यक्तियों को बांग्लादेश आने का न्योता दिया गया, यानी छूट दी गई। बांग्लादेश के उर्दू पंजाबी भाषी लोगों को ये छूट दी गई कि वो चाहें तो पाकिस्तान में सेटल हो सकते हैं। तिरानवे हज़ार सैनिक जो मुख्य रूप से बांग्लादेश के इलाके में ही थे, उनको छोड़ा गया पाकिस्तान के लिए। तो बांग्लादेश का अध्याय यहाँ समाप्त हुआ, बांग्लादेश में सरकार बन गई। लेकिन ये अध्याय खत्म नहीं हुआ है। भारत के आपातकाल के लगने के एकदम पहले ये अध्याय फिर से लौट के आएगा। उस समय याद दिलाऊंगा कि इस अध्याय की भूमिका यहाँ पर क्या है। बहरहाल 1971 में ये होने से भारत का एक फायदा हुआ, दुनिया भर में धाक जम गई भारत की। एशिया का शक्ति संतुलन चेंज हो गया। उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में जो जख्म मिले थे उसकी भरपाई हुई। पाकिस्तान के कुछ अखबारों ने लिखा कि हजार साल के इतिहास में पहली बार मुसलमान हिंदुओं से हारे हैं, मतलब वो इसको धार्मिक रंग देने के मूड में थे। भारत ऐसा नहीं कर रहा था क्योंकि भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश था, पाकिस्तान एक इस्लामी देश था, तो पाकिस्तान ऐसी बात करे शोभा देता है, भारत ऐसी बात नहीं कर रहा था। इसका एक फायदा और हुआ कि Indira Gandhi की पॉपुलैरिटी ऐसी बढ़ी कि अब पूरे देश में उनकी बात को लोग मानने लगे थे और वो चाहे संविधान संशोधन हो चाहे कुछ और स्टेप्स लेने हो उसके लिए तैयार थी। और सुप्रीम कोर्ट भी अब गोलकनाथ केस के बाद से इस स्थिति में था कि वो Indira Gandhi को कमजोर प्रधानमंत्री के रूप में न देखे, उनकी शक्ति को पहचाने। एकदम सीधा रास्ता था इंदिरा जी के सामने इस समय, कोई रोकने वाला नहीं था। और इस समय 1971 खत्म होने के बाद, 1971-72 कह लीजिए, 1971-72 में सब कुछ Indira Gandhi के पक्ष में चल रहा था, सारी चीजें ठीक चल रही थी। इस समय उन्होंने क्या क्या किया, 1971-72 में क्या क्या किया। 1972 में फरवरी मार्च महीने में हमारे देश में विधानसभा चुनाव हुए। आपको पता ही है उन्नीस सौ बावन, सत्तावन, बासठ, सड़सठ, बहत्तर ये चुनाव वाले वर्ष थे, तो बहत्तर में चुनाव होने ही थे। चार राज्यों में नहीं हुए क्योंकि उनकी परिस्थितियां कुछ अलग थी, उस पर कभी डिस्कस करेंगे। तेरह राज्यों में चुनाव हुए और इन तेरह के तेरह राज्यों में कांग्रेस पार्टी बड़े बहुमत के साथ जीत गई। और जो बाकी चार राज्य थे वहां पहले से कांग्रेस पार्टी का कंट्रोल था ही। और इसका मतलब ये हुआ, चारों मतलब एक आध छोड़ के, जैसे तमिलनाडु था उसमें नहीं था, लेकिन तमिलनाडु में इलेक्शन इस साल नहीं हुआ था। और इस समय हालत ये हुई कि पूरे भारत में लगभग हर राज्य में कांग्रेस की पार्टी की सरकार बन गई।
इन तेरह राज्यों में बारह में तो Indira Gandhi के नाम से यूँ ही इलेक्शन जीत गए। अटल बिहारी वाजपेयी ने बड़ा अच्छा बोला उस समय कि इन तेरह राज्यों के चुनावों में विपक्ष की तरफ से कई हजार उम्मीदवार खड़े थे और कांग्रेस की तरफ से हर सीट पर एक ही उम्मीदवार खड़ा था, उसका नाम था Indira Gandhi. जैसे उन्नीस सौ बावन में कहा गया था कि कांग्रेस किसी लैंप पोस्ट को भी टिकट दे देगी, वो भी चुनाव जीत जाएगा। जैसे 2019 में आपने देखा कि विपक्ष की तरफ से कोई भी खड़ा हो, बीजेपी की ओर से हर सीट पर नरेंद्र मोदी ही खड़े हुए थे, क्योंकि जब किसी एक व्यक्ति की पॉपुलैरिटी बहुत बढ़ जाती है तो ऐसा होता है कि उसके नाम पे जनता वोट डालती है, क्योंकि वो उसको पीएम देखना चाहती है। और इन विधानसभा चुनावों में केवल और केवल Indira Gandhi के नाम पे वोट पड़े, सारे राज्यों में Indira Gandhi आ गई। केवल एक राज्य में जीतना मुश्किल था, वो था पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल के बारे में कहते हैं कि इस साल Indira Gandhi ने और उनकी पार्टी ने एक बांग्ला कांग्रेस थी उसके साथ समझौता, सॉरी सीपीआई के साथ समझौता किया हुआ था और खूब जमकर धांधलेबाजी की, खूब जमकर बूथ कैप्चरिंग की, गुंडागर्दी की, प्रशासन का भी इस्तेमाल जहां जहां हो सका वो किया और बहुत बड़ी मेजोरिटी से जीते। लेकिन ये जीत नैतिक जीत नहीं थी। और अंत में पश्चिम बंगाल के सीएम बने सिद्धार्थ शंकर रे, जो Indira Gandhi के अच्छे दोस्त हुआ करते थे, प्रसिद्ध वकील भी थे, और उनको वहां के मुख्यमंत्री की सीट दी गई। अब सोचिए Indira Gandhi के हाथ में क्या ताकत है। देश के लगभग हर राज्य की सरकार उनकी सरकार है, मुख्यमंत्री उनका, मतलब कठपुतली जैसा मामला है। केंद्र की सरकार उनकी है, लोकसभा में पूर्ण बहुमत है, यहाँ तक कि संविधान संशोधन वाला बहुमत भी है। राज्यसभा उनके पास है, और राज्यसभा कहाँ से आती है? विधानसभाओं के इलेक्टेड लोगों से आती है। विधानसभाएं उनके पास हैं पूरी की पूरी, उन्हें रोकने वाला कौन था इस समय? और जब इतनी शक्ति उनके पास आ गई तो उन्नीस सौ इकहत्तर बहत्तर में उन्होंने कई संविधान संशोधन किए, जिनमें से कुछ का जिक्र हम पहले आपके सामने कर चुके हैं। चौबीसवां किया, पच्चीसवां किया, छब्बीसवां किया, सत्ताईस किया, अट्ठाईस, उनतीस भी किया। और सही बात है कि इकतीस तक के संशोधन उन्होंने 1972 में कर दिए थे। इनमें से कुछ आप जानते हैं, पिछले लेक्चर में जिक्र हुआ था, कुछ आपके लिए नई चीजें हैं तो मैं आपको समझाता हूं। चौबीसवां संशोधन आपको पता है कि जो गोलकनाथ केस था उस केस का फैसला पलटने के उद्देश्य से किया गया था। गोलकनाथ केस में सुप्रीम कोर्ट की 11 जजेस की बेंच ने कहा था कि संसद के पास अनुच्छेद 13 की सीमाओं की वजह से ये शक्ति नहीं है कि वो तीन सौ अड़सठ यानी संविधान संशोधन के तहत मूल अधिकारों को बदल सके। तो कुल मिला के एक भाव था कि अनुच्छेद 13 की लिमिटेशंस तीन सौ अड़सठ पे भी अप्लाई होती हैं और संसद मूल अधिकारों में संशोधन नहीं कर सकती, उन्हें कम नहीं कर सकती। ये फैसला छह पांच के बहुमत से गोरखनाथ केस में आया था।
24 में क्या हुआ, आर्टिकल 13 और आर्टिकल 368 दोनों में संशोधन कर दिया गया। 13 में क्लॉज नंबर 4 जोड़ दी, 368 में क्लॉज नंबर 3 जोड़ दी और दोनों में एक ही बात लिख दी कि 13 का संबंध 368 से नहीं है, 368 का संबंध 13 से नहीं है, संविधान संशोधन की शक्ति पर कोई सीमा नहीं होगी और संविधान संशोधन यदि होता है तो अनुच्छेद 13 के आधार पर उसे सीमित नहीं किया जा सकेगा। यानी कुल मिला के गोलकनाथ फैसले को खारिज कर दिया गया। संविधान का 25वां संशोधन हुआ था उस फैसले को पलटने के लिए जिसको बैंक नेशनलाइजेशन का मामला कहते हैं। आपको ध्यान है कि जब बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ अध्यादेश के माध्यम से, बाद में एक्ट बन गया था, तो एक आरसी कूपर नाम के व्यक्ति ने केस किया था और आरसी कूपर का मामला देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने उसे खारिज कर दिया था। अब 25वें संशोधन से उस केस के फैसले को पलटने के लिए क्या किया, एक काम तो ये किया कि आर्टिकल 31(2 में, ध्यान होगा पिछली बार मैंने आपको बताया था, 31(1 में लिखा था कि सरकार किसी व्यक्ति की संपत्ति छीन तो सकती है, किंतु छीनने की दो शर्तें हैं। पहली बात, कानून बना के छीनेगी, दूसरा बात लोकहित में छीनेगी, तीसरी बात क्षतिपूर्ति दे के छीनेगी। 31(1 में लिखा था कि छीनने की विधि क्या होगी, 31(2 में लिखा था क्षतिपूर्ति देनी होगी और लोकहित में ऐसा कर सकते हैं। अब सरकार समझ गई कि जो क्षतिपूर्ति शब्द है ना, कंपनसेशन, जिसके ग्राउंड पर बैंक नेशनलाइजेशन केस खारिज हुआ था, Indira Gandhi ने क्या किया, 31(2 में कंपनसेशन शब्द हटवाकर उसके बदले अमाउंट शब्द लिखवा दिया। और इसका भाव था कि जब भी सरकार किसी की संपत्ति छीनेगी तो उसके बदले रकम देगी, लेकिन वो रकम कितनी होगी, कैसे होगी, ये सरकार तय करेगी और इस पर सुप्रीम कोर्ट बीच में नहीं आना चाहिए। वो एकदम बराबर की नहीं होगी, इक्विटेबल नहीं होगी, वो एक रकम होगी जो सरकार उचित समझेगी, मुआवजा देगी, इस भाव से होगा। और दूसरा उन्होंने क्या किया कि आर्टिकल 31 में संशोधन करके, आपको ध्यान होगा कि 31 ए और बी बनाए गए थे पहले संविधान संशोधन से, नेहरू जी ने बनवाए थे ताकि लैंड रिफॉर्म्स को सुरक्षित किया जा सके। 31 क के तहत लैंड रिफॉर्म्स का जिक्र हुआ था और 31 ख यानी 31 बी के तहत नाइन्थ शेड्यूल बन गई थी। अब इंदिरा जी ने क्या किया, उसके आगे 31 सी को भी जोड़ दिया और 31 सी में एक वाक्य लिखवा दिया था कि यदि कोई विधि उनतालीस बी और उनतालीस सी, उनतालीस बी और सी क्या है, डीपीएसपी है, राज्य नीति के निदेशक तत्वों में से दो हैं, और ये दोनों कोशिश करते हैं समाजवाद की स्थापना करना, अमीरों गरीबों के बीच में बराबरी करना, गरीबों को अधिक अधिकार देना, संपत्ति का केंद्रीकरण न होने देना, इन सब चीजों को उनतालीस बी और सी में लिखा हुआ है कि यदि सरकार उनतालीस बी और सी के पक्ष में कोई विधि बनाती है तो मूल अधिकारों में से आर्टिकल 14, 19 और 31 अप्लाई नहीं होंगे।
चौदह क्या है? समानता, कोई ये नहीं कह सकता कि मेरे साथ भेदभाव हुआ है। उन्नीस में क्या था? संपत्ति का अधिकार था, कोई ये ना कहे कि मेरी संपत्ति छीन ली है। इकतीस में क्या था? संपत्ति का अधिकार छीनने की प्रक्रिया क्या होगी, कोई ये ना कहे कि संपत्ति का अधिकार छीनने की प्रक्रिया ठीक से नहीं पूरी की गई है। और इसलिए इकतीस सी इस बात की गारंटी देता था कि अब सरकार जब भी संपत्ति के पुनर्वितरण का प्रयास करेगी, चाहे वो जमीन हो चाहे कोई और संपत्ति हो, चाहे बैंक ही क्यों ना हो, तो कोई भी व्यक्ति एग्रीव्ड पार्टी, पीड़ित पक्ष सुप्रीम कोर्ट के पास ये कहने के लिए नहीं जाएगा कि आर्टिकल 14, 19 और 31 को नुकसान पहुंचा है, ये नहीं कह सकेंगे। फिर छब्बीसवां संशोधन किया। जो माधवराव सिंधिया वाला केस था, आपको ध्यान होगा, वो केस था प्रिवी पर्स के मामले में। इसका जिक्र मैंने पिछली क्लास में भी किया था, संक्षेप में आपको याद दिला रहा हूं ताकि चीजें लिंक हो सके। छब्बीसवें संशोधन के तहत प्रिवी पर्सेस और जो राजा महाराजा थे उनको जो बाकी सब पदवियां मिलती थी, सम्मान मिलता था, तोपों की सलामी मिलती थी, उन सब चीजों को समाप्त कर दिया गया। और इसके लिए क्या किया, संविधान के आर्टिकल दो सौ इक्यानवे और आर्टिकल तीन सौ चौंसठ, इन दोनों को संविधान से हटा ही दिया गया। और दो चेंजेस, एक तीन सौ तिरसठ में चेंज हुआ, तीन सौ छियासठ में चेंज हुआ, थोड़ा सा चेंज करके जो बाकी दिक्कतें थी वो भी ठीक कर दी गई और इस प्रकार ये मामला यहाँ समाप्त हो गया। ये तीन संशोधन आपको पहले से पता है। इनके अलावा जो आपको पहले से पता है वो था उनतीसवां संशोधन, जिसके तहत Kerala land reform act, Kerala के दो लैंड रिफॉर्म्स एक्ट थे जो उनतीसवें संशोधन के तहत नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिए गए थे। अगर आपको याद आए तो ध्यान कीजिए, नाइन्थ शेड्यूल में इसके आने के खिलाफ ही केस हुआ था, केशवानंद भारती केस। केशवानंद भारती केस में चौबीसवां संशोधन भी था, बीच में पच्चीसवां संशोधन भी था, लेकिन जो मूल संशोधन जिसके खिलाफ लड़ाई थी वो उनतीसवां संशोधन था। कुछ लोगों ने कमेंट्स में पूछा है कि केशवानंद भारती हार गए थे कि जीत गए थे। मैंने बताया था पिछली बार, केशवानंद भारती केस हार गए थे, केशवानंद भारती को रिलीफ नहीं मिला था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हाँ, केशवानंद भारती जो बात कह रहे हैं वो बात हम स्वीकार नहीं कर सकते, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यहां तक कहा था कि भाई चौबीसवां संशोधन भी ठीक है, पच्चीसवां संशोधन भी ठीक है, उनतीसवां संशोधन भी ठीक है, हम मना नहीं करेंगे। गोलकनाथ का फैसला गलत है हम मान लेते हैं, इसमें भी दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर संसद ये सोचती है कि संविधान में संशोधन करने की शक्ति उसकी असीमित है तो हम विरोध करेंगे। और तब उसने कहा कि हम चौबीसवें संशोधन की इस बात से सहमत हैं कि आर्टिकल 13 के बेस पर हम तीन सौ अड़सठ के तहत होने वाले परिवर्तनों को चेक नहीं कर सकते। ठीक है, हम 25वें संशोधन के तहत इस बात से भी सहमत हैं कि यदि उनतालीस बी और सी के पक्ष में कोई विधि बनी है तो आर्टिकल 14, 19, 31 के बेस पे, यानी मूल अधिकारों के बेस पे उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता है। ये बात भी ठीक है। हम उनतीसवें संशोधन से भी सहमत हैं कि केरल के जो लैंड रिफॉर्म्स बिल हैं, एक्ट है, वो नाइन्थ शेड्यूल में, हम उसको रिव्यू नहीं कर सकते, तो हम रिव्यू नहीं करेंगे, हम सब सहमत हैं। लेकिन इसके बावजूद यदि संसद ये सोचती है कि संविधान में संशोधन करने की शक्ति संविधान को लिखने की शक्ति के बराबर है तो गलत है। वो संविधान का पुनर्लेखन नहीं कर सकती, लेखन तो संविधान सभा कर सकती थी। इसलिए जो मूल ढांचा है, उन्होंने कहा संशोधन शब्द का ही मतलब है कि मूल ढांचा वैसा ही है, हमने जहां जहां दिक्कत थी वहां वहां ठीक कर दिया। यदि आप मूल ढांचा ही हिला देंगे तो संशोधन नहीं है, वो रीराइटिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है। और क्या क्या चीजें मूल ढांचे में आती हैं वो हम समय समय के साथ बताएंगे, लेकिन हाँ, मूल ढांचे का संशोधन नहीं हो सकता, ये लिख के रख लीजिए। और सात छह के बहुमत से थर्टीन जजेस की बेंच, जो आज तक की बिगेस्ट बेंच है, उस बेंच का फैसला है। ये चार संशोधन आप जानते थे। सत्ताईसवां संशोधन क्यों हुआ, अट्ठाईसवां क्यों हुआ, तीसवां इकतीसवां क्यों हुआ, हल्का हल्का समझ लेते हैं ताकि आप यहां तक की कहानी समझ लें, सेवेंटी टू तक। फिर सेवेंटी थ्री से स्थितियां बदलनी शुरू हुई, फिर पहुंचते वहां कि वहां क्या हुआ। ट्वेंटी सेवंथ अमेंडमेंट का संबंध बेसिकली नॉर्थ ईस्ट वाले क्षेत्र से है। आपको पता है कि भारत का उत्तर पूर्वी क्षेत्र अपने आप में एक ऐसा क्षेत्र है जिसको भारत की मुख्य धारा के साथ जोड़ना आसान काम नहीं था। इसमें नेहरू जी ने बहुत योगदान दिया, Indira Gandhi ने बहुत योगदान दिया, हम उनका एहसान झुठला नहीं सकते हैं। उन्होंने सचमुच नॉर्थ ईस्ट के लिए बहुत कुछ किया। बस यूं समझ ले कि शुरुआत में केवल एक राज्य हुआ करता था जिसको बोलते थे असम, बाकी सब राज्य लगभग उसके अंदर थे। एक इलाका था मणिपुर का और एक इलाका था त्रिपुरा का। मणिपुर और त्रिपुरा शुरू से प्रिंसली एस्टेट्स यानी कि रजवाड़े थे, दो रियासतें थी। तो जब भारत का संविधान लिखा गया उन्नीस सौ उनचास में, तो ये हुआ कि इनको हमने शुरू से ही एक अलग स्टेटस दिया हुआ था। आज की भाषा में, मतलब उस समय की भाषा में बोलते हैं भाग ग के राज्य थे, आज की भाषा में आप कह सकते हैं कि ये यूनियन टेरिटरीज शुरू से बनी हुई थी, ये स्थिति थी इनकी। और बाकी पूरा का पूरा जो था नॉर्थ ईस्ट वो असम था।
उसके बीच में आगे चलकर एक इलाका था जिसको नेफा बोलते थे, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी, जो आजकल का अरुणाचल प्रदेश है। उसके लिए थोड़े प्रावधान अलग थे। वेरियर एल्विन नाम के एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट वहां पर कुछ प्रयोग कर रहे थे, अच्छे प्रयोग कर रहे थे। लेकिन वहां की अलग अलग ट्राइब्स का बहुत डिमांड थी कि हमको स्टेटस मिलना चाहिए। और ये देखते हुए सबसे पहले नागालैंड को, इस पर हम विस्तार में कभी और बात करेंगे, नागालैंड को उन्नीस सौ बासठ में एक राज्य का दर्जा दिया गया ताकि वो खुश रह सके। इतना ही नहीं, साथ में हमने आर्टिकल 371 के तहत कुछ विशेष उपाय भी किए उसके लिए। 370 जैसे जम्मू कश्मीर के लिए था, वैसे 371 कई स्टेट्स के लिए है। उनमें उतनी आज़ादी नहीं है जो जम्मू कश्मीर के पास थी, लेकिन हाँ कुछ मामलों में उनको छूटें दी गई हैं। तो 371 के तहत नागालैंड को छूट दी गई थी। उसके बाद से जो मिजोरम का इलाका है वो भी उबल रहा था, जो मेघालय का इलाका है वो भी उबल रहा था। इन सबको लगता था कि इन सबको थोड़ा सा शक्तियां ज़्यादा मिले। तो 1971 के दिसंबर महीने में 30 तारीख, यानी उन्नीस सौ इकहत्तर के लगभग आखिरी दिन, सेकंड लास्ट दिन, Indira Gandhi एक विधेयक लेकर आई, एक्ट उन्होंने पास करवाया जिसको बोलते हैं North East Reorganisation Act, North Eastern Region Reorganisation Act. इस एक्ट से जुड़े कुछ प्रावधान संविधान संशोधन से ही हो सकते थे। मैं ये बात क्यों कह रहा हूं, जब हम कभी समझेंगे कि राज्य कैसे बनते हैं, राज्यों के बनने की प्रक्रिया क्या है, या बेरूबाड़ी का मामला क्या था, या सिक्किम का मामला क्या था, तब इस बात को समझेंगे। अच्छा, अभी तक सिक्किम भारत में नहीं, ध्यान रखिएगा, सिक्किम को भी छोड़ के बात कर रहे हैं। इस एक्ट के तहत क्या हुआ, एक काम तो यह हुआ कि मणिपुर और त्रिपुरा, इन दोनों को राज्य का दर्जा दिया गया। इसी प्रकार जो मेघालय था, मेघालय को 1970 में एक विशेष दर्जा दिया गया था जो आज तक किसी और को नहीं मिला, वो था स्टेट विद इन स्टेट, राज्य के भीतर राज्य। कभी नॉर्थ ईस्ट समझेंगे तो उसकी बात करेंगे। तो इस एक्ट के तहत मेघालय को भी स्टेट का दर्जा मिल गया। तो ध्यान रखना है, 1971 के इस एक्ट से मणिपुर राज्य बन गया, त्रिपुरा राज्य बन गया, मेघालय राज्य बन गया। और दो अन्य क्षेत्रों को यूटी का दर्जा दिया गया जो उस समय तक यूटी नहीं बन पाए थे। ध्यान रखना, मणिपुर त्रिपुरा यूटी से राज्य बन गए। मेघालय जो था, मेघालय स्टेट विद इन स्टेट से स्टेट बन गया। और दो ऐसे क्षेत्र जो उस समय काफी नाराज थे लेकिन उनको कुछ दर्जा नहीं मिल पा रहा था, उनमें से एक था अरुणाचल प्रदेश जो नेफा था, और दूसरा था मिजोरम।
इन दोनों को यूटी का दर्जा दिया गया, केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया, ताकि वो उनकी कुछ डिमांड मान लें। आगे चल के 1986 में राजीव गांधी की सरकार ने इन दोनों को भी राज्य का दर्जा दिया, संविधान संशोधन हुए। तो मोटी सी बात ये ध्यान रखनी है कि 27वां संविधान संशोधन बेसिकली इस एक्ट को रेगुलेट करने के लिए हुआ। आमतौर पर राज्य बनाने के लिए संविधान संशोधन की जरूरत नहीं होती है, कुछ खास मामलों में होती है जब हम आर्टिकल 1 या यूं कहें कि पहली अनुसूची और चौथी अनुसूची के अलावा अगर संविधान में कुछ चेंज करना हो तो संविधान संशोधन करना पड़ता है, क्योंकि इन सब में हमें आर्टिकल 371 में चेंजेस करने पड़े, कुछ और चेंजेस करने पड़े, इसलिए संविधान संशोधन हुआ। तो कुल मिला के बिना कंफ्यूज हुए मैं आज फिर आपसे कह रहा हूं कि आज की क्लास पिछली क्लास से भी ज़्यादा मुश्किल हो सकती है, तो आपको कहने की ज़रूरत ही नहीं कि जब भी दिक्कत लगे पॉज दबाइए, घूमिए फिरिए, जब दिमाग ठंडा हो लौट के आइए और नोट्स बनाते रहिएगा, ठीक है। 27वें संविधान संशोधन की मदद से Indira Gandhi जी ने नॉर्थ ईस्ट के राज्यों को पुनर्गठित करने की प्रक्रिया पूरी की, जिसके लिए नॉर्थ ईस्ट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट भी साथ में पारित हुआ था। इससे क्या हुआ, हमेशा ध्यान रखना है, दो यूटीज राज्य बन गए, एक मणिपुर एक त्रिपुरा। एक स्टेट विद इन स्टेट था मेघालय जो राज्य बन गया, और दो ऐसे क्षेत्र जो असम के भीतर थे, अब उनको यूटी का स्टेटस मिल गया। वो कौन-कौन से थे? एक अरुणाचल प्रदेश था और एक मिजोरम था। इसके माध्यम से नॉर्थ ईस्ट की बहुत सारी पेंडिंग डिमांड्स को Indira Gandhi ने सेटिस्फाई किया ताकि वो हिस्सा संतुष्ट रहे। ध्यान रखिएगा कि जब बांग्लादेश से युद्ध हो रहा था और जब बांग्लादेश सॉरी बांग्लादेश के लिए जब युद्ध हो रहा था पाकिस्तान से, और जब पूर्वी पाकिस्तान यानी कि आज का बांग्लादेश, वहां से लोग भाग रहे थे, तो वो कहाँ भागे थे? थोड़े त्रिपुरा में भागे थे, थोड़े मेघालय में भागे थे, थोड़े पश्चिम बंगाल में, थोड़े से असम में। तो त्रिपुरा ने कहा कि भाई हमें भी तो कुछ स्टेटस दो। मेघालय ने कहा कि राज्य के भीतर राज्य बना रखे, हमें भी तो स्टेटस दो कि हम भी तो सिचुएशंस को मैनेज कर सकें। और इसलिए बहुत ज़रूरी हो गया था कि मेघालय की डिमांड को माने, त्रिपुरा की डिमांड को माने। और त्रिपुरा और मणिपुर को एक लेवल पे रखना ज़रूरी था क्योंकि वो शुरू से सेम लेवल पे चल रहे थे, यूटीएस थे, तो उनको एक ही लेवल पे रखा जा सकता था। नॉर्थ ईस्ट की अपने आप में कहानी बहुत रोचक है, कभी कभी जीवन में मौका मिला तो उस पर बात करेंगे। पिछली बार मेरे मुंह से गलती से निकल गया कि 20-25 कहानी है, तो कई कमेंट्स मुझे बताया गया कि हैं कि सर 25 कहानियाँ सुनाइए, तो <laughs> इतना आसान नहीं है, लेकिन हाँ मैंने कोशिश सोचा है कि जब तक लॉकडाउन चलेगा हर 8-10 दिन में कुछ ना कुछ किसी न किसी टॉपिक पे बातचीत करता रहूंगा। 28वां संशोधन क्यों किया इंदिरा जी ने? देखिए, आप में से अधिकांश लोग जिस सर्विस में आना चाहते हैं उस सर्विस का नाम है आईएएस या आईपीएस है या आईएफएस है, ये सब सिविल सेवाएं होती हैं।
जब हमारा देश बन रहा था, संविधान लागू होने वाला था, उससे पहले एक सर्विस थी आईसीएस, जो बाद में आईएएस हो गई, इंडियन सिविल सर्विस। एक पुलिस सर्विस भी थी, उसको इंपीरियल पुलिस सर्विस कहते थे। जो सिविल सर्विस के लोग थे ना, बहुत बड़े लाट साहब टाइप के लोग थे। जैसे आजकल भी कलेक्टर कलेक्टर बहुत बड़ी चीज़ होती है, डीएम बहुत बड़ी चीज़ होता है। ये अलग बात है कि आज का कलेक्टर उतनी बड़ी चीज़ नहीं होता जितनी बड़ी चीज़ कलेक्टर आज से करीब सौ साल पहले होता था, अंग्रेज़ों के ज़माने में होता था। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? एक तो C R P C nineteen seventy three, criminal procedure code 1973 जिस दिन से पास हुआ, लागू हुआ, उस दिन से सारे जिलाधीशों के हाथ से क्रिमिनल पावर्स यानी मजिस्ट्रेट की पावर्स निकल गई। बहुत रोचक बात है कि उससे पहले वो क्रिमिनल केसेस में जज हो सकते थे, लेकिन सीआरपीसी 1973 आने के बाद से किसी भी क्रिमिनल केस में जज बनने की शक्ति अब किसी भी कलेक्टर के पास, आईएएस अधिकारी के पास नहीं होती है। थोड़ी बहुत शक्तियां होती हैं, धारा 144 लगाने की शक्ति है, वो सब होती है, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं होती है। मतलब वो भी मजिस्ट्रेट की पावर नहीं है, वो तो सिविल पावर्स का हिस्सा हुआ एक तरह से। दूसरा, पहले जो कलेक्टर था उसके हाथ में सब कुछ था। अब तो यह कि डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन अलग चलता है, फिर पंचायती राज है, पंचायतों का कंट्रोल भी ठीक ठाक रहता है प्रशासन पे। ये जो आईसीएस के ऑफिसर थे ना, इतने बड़े लाट साहब थे। जब संविधान लिखा जा रहा था, इन लाट साहबों ने कहा कि भाई हमारे बारे में क्या सोचते हो। बहुत बड़े जो इलीट क्लास की ब्यूरोक्रेसी होती है ना, जिसको नौकरशाही कहते हैं, नौकर हैं किंतु शाही किस्म के नौकर हैं, मतलब जनता के नौकर नहीं हैं, शाही होने में रुचि ज़्यादा थी उनकी। इन सब ने जिद ठान ली तो अंत में संविधान में एक आर्टिकल इनके पक्ष में लिखना पड़ा था, 314 है। अगर आप सर्विसेज वाला भाग देखें संविधान का, जो आर्टिकल 308 से शुरू होता है, तो उसमें एक आर्टिकल है 314 है, और ये आर्टिकल कहता था कि जो आईसीएस के अधिकारी हैं, जो अब इन सिविल सेवाओं में कंटिन्यू करेंगे स्वाधीन भारत में, किसी भी स्थिति में उनकी सेवा शर्तों को नेगेटिवली चेंज नहीं किया जा सकेगा। ना उनकी सैलरी कम कर सकते, ना उनकी लाट साहबी कम कर सकते, ना उनकी छुट्टियां कम कर सकते, ना उनकी सुविधाएं कम कर सकते हैं। और एक गरीब देश के हिसाब से देखें तो इनकी सुविधाएं, इनका वेतन, इनका ठाट बाट इतना ज़्यादा था कि उसको मैनेज कैसे करें।
नेहरू समाजवादी आदमी थे। समाजवादी प्रधानमंत्री को लाट साहबों के माध्यम से समाजवाद लागू करना था और लाट साहब लाट साहब थे, गांव जाने को तैयार नहीं, गरीबों की स्थिति को देखने को तैयार नहीं, झांकने को तैयार नहीं। और नेहरू मरते मरते बोल के गए थे उससे पहले कि मेरा सबसे बड़ा फेलियर ये है कि मैं भारत की ब्यूरोक्रेसी को चेंज नहीं कर पाया। और जो इलिटिस्ट ब्यूरोक्रेसी थी, जो अभिजातवादी ब्यूरोक्रेसी थी, वो एक वेलफेयर स्टेट में काम कैसे करे, ये संभव नहीं था। और क्यों संभव नहीं था? संविधान ने उनके हाथ बांध रखे थे। Indira Gandhi ने उस समय नारा दिया प्रतिबद्ध नौकरशाही कि भाई नौकरशाही को प्रतिबद्ध होना चाहिए, भाव था सरकार के प्रति प्रतिबद्ध रहो, कहा गया संविधान के प्रति। पर Indira Gandhi उस फेलियर को झेलने के मूड में थी नहीं जो उनके पिता ने झेला था इस मामले में। अट्ठाईसवें संशोधन से क्या किया, आर्टिकल 314 संविधान से ही हटवा दिया, बात ही खत्म कर दी। अब जो आईसीएस के अधिकारी थे वो सारी इम्यूनिटीज, वो सारी शक्तियां खत्म जिससे संवैधानिक सुरक्षा मिली हुई थी, और उसके बदले 312 आर्टिकल के तहत एक क्लॉज जुड़वा दिया, 312(1। 312 का संबंध अखिल भारतीय सेवाओं से है, उसमें एक क्लॉज जुड़वा दिया और वो क्लॉज ये था, 312 एक है या उसके पीछे वो चेक करना होगा, लेकिन 312 का एक क्लॉज है, वो ये क्लॉज है कि संसद के पास ये शक्ति होगी कि संसद विधि द्वारा इन सेवाओं से जुड़ी शर्तों को बदल सकेगी, चेंज कर सकेगी, कम कर सकेगी, बढ़ा सकेगी, उसे रेगुलेट कर सकेगी। और इसका मतलब ये हुआ कि 28वां संशोधन पारित होते ही भारत की लोक सेवाएं, भारत की सिविल सेवाएं पहली बार उस संवैधानिक सुरक्षा से बाहर निकली जो सचमुच जरूरत से ज्यादा था। कंट्रोल हुआ, वो कंट्रोल ऐसा अनड्यू नहीं है, अनुचित कंट्रोल नहीं है, उसमें संसद का कंट्रोल है। और यहां से सिविल सेवाओं पर सरकार का कंट्रोल, सरकार का नियंत्रण थोड़ा सा बढ़ना शुरू हुआ। मोटी सी बात यह कि अब इंडियन सिविल सर्विस के लोगों के साथ यदि सरकार कुछ करती तो इतना आसान नहीं था कि वो सीधे सुप्रीम कोर्ट भागें और अपने इस अधिकार के हवाले से अपनी सुरक्षा कर लें, ये संभावना खत्म हो गई थी। उनतीसवां संशोधन आप जानते ही हैं, केशवानंद भारती केस वाला, Kerala land reforms bill act. तीसवां संशोधन भी सुप्रीम कोर्ट की शक्तियां कम करने के लिए था, सीधे सीधे। अगर आप सुप्रीम कोर्ट की पावर पढ़ेंगे तो आर्टिकल 132 से कहानी शुरू होती है, 131-32 से कहानी शुरू होती है और लंबी कहानी चलती है, 143 तक तो चलती ही चलती है, 143 तक। उसमें एक आर्टिकल है 133, और 133 का मतलब है कि सिविल मामलों में कौन सी अपील सुप्रीम कोर्ट में की जा सकेगी, सिविल अपील्स कहते हैं।
आपको पता है कि अदालत में जानने वाले मामले दो प्रकार के होते हैं, कुछ को बोलते हैं सिविल, कुछ को बोलते हैं क्रिमिनल। क्रिमिनल का मतलब है जिसमें कोई क्राइम हुआ हो। भारत में जो एक्ट आमतौर पे क्राइम को डिफाइन करता है वो है आईपीसी, इंडियन पीनल कोड, भारतीय दंड संहिता या भारतीय अपराध संहिता। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सारे अपराध आईपीसी में ही लिखे हुए हैं। किसी भी एक्ट में किसी कृत्य को अपराध कहा जा सकता है और यदि उसमें अपराध कहा गया है तो वो भी एक अपराध ही होगा। उदाहरण के लिए जो S C S T atrocities act है वो आईपीसी तो नहीं है, पर उसमें कुछ कृत्यों को अपराध बताया गया है। तो ऐसे कई एक्ट्स हो सकते हैं जिसमें किसी कृत्य को अपराध बताएं। तो जिस भी कृत्य को किसी भी कानून में अपराध के रूप में घोषित किया गया है उसको बोलते हैं अपराध, क्राइम, और उससे जुड़े केसेस को बोलते हैं क्रिमिनल केसेस। क्रिमिनल केसेस में जो प्रक्रिया है वो प्रक्रिया चलती है सीआरपीसी, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, उससे चलता है। गवाही कैसे लेंगे, बेल या जमानत कैसे देंगे, वो सारी प्रक्रियाएं उसमें लिखी हुई हैं। सिविल मामलों का संबंध है दो व्यक्तियों के आपसी संबंधों से। विवाह का मामला हो सकता है, संपत्ति का हो सकता है, कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है, लेन देन का हो सकता है। जब तक मारपीट ना हो जाए, जब तक कोई क्रिमिनल एक्शन बीच में शामिल ना हो जाए, तब तक उनका संबंध सिविल मामला होता है। सिविल मामलों में कौन से फैसलों के विरुद्ध अपील सुप्रीम कोर्ट में की जा सकती है, इसको बोलते हैं सिविल अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन। तो सुप्रीम कोर्ट की शक्तियों में से एक शक्ति होती है अपीलीय अधिकारिता, अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन, यानी कौन सी अपीलें आ सकती हैं। उसमें सिविल अपील्स भी होती हैं, क्रिमिनल अपील्स भी होती हैं, कुछ और तरह की अपील्स भी होती हैं। सिविल अपील्स के मामले में पहले नियम यह था कि बीस हजार रुपए से अधिक का यदि मामला हो तो हाई कोर्ट के फैसले के विरुद्ध सुप्रीम कोर्ट में अपील हो सकती है। एक तो ये वैसी बहुत हास्यास्पद किस्म का मामला था, क्योंकि बहुत छोटे मामले सुप्रीम कोर्ट में चले जाते थे। सुप्रीम कोर्ट में बहुत सारे जजेस, मतलब बहुत सारे जजमेंट्स पेंडिंग थे, कैसे इतने केस संभाले सुप्रीम कोर्ट। तो सरकार ने कहा यही कि सुप्रीम कोर्ट पर दबाव बहुत ज़्यादा है, उस दबाव को कम करने के लिए ऐसा करना आवश्यक हो गया है। अब ये कर दिया कि इसको हटा के एक वाक्य लिख दिया कि सिविल मामलों में अपील तभी होगी जब substantial question of law, substantial question of law उसमें शामिल होगा। इसको हिंदी में बोलते हैं विधि का सारवान प्रश्न शामिल होगा। इसका अर्थ क्या हुआ?
सब्सटेंशियल क्वेश्चन ऑफ लॉ का मतलब है कि ऐसा कोई मामला जिसमें किसी विधि की व्याख्या करने का मसला हो, जहां हाई कोर्ट को लगता हो कि सही व्याख्या सुप्रीम कोर्ट को करनी चाहिए, या दो या अधिक हाई कोर्ट्स ने एक ही विधि पर विरोधी फैसले दे दिए हों, तो वो विधि का सारवान प्रश्न है। तो जिस मामले में विधि का सारवान प्रश्न निहित है, केवल वो मामला, सिविल मामला, अपील के लिए सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, बाकी मामले नहीं जाएंगे। एक तरह से अच्छा ही किया इस मामले में, लेकिन कहने वाले कहते हैं कि इसके पीछे, मतलब कॉन्स्पिरेसी थियरी की बात कर रहा हूं, उसके रिकॉर्ड्स नहीं है, ऐसा किताबों में लिखा हुआ नहीं होता है। संजय गांधी को उस समय करीब 300 एकड़ जमीन हरियाणा के मुख्यमंत्री बंसीलाल ने दी थी मारुति कार की फैक्ट्री बनाने के लिए, जो कि एक घपला था एक सेंस में। कहते हैं कि उस समय हरियाणा के बहुत सारे किसान एक सिविल पिटीशन लाना चाह रहे थे इस जमीन के मामले में, और सरकार को भय था कि यदि ये पिटीशन सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई, और सुप्रीम कोर्ट तो खार खाए बैठा है, तो अगर सुप्रीम कोर्ट पिटीशन पहुंच गई तो सुप्रीम कोर्ट हो सकता है कि इसका फायदा उठा के संजय गांधी को और उनके माध्यम से Indira Gandhi को गहरी चोट पहुंचा दे। तो इंदिरा जी को लगा ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, सुप्रीम कोर्ट की अपीलेट ज्यूरिसडिक्शन ही खत्म कर दी, और जब तक विधि का सारवान प्रश्न होगा नहीं अपील जाएगी नहीं, और उस मामले में विधि का सारवान प्रश्न कोई था ही नहीं, यानी कि मामला हाई कोर्ट में ही निपटेगा, और हाई कोर्ट तक तो मैनेज करना उतना मुश्किल शायद सरकार को नहीं लगता होगा, इसलिए उन्होंने ऐसा कर दिया। ये अनुमान की बात है क्यों किया, पर सुप्रीम कोर्ट पर कार्य का दबाव जितना ज़्यादा है उसको देखते हुए अंततः तो ये ठीक ही है, लेकिन उस स्पेसिफिक सिचुएशन में किसी खास मामले के लिए किया गया तो ये अपने आप में थोड़ी चिंता की बात है। इकतीसवां संशोधन बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, इसमें सिर्फ इतना हुआ कि लोकसभा में कुल सीटें जो थी 525 से बढ़ा के 545 कर दी गई, और ये उससे पहले लगभग हर चुनाव के बाद, हर जनगणना के बाद होता ही था। 71 में जनगणना हुई, पहले 61 में हुई, 51 में होती थी, तो हर जनगणना के बाद 51 के आसपास तो पहली बार सीटें फिक्स ही हुई थी। हर जनगणना के बाद लोकसभा में सीटें चेंज होती ही थी, 71 तक हुई, उसके बाद से नहीं हुई हैं, आज तक 545 चल रहा है। उसकी वजह यह है कि 1976 में Indira Gandhi जी ने एक व्यवस्था कर दी संविधान में, जिसका सरल भाव यह है कि अब जब तक चेंज ना किया जाए यही संख्या रहेगी, तो वही संख्या भी चल रही है। लेकिन 1971 की जनगणना के एकदम बाद उसके बेस पर डिलिमिटेशन होना ही होना था, तो उस डिलिमिटेशन के तहत तय हुआ कि अब हमारे देश की लोकसभा में 545 सीटें होंगी, और इस बात को 31वें संविधान संशोधन के माध्यम से संविधान में लिख दिया गया।
1972 तक की जो डेवलपमेंट्स हैं, 1972 के अंत तक की डेवलपमेंट्स हैं, वो मोटे तौर पर ये हैं कि इतने सारे संविधान संशोधन हुए, नॉर्थ ईस्ट के लिए एक बड़ा पैकेज एक तरह से कह सकते हैं राज्य पुनर्गठन का मिला, और विधानसभा चुनावों में कांग्रेस की तूती बोलने लगी, पूरा देश Indira Gandhi के कंट्रोल में था। 1972 का अंतिम समय हर चीज के हिसाब से Indira Gandhi के पक्ष का समय है। तो फिर ऐसा क्या हुआ कि इसके केवल ढाई साल बाद देश को आपातकाल में झोंकना पड़ा? ऐसा क्या हुआ जब सब ठीक ही चल रहा था, डर किस बात का था? लेकिन यहीं से चीजें बिगड़ने शुरू हुई 1973 से। कह सकते हैं कि 1973, 74 और 75 का कुछ समय Indira Gandhi के पतन का काल था। स्थितियां बिगड़ते ही गईं। क्यों स्थितियां बिगड़ी? 1973 में ऐसा क्या हुआ कि स्थितियां बिगड़नी शुरू हुई? और जो लोग हारे थे 1971 के इलेक्शन में और 1972 के विधानसभा चुनावों में जो हारे थे, वो तो ताक में थे ही, विपक्षी लोग तो ताक में रहते ही हैं हमेशा कि कुछ मौका मिले तो हम एक बड़ा कदम उठाएं अपने पक्ष में। क्या हुआ? सबसे पहली स्थिति ये थी कि जो बांग्लादेश वाला मामला था, युद्ध था, जब 1 करोड़ रेफ्यूजीज देश में थे तो इमोशंस अपनी जगह थे कि हाँ हमारे भाई लोग हैं, हम उनका ध्यान रखेंगे, वो सब इमोशंस थे, देश ने बड़ा सम्मान किया उनका। पर 55 करोड़ की आबादी में 1 करोड़ की आबादी का आ जाना मजाक तो है नहीं। उन सबके भोजन इत्यादि की, रहने इत्यादि की व्यवस्था जब सरकार ने की तो सरकार का बजट ठीक ठाक हिल गया। फिर बांग्लादेश युद्ध में जो वॉर का जो बजट था वो इतना ज़्यादा था कि उसने हमारी इकोनॉमी को हिला के रख दिया। बजट घाटा हमारा काफ़ी बढ़ गया उस साल और सरकार के हाथ पांव फूलने लगे। भाई सरकार के पास पैसे होंगे तब तो गरीबों को बांटेंगे, जब पैसा युद्ध में ही चला जाएगा, सेना के खर्च में चला जाएगा, तो गरीबों को बटेगा क्या? तो मुश्किल काम हो जाएगा। और इसलिए इस युद्ध ने, 1 करोड़ रिफ्यूजियों के संकट ने, इस वॉर के बजट ने भारत की इकोनॉमी को काफ़ी गड्ढे में धकेल दिया। दूसरा क्या हुआ, इसी समय पूरे विश्व में एक ऑयल क्राइसिस हुआ, तेल संकट पैदा हुआ। और उस ऑयल क्राइसिस की वजह से जब तेल की कीमतें बढ़ी, और तेल तो पता ही है आपको, अगर तेल की कीमत बढ़ जाए, पेट्रोल डीजल की कीमत बढ़ जाए, तो हर चीज़ की कीमत बढ़ने तय है। देश भर में महंगाई बढ़ने लगी।
इसी समय एक तीसरा संकट ये हुआ कि 1972-73 में ज़बरदस्त अकाल और सूखा पड़ा। आपको पता है कि उस समय तक हमारी जो खेती थी पूरी तरह से मानसून का जुआ हुआ करती थी। लाल बहादुर शास्त्री ने एक बड़ा अच्छा काम किया था कि उन्होंने कृषि सुधार के लिए, जिसको हरित क्रांति बाद में कहा गया, उसके लिए एक टीम बनाई तीन मेंबर्स की, और उस मेंबर्स में तीनों दक्षिण भारत से थे, और उन तीनों मेंबर्स ने बहुत ज़बरदस्त काम किया जिसका रिजल्ट Indira Gandhi के समय आ चुका था। और इसका परिणाम ये था कि एक करोड़ व्यक्तियों को भोजन करवाना हमारे लिए चैलेंज नहीं था, हमारे पास भोजन था उनके लिए। लेकिन उसके बाद भी वो था तो कीमत पे ही, फ्री में तो था नहीं। इस अकाल और सूखे ने चीज़ों को बिगाड़ दिया। और इस सबसे क्या हुआ, जो गरीबी हटाओ का नारा था वो गरीबी हटने की बजाय गरीबी तो बढ़ती गई। महंगाई कहते हैं कि इस एक साल में लगभग 20 से 30 प्रतिशत तक बढ़ी, इन्फ्लेशन इतना बढ़ा क्योंकि तेल के संकट ने, अकाल सूखे ने चीज़ों की कमी कर दी, ब्लैक मार्केटिंग शुरू हो गई और देखते ही देखते पूरे देश में हाहाकार मच गया। जो गरीब लोग इस उम्मीद में थे कि हमें फायदा होगा गरीबी हटाओ के नारे से, उन सबके मन में असंतोष होने लगा। विद्यार्थी ऐसे असंतोष में सबसे पहले भड़कते हैं, विद्यार्थी भड़कने लगे, विश्वविद्यालयों में हड़तालें होने लगी। उत्तर प्रदेश में तो पीएसी में विद्रोह हो गया, जो आर्म्ड फोर्स होती है प्रदेश की, उसमें विद्रोह हो गया, सेना को बुलाना पड़ा उसको मैनेज करने के लिए, और इसमें 20-30 लोगों की मृत्यु हो गई। पूरे देश में ऐसा लगने लगा कि कभी भी दंगा फसाद हो सकता है, क्योंकि सरकार इस मोर्चे पर बुरी तरह से फेल हो रही थी। और उसके फेलियर का बड़ा कारण था ये अकाल और सूखा। इसमें सरकार की भूमिका उतनी बड़ी नहीं थी, युद्ध उसके चाहने से नहीं हुआ था, अकाल सूखा उसके चाहने से नहीं पड़ा था, ऑयल क्राइसिस विश्व में हुआ था, उसके चाहने से नहीं हुआ था। लेकिन आम आदमी को इस बात से मतलब नहीं होता कि दिक्कत क्यों हो रही है, उसको मतलब होता है कि दिक्कत हो रही है। और इसलिए 1973 जैसे जैसे आगे बढ़ा वैसे वैसे देश में चीज़ें बिगड़ने शुरू हो गई। जब चीज़ें बिगड़ती हैं तो उनका राजनीतिक असर भी आना शुरू होता है, उनका पॉलिटिकल इम्पैक्ट भी आना शुरू होता है। और ये हमें 1973 के अंत से 1974 पूरे साल में नजर आता है। 1974 में या 1973 के अंत से लेकर 1974 तक तीन चैलेंजेस ऐसे थे जो Indira Gandhi को झेलने थे, और वो झेलने आसान नहीं थे, बहुत मुश्किल थे। जो पहला चैलेंज था उसको आप कह सकते हैं गुजरात का संकट।
दूसरा चैलेंज उनके सामने बन के आया बिहार, वो भी एक बड़ा संकट था। और तीसरा चैलेंज बन के आया रेलवे की हड़ताल। 1971 में जो लोग Indira Gandhi के खिलाफ महागठबंधन बना के लड़ रहे थे, वही सब लोग इनमें शामिल थे। जैसे गुजरात का आंदोलन जिस व्यक्ति के नेतृत्व में चला उनका नाम है मोरारजी देसाई। बिहार का आंदोलन जिन व्यक्ति के नेतृत्व में चला उनका नाम है जेपी, यानी कि जयप्रकाश नारायण। जेपी 1971 के इलेक्शन में उस तरह से एक्टिव नहीं थे, लेकिन हाँ इस समय आके एक्टिव होने शुरू हुए। और रेलवे की हड़ताल जिस व्यक्ति के नेतृत्व में हुई उसका नाम है जॉर्ज फर्नांडिस। और जॉर्ज फर्नांडिस उन व्यक्तियों में से थे जो 1971 के चुनाव में Indira Gandhi के विरुद्ध लड़ रहे थे। संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी इनकी पार्टी थी, उस पार्टी की मदद से इलेक्शन लड़ा। तीन सीटें लोकसभा में 1971 में इनको मिल पाई थी। उनको उम्मीद ज़्यादा थी, लेकिन तीन ही मिल पाई थी। इन तीन समस्याओं ने सरकार को लगभग क्या कहना चाहिए कि अपने कब्जे में ले लिया था। क्या था देखिए, गुजरात में जो सीएम थे इस समय उनका नाम था चिमन भाई पटेल। चिमन भाई पटेल की सरकार काफी करप्ट सरकार थी ऐसा माना जाता है, और लोगों में यह परसेप्शन ठीक से फैल गया था कि करप्शन बहुत ज्यादा है। दुख की बात है कि उस समय केंद्र सरकार में भी करप्शन के आरोप पहली बार सीरियसली लगने शुरू हुए थे, और उसकी वजह Indira Gandhi के छोटे सुपुत्र संजय गांधी थे। संजय गांधी पढ़ाई में साधारण व्यक्ति थे, कोई खास नहीं थे, किसी तरह से पास वास हुए थे। फिर वो इंग्लैंड चले गए, रोल्स रॉयस कार के कारखाने में काम किया, सीखा, ट्रेनिंग ली। फिर भारत लौटे 71 के आसपास। तो उनकी इच्छा ये थी कि अब मैं भारत में कार की फैक्ट्री लगाऊंगा। कार की फैक्ट्री उस समय लगाना इतना आसान नहीं था, सरकार के नियम कायदे बहुत गंभीर किस्म के हुआ करते थे। अब संजय गांधी चाह रहे तो कौन मना करेगा। तो ये हुआ कि एक छोटी कार मैं बनाना चाहता हूं, तो सरकार ने छोटी कार बनाने की फैक्ट्री के लिए निविदाएं आमंत्रित की, टेंडर्स निकाल दिए। 18 कंपनियों ने टेंडर भरा, जिनमें से केवल एक कंपनी सिलेक्ट हुई, वो संजय गांधी की कंपनी थी। और संजय गांधी को कोई अनुभव नहीं था। उनकी कंपनी थी मारुति सुजुकी, जो जापान के सुजुकी कॉरपोरेशन के साथ कॉन्ट्रैक्ट में थी। साल की 50,000 कारें बनाने का ठेका मिला और संजय गांधी को जैसे ही ठेका मिला, विपक्षी दलों ने खूब ये बात उछालनी शुरू कर दी कि Indira Gandhi खुद करप्शन में शामिल हैं, उनका बेटा खुद करप्शन में शामिल है, और ये बात बहुत फैल गई थी।
Indira Gandhi पसोपेश में थी। Indira Gandhi के प्रिंसिपल सेक्रेटरी पी एन अक्सर ने उनको सलाह दी कि वो इस चीज़ को कैंसिल कर दें, खुद को अलग रखें इस चीज़ से। पर कहते हैं कि विनाश काले विपरीत बुद्धि, तो उस समय Indira Gandhi इस बात को नहीं समझ पाई। और 1973-4 तक आते आते करप्शन एक ऐसी समस्या दिखने लगी जनता को, और जनता को यह समझ में आने लग गया कि हमें नहीं मिल पा रहा है कुछ भी, इसकी वजह है कि ऊपर के लोग सब कुछ खा जाते हैं। और ये आरोप सबसे गंभीर जिस व्यक्ति पर लगा वो थे चिमन भाई पटेल। गुजरात में लोगों ने मजाक में चिमन चोर शब्द का प्रयोग करना शुरू कर दिया इनके लिए, खूब ये शब्द चलने लगा वहां पर। हुआ कुछ नहीं था, चिंगारी की जरूरत थी, पूरा मतलब तेल वेल सब कुछ पहले से भरा हुआ था, केवल एक चिंगारी लगने की जरूरत थी और वो चिंगारी लग गई दिसंबर 1973 के महीने में। और इस समय क्या हुआ, सरकार ने कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में हॉस्टल की फीस थोड़ी सी 20% के आसपास बढ़ाई, हॉस्टल की मेस की चार्जेस बढ़ाए। जैसे कुछ दिन पहले जेएनयू का बढ़ा था तो बहुत शोर शराबा हुआ था, तो उस समय कुछ लोग कह रहे थे कि लगता है कि गुजरात के आंदोलन की पुनरावृत्ति होने वाली है। एक इंजीनियरिंग कॉलेज था, एलडी इंजीनियरिंग कॉलेज, वहाँ से इसके विरुद्ध विद्रोह शुरू हुआ और वहाँ के लोगों ने कहा हम हड़ताल करेंगे, फीस वापस करो, खाने की क्वालिटी अच्छी करो और मेस का बिल हमारा कम आना चाहिए। इतना सा आंदोलन था। और जैसे ही फीस वृद्धि के विरोध में आंदोलन शुरू हुआ, जो राजनीतिक पार्टियां पहले से ताक में थीं उनको लगा ये मौका फिर नहीं मिलेगा। मोरारजी देसाई ने सीधे इस आंदोलन में एंट्री करी और इसको भड़काना शुरू कर दिया। जनवरी होते होते आंदोलन खूब भड़का, पूरा चक्का जाम हो गया, पूरी यूनिवर्सिटी जो गुजरात की थी वो बंद हो गई, सड़कों पर चक्का जाम होने लगा, मुख्यमंत्री का घेराव होने लगा। तो डिमांड क्या थी? डिमांड थी कि विधानसभा को भंग किया जाए, ये डिमांड थी, और मुख्यमंत्री को हटाया जाए, साथ में डिमांड थी। चिमन भाई पटेल कांग्रेस के आदमी थे और इनके पास बहुमत इतना था कि 167 सीट में 140 सीट्स के आसपास कांग्रेस के पास थी, इतने बड़े बहुमत के साथ थे। जयप्रकाश नारायण इस समय भारतीय राजनीति में फिर से एंट्री कर रहे हैं। जेपी एक शानदार व्यक्ति थे। जेपी विद्यार्थी जीवन में अमेरिका में गए पढ़ने के लिए, गांधीवादी आंदोलन से जुड़े हुए थे।
प्रभावती जी से उनका विवाह हुआ। विवाह के बाद वो अमेरिका पढ़ने के लिए गए, बर्कले में पढ़े, केमिस्ट्री पढ़ने गए, लेकिन उसके बाद फिर कुछ फीस की दिक्कत आई तो कॉलेज छोड़ना पड़ा, छोटी मोटी नौकरियां की। फाइनली विस्कॉन्सिन विश्वविद्यालय में वो पढ़े और वहाँ उन्होंने सोशियोलॉजी से पढ़ाई की। वहाँ मार्क्सवादी हो गए, कार्ल मार्क्स को पहली बार पढ़ा, मार्क्सिस्ट हो गए। वहाँ के विद्यार्थी नेता थे, छात्र नेता रहे वहाँ पर। और बाद में जब लौट के आए तब तक वो महात्मा गांधी की तुलना में नेहरू के नज़दीक हो चुके थे, क्योंकि नेहरू समाजवादी थे, समाजवादी रहे। 1942 के आंदोलन में उनकी अच्छी खासी भागीदारी थी। फिर जब भारत आज़ाद हुआ, नेहरू जी ने उनसे कहा कि आप मेरे मंत्रिमंडल में आ जाइए। और जेपी आदर्शवादी थे, उनको लगता था कि मैं महात्मा गांधी के रास्ते पर चलूं, विनोबा भावे के रास्ते पर चलूं, सत्ता में क्या जाना है। तो जैसे गांधी जी ने सत्ता को ठुकरा दिया था, विनोबा भावे सत्ता में रुचि नहीं रखते थे, वैसे जेपी ने नेहरू जी से कहा कि मुझे सत्ता में रुचि नहीं है, मैं तो अपना काम करूंगा, आप सरकार चलाइए। वो नेहरू जी के अच्छे दोस्त भी थे और नेहरू जी जब भी कोई गलत फैसला करते थे उनके पीछे पड़ भी जाते थे, आलोचनाएं भी करते थे। लेकिन नेहरू बड़े विनम्र आदमी थे, लचीले आदमी थे। वो अपने विरोधियों से संवाद करना जानते थे। कोई विरोधी है तो उसको टांग देना है, ये उनके मन में भाव नहीं आता था। तो विरोधी है तो ठीक है, अपनी जगह है, लेकिन दोस्ती अपनी जगह है, राजनीतिक विरोध अपनी जगह है, उनकी ये मान्यता थी। जब नेहरू जी की मौत हुई तो जेपी और प्रभावती उस पूरे परिवार से ही नजदीक थे, Indira Gandhi से ही मिलते थे। अब जेपी गांधीवादी आंदोलन की ओर फिर से मुड़ गए थे, विनोबा भावे के साथ काम कर रहे थे, सर्वोदय आंदोलन में लगे हुए थे। भूदान पहले हो ही रहा था। सर्वोदय आंदोलन के तहत जेपी का मानना था कि एक ऐसी पॉलिटिक्स चाहिए जिसमें कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं होनी चाहिए, पार्टीलेस डेमोक्रेसी होनी चाहिए, और डेमोक्रेसी सेंट्रलाइजेशन नहीं, डिसेंट्रलाइज्ड हो, गांव से शुरू होनी चाहिए। गांव में इलेक्शन हो और जो व्यक्ति चुना जाए उसके बाद कोई डायरेक्ट इलेक्शन नहीं होना चाहिए, केवल गांव में डायरेक्ट इलेक्शन हो। गांवों से चुने गए जो प्रतिनिधि हैं उनके बीच के इलेक्शन से अगले स्तर का चुनाव हो जाए, जिसको आप जिला पंचायत कह सकते हैं या जनपद पंचायत कह लीजिए। जो जिला पंचायत के लोग हैं उनके बीच में चुनाव होने से राज्य की सरकार बन जाए, और राज्यों की सरकारों में जो लोग पहुंचे हैं उनके बीच चुनाव होने से केंद्र की सरकार बन जाए। एक ऐसा मॉडल जो महात्मा गांधी का मॉडल था, जेपी भी मानते थे। इसलिए उनको ये लोकसभा चुनाव, विधानसभा चुनाव, पार्टी सिस्टम बेबर्दाश्त था और वो इस पॉलिटिक्स से दूर हो गए थे। विनोबा के साथ काम करते रहे सर्वोदय भूदान में। अब उनको उससे भी मोहभंग होने लगा था, लग रहा था कि कुछ खास रिजल्ट्स आ नहीं पाए हैं।
सत्तर इकहत्तर साल की उनकी उम्र थी। लगभग इसी समय उनकी पत्नी प्रभावती की मृत्यु हो गई। वो गांधी जी के अनुयायी थे। वैवाहिक जीवन को भी उन्होंने वैवाहिक जीवन के रूप में नहीं स्वीकार किया था। जैसे महात्मा गांधी वैवाहिक जीवन में होके भी ब्रह्मचर्य के रास्ते पर चलने का प्रयोग करते थे, ऐसे जेपी भी करते थे। पर हाँ, जब पत्नी की मृत्यु हुई तो और एकाकीपन हुआ। प्रभावती जी से Indira Gandhi का बड़ा अच्छा कनेक्शन था, फैमिली कनेक्शन था, लेकिन अब वो थी नहीं। Indira Gandhi पीएम बनी, जेपी सबसे पहले उनको बधाई देने पहुंचे, बधाई दी उनको। लेकिन जेपी को लगता था कि Indira Gandhi अभी नौसखिए टाइप की लड़की है, और Indira Gandhi को लगता था कि जेपी बहुत आदर्शवादी हैं, प्रैक्टिकल नहीं है। तो जब ये करप्शन जैसी चीजें आने लगी तो जेपी भी नाराज होने लगे। उनको भी लगने लगा कि जो सपना देखा था संविधान निर्माताओं ने, वो सपना तो टूट रहा है। और अंत में 1974 की शुरुआत में जेपी ने तय किया कि मैं भी आंदोलन का हिस्सा बनूंगा। खैर, वो सबसे पहले फरवरी महीने में गुजरात एक दिन के लिए गए, 9 या 10 फरवरी के आसपास, केवल ऑब्जर्व करने के लिए। उसमें मोरारजी वहां पर आंदोलन कर रहे थे। मोरारजी और जेपी में ठीक परिचय था, अच्छा परिचय था। अब मोरारजी ने कहा कि हम तो सरकार गिरवा के मानेंगे, तो ये यहाँ पर भूख हड़ताल में बैठ के मोरारजी देसाई, मार्च महीने की बात है, और जब बैठे भूख हड़ताल पे तो 3-4 दिन के अंदर अंदर सरकार वहां पर गिर गई, मुख्यमंत्री का इस्तीफा हो गया। और इंदिरा जी ने क्या किया, विधानसभा को निलंबित कर दिया। निलंबित करने का मतलब है कि फिर से जिंदा किया जा सकता है, इससे बात नहीं बनी। फिर मोरारजी ने कहा कि भैया या तो विधानसभा को भंग कर दो, भंग करने का मतलब अब नया इलेक्शन ही हो सकता है, डिसॉल्व करना, वरना हम फिर से आंदोलन करेंगे। 12 मार्च को वो फिर से भूख हड़ताल पर बैठे। 16 मार्च को सरकार घुटनों पर आ गई, झुक गई इंदिरा जी की सरकार, और विधानसभा को भंग कर दिया। इसका मतलब अब गुजरात के पास विधानसभा नहीं है। अब जब नया इलेक्शन होगा होगा, फिलहाल कोई विधानसभा नहीं है। और एक तरह से पहली जीत मोरारजी को मिली गुजरात में। इस पूरे आंदोलन का नाम था नवनिर्माण आंदोलन। अगर आप कभी भारतीय इतिहास, आधुनिक इतिहास में पढ़ेंगे कि नवनिर्माण आंदोलन क्या था, तो वो बहुत महत्वपूर्ण आंदोलन माना जाता है। इस आंदोलन में एक संकट और हुआ था, और वो संकट ये था कि जो आंदोलन करने वाले थे वो चाहते थे कि जल्दी जल्दी विधायक लोग इस्तीफा दे ताकि विधानसभा अपने आप में मीनिंगलेस हो जाए। अगर प्रधानमंत्री भंग नहीं भी कर रही है विधानसभा को, और यदि सारे विधायक इस्तीफा ही दे देंगे तो उसके बाद विधानसभा कैसे चलेगी।
तो आंदोलनकारी, जिनमें विद्यार्थी भी शामिल थे, पॉलिटिकल पार्टीज भी शामिल थी, वो क्या करते थे, किसी एमएलए के घर गए, उसको घेर लिया, उसको धमका के, समझा बुझा के, डांट डपट के, कहीं कहीं सुनने में आता है कि हिंसा का प्रयोग भी हुआ, उनसे इस्तीफे लिखवाए ज़बरदस्ती, और उनके इस्तीफे लिखवा के विधानसभा अध्यक्ष को दिए और वहाँ पर दबाव बना के स्वीकार करवाया उनसे इस्तीफा। और ऐसे करते करते करीब 90 के आसपास, 95 के आसपास विधायकों के इस्तीफे ज़बरदस्ती लिखवा लिए थे। ये सिचुएशन वहाँ हो गई थी। इस सिचुएशन को देखते हुए Indira Gandhi ने 33वां संविधान संशोधन यहाँ पर किया, थर्टी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट किया। ये सी ए ए वो वाला सी ए ए नहीं है, वो है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, ये है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट। तैंतीसवां संविधान संशोधन। और बहुत रोचक बात है, वो कब हुआ? मई चौहत्तर में, इसके एकदम बाद हुआ। और उसमें क्या लिखा है? उसमें लिखा है कि यदि कोई एमएलए या एमपी इस्तीफा देता है, आप कोई भी संविधान संशोधन पढ़ेंगे तो आप पाएंगे कि वो उस समय की परिस्थितियों से पैदा हो रहा है। साफ लिखा है, यदि कोई एमएलए या एमपी इस्तीफा देता है तो विधानसभा लोकसभा के अध्यक्ष की जिम्मेदारी है या राज्यसभा के सभापति या उपसभापति की जिम्मेदारी है कि वो तब तक इस्तीफा स्वीकार न करे जब तक वो पूरी तरह से ये सुनिश्चित न कर ले कि इस्तीफा अपनी इच्छा से दिया गया है, और जब तक ये तय न हो जाए तब तक इस्तीफा स्थगित रहेगा, उसे स्वीकार नहीं माना जाएगा जब तक ऐसी रिपोर्ट नहीं मिलेगी। इसका पर्पस ये था कि जो खेल गुजरात में हुआ वो खेल बाकी राज्यों में शुरू ना हो जाए, कि जनता जाए, विधायक को पीटे, सांसद को पीटे, इस्तीफा लिखवाए और इस तरह से एक नया खेल शुरू हो जाए, इसलिए उन्होंने ऐसा किया। तो अब गुजरात की हालत समझने के बाद देखते हैं कि बिहार में क्या हुआ। मैंने आपको जेपी की कहानी समझाई, विनोबा के आंदोलन से, महात्मा गांधी वाले रास्ते से, नेहरू के रास्ते से, अब वो थोड़ा सा ये मानने लगे थे कि कुछ बहुत खास हासिल हो नहीं पाया और इस समय एक नया आंदोलन उनके इंतजार कर रहा था। कैसे कर रहा था देखिए, गुजरात के आंदोलन का असर बिहार भी पहुंच गया। गुजरात में आपको पता है कि 10 फरवरी के आसपास जब जेपी गए, लगभग उसी समय गुजरात के मुख्यमंत्री ने इस्तीफा दिया, चिमन भाई पटेल ने। इतना दबाव जेपी के आने का था। और उसके बाद की सारी कहानी मैंने आपको बताई कि कैसे कैसे वहां पर विधानसभा भंग हुई जब मोरारजी अनशन पर बैठ गए। उससे प्रेरणा लेके बिहार में भी एक आंदोलन की शुरुआत हुई और ये आंदोलन की शुरुआत आप कह सकते हैं कि एक तरह से 18 फरवरी 1974 से हुई।
हुई उससे थोड़ा पहले 18 फरवरी को एक बड़ी घटना घटी और उसमें बिहार के सभी विश्वविद्यालयों के जितने छात्र नेता थे वो सब इकट्ठा हुए और उन सबने मिलकर एक संगठन बनाया जिसको उन्होंने नाम दिया बिहार छात्र संघर्ष समिति, बीसीएसएस। ये रोचक बात है कि गुजरात में भी नवनिर्माण युवक समिति नाम से एक संगठन बना था जो काम कर रहा था, लेकिन उसके पीछे मोरारजी ही काम कर रहे थे, लेकिन बिहार में इस संगठन की भूमिका काफी बड़ी भूमिका थी। बिहार छात्र संघर्ष समिति ने मिलजुल कर तय की अपने नेताओं के नाम और उसमें जिस व्यक्ति को अध्यक्ष चुना गया उनका नाम था श्री लालू प्रसाद यादव, और ये वही लालू प्रसाद यादव हैं जो बाद में बिहार के मुख्यमंत्री हुए। इसी मंच पर जो और लोग काम कर रहे थे उनमें से एक का नाम था श्री सुशील कुमार मोदी, जो अभी बिहार के उप मुख्यमंत्री हैं और भारतीय जनता पार्टी के व्यक्ति हैं। उस समय एबीवीपी और जनसंघ से जुड़े हुए थे। एक तीसरे व्यक्ति थे जिनका नाम था रामविलास पासवान, वो भी इस आंदोलन में शामिल थे। एक चौथे व्यक्ति थे जिनका नाम था सैयद शहाबुद्दीन, जिनका संबंध सीवान के साथ है, दुनिया जानती है, वो भी इस आंदोलन में थे। और ये सब मिलकर बिहार छात्र संघर्ष समिति के नेतागण थे और आंदोलन कर रहे थे। और इस समूह ने उसी दिन बिहार सरकार को अल्टीमेटम दिया। बहाना वही था, कारण वही था कि हॉस्टल्स की फीस कम करो, पढ़ाई की फीस कम करो, पढ़ाई अच्छी करो, और फिर बड़ी बड़ी बातें कि सरकार ठीक से काम नहीं कर रही है, भ्रष्टाचार खत्म करो, इस तरह की बातें। और साथ में अल्टीमेटम दिया कि 18 मार्च के दिन वो एक बड़ा आंदोलन करने वाले हैं जिसमें विधानसभा का घेराव होगा और उससे पहले मुख्यमंत्री इस्तीफा दे दें तो ठीक, वरना ये होगा। Indira Gandhi को खबर मिली। Indira Gandhi समझ गई थी कि ये खेल शुरू हो गया कि अगर मैंने एक राज्य में हल्का सा झुकने की बात की है तो हर राज्य में खेल शुरू हो सकता है, इसलिए उन्होंने सोचा कि मैं इस पर कठोर स्टैंड लूं और झुकने से मना कर दिया। इस समय बिहार के जो सीएम थे वो कांग्रेस पार्टी के एक नेता थे जिनका नाम था अब्दुल गफूर। और अब्दुल गफूर भारत छोड़ो आंदोलन के नेता थे, लंबा उनका इतिहास था। युवा तुर्क परंपरा से, जिससे भागवत झा आजाद और चंद्रशेखर जैसे नेता हुआ करते थे, उसी परंपरा से वो भी थे और जनरली ठीक नेता माने जाते थे। लेकिन उस समय बिहार में ये मान्यता हो गई थी कि करप्शन काफी ज्यादा है और करप्शन के छींटे उस समय उन मुख्यमंत्री पर भी आए थे। ये कहना मुश्किल है कि इसमें कितना सत्य था कितना झूठ था, लेकिन हाँ, उस समय माहौल ऐसा बन गया था कि करप्शन चल रहा है और सीएम उसके लिए जिम्मेदार है। अब इन नेताओं के साथ दिक्कत ये थी कि इनका बहुत बड़ा जनाधार नहीं था, इनकी बहुत पहचान नहीं थी उस समय।
18 मार्च को इन सबने विधानसभा का घेराव किया। उस दिन हिंसा भी हुई, एक मंत्री का घर फूंक दिया, रास्ते में कुछ सरकारी बिल्डिंग्स थी उनको फूंक दिया गया और ठीक ठाक हिंसा हुई। जैसे गुजरात में सेना बुलाने की जरूरत पड़ गई थी, यहाँ भी लगभग वही हालत हो गई कि सेना को बुलाना पड़ेगा। और इस दिन तीन विद्यार्थियों की मृत्यु भी हो गई और माहौल हाथ से निकलने लगा। लेकिन उस दिन इन नेताओं को यह समझ में आ गया कि शायद इनके चाहने से या इनकी कोशिश से बात बनेगी नहीं, तो इन सबने एक सोची समझी रणनीति के तहत इसी दिन जेपी को आमंत्रित किया, उनसे रिक्वेस्ट की कि आप इस आंदोलन को संभालिए। उस समय तक जेपी भी समझ चुके थे कि जो पार्टी लेस डेमोक्रेसी, पार्टी विहीन लोकतंत्र का उनका जो सिद्धांत था, जो उन्होंने महात्मा गांधी से सीखा था, जो उन्होंने विनोबा के साथ अभ्यास किया था, जिसके तहत उनकी धारणा ये थी कि ग्राम स्वराज होगा, गांव से इलेक्शन होगा और उसके बाद इनडायरेक्ट इलेक्शन होते होते गांव के लोग जिला पंचायत चुनेंगे, जिला पंचायत के लोग राज्य को चुनेंगे, राज्य पंचायत के लोग देश की पंचायत चुनेंगे। ये जो उनका मॉडल था, उनको लग गया था कि ये मॉडल चलने वाला है नहीं। उनको ये भी समझ में आ गया था कि बिना पार्टियों के संगठन के कोई बड़ी क्रांति करना उनके बस की बात है नहीं। तो जेपी को जरूरत थी कुछ ऐसी पार्टियों की जो उनके एक बड़े सपने को साकार करने में इंफ्रास्ट्रक्चरल सपोर्ट दे सके। इन नेताओं को जरूरत थी जेपी के नाम की ताकि उनके आंदोलन को एक सम्मान मिले, डिग्निटी मिले, पहचान मिले। तो जेपी ने इन सबसे कहा कि ठीक है भाई, मैं आपके आंदोलन में शामिल तो हो जाऊंगा, पर मेरी दो शर्तें हैं। पहली शर्त यह है कि यह आंदोलन केवल बिहार तक सीमित नहीं रहेगा, इस आंदोलन का संबंध पूरे भारत से होगा। इन नेताओं को भी लगा इससे हमें क्या नुकसान है, ठीक है, होगा तो होगा। और दूसरी शर्त यह रखी कि इस आंदोलन का संबंध केवल मुख्यमंत्री को हटाने से नहीं होगा, केवल बिजली से या केवल हॉस्टल की फीस से नहीं होगा, बल्कि ये पूरी व्यवस्था बदलने का आंदोलन होगा। और इस आंदोलन का नाम जेपी ने रखा संपूर्ण क्रांति। संपूर्ण क्रांति शब्द यहीं से फेमस हुआ, टोटल रिवॉल्यूशन अंग्रेजी में कहते हैं इसको। और जेपी का सपना था कि जैसे उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी मिली, वैसे असली आज़ादी मिलने का समय है। और कुछ मामलों में मैंने जैसे आपसे कहा, या आप सोच भी सकते हैं कि जेपी की तुलना आप अन्ना हजारे के आंदोलन से भी कर सकते हैं। दोनों ही नेताओं का आदर्शवाद था, दोनों को गांधीवाद में आस्था थी, दोनों का मानना था कि हमें सत्ता में नहीं जाना है, किंतु सत्ता को कंट्रोल करना है, सत्ता को ठीक रखना है। इसी सपने को लेकर जेपी ने संपूर्ण क्रांति का नारा दिया और ये नारा दिया उन्होंने 5 जून की रैली में, जो रैली बहुत बड़ी रैली है बिहार के इतिहास की, पटना शहर में हुई। और उन्होंने जनता से कहा, देखिए जेपी की बहुत ज्यादा साख थी लोगों में, जेपी ने जनता से यह कहा कि आप मुझे एक साल दो। जैसे महात्मा गांधी ने पहली बार एक साल मांगा था, वैसे जेपी ने यहाँ पर एक साल मांगा कि आप मुझे एक साल दो, सच्चा लोकतंत्र, सच्ची लोकशाही हम ला के दिखाएंगे। ये व्यवस्था भ्रष्ट है, ये सपना संविधान निर्माताओं का नहीं था, ये सपना स्वाधीनता सेनानियों का नहीं था। हम उस सपने का भारत बनाएंगे जो होना चाहिए था। आप मुझे एक साल दो। एक साल के लिए विद्यार्थी अपनी पढ़ाई छोड़ दें, एक साल के लिए सरकारी नौकरी करने वाले नौकरी छोड़ दें, ऑफिस जाना बंद कर दें, और जैसा जैसा हम आपको निर्देशित करें वैसा वैसा आप करें। ये होते ही पूरे बिहार में काम बंद हो गया। गया जैसे शहरों में तो बहुत ज़्यादा असर पड़ा इस चीज़ का। महिलाएं सड़कों पर आई, उन्होंने ये तय किया कि हम फिर से आज़ादी की दूसरी लड़ाई लड़ेंगे। और इस समय बिहार में हालात ये हो गए कि सरकार का चलना बहुत मुश्किल हो गया। Indira Gandhi झुकी नहीं, टस से मस नहीं हुई, लेकिन हाँ, Indira Gandhi पर दबाव बढ़ता जा रहा था। एक नवंबर के दिन जेपी की एक लंबी मीटिंग हुई Indira Gandhi के साथ दिल्ली में इसी मुद्दे पर। और Indira Gandhi के उनके साथ संबंध तो बहुत पुराने थे ही। Indira Gandhi ने इतना ही कहा कि देखिए, मैं आपकी बड़ी इज्जत करती हूँ, आप एक काम कीजिए, अगर आपको लगता है कि बिहार सरकार भ्रष्ट है, उसको हटना चाहिए, तो मैं आपकी बात मान लेती हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है कि आप ये खेल हर राज्य में नहीं करेंगे। अगर ये मामला केवल बिहार का है तो मानने को मैं तैयार हूं, सरकार को बर्खास्त कर देते हैं, विधानसभा भंग कर देते हैं। पर जेपी ने करना, हमारा आंदोलन केवल बिहार तक नहीं है। जेपी अड़ गए कि मैं तो आंदोलन को बाकी राज्यों तक भी लेके जाऊंगा। इस मुद्दे पर बात रुक गई और बात वहीं रुकी की रुकी रही, आगे बढ़ नहीं पाई। बिहार की स्थिति को यहीं छोड़ के तीसरी जो सिचुएशन थी उसको देखते हैं। और वो तीसरी सिचुएशन जिसका नाम मैंने शुरू में लिखा था उसको बोलते हैं रेलवे की हड़ताल, उन्नीस सौ चौहत्तर की रेलवे स्ट्राइक। रेलवे की स्ट्राइक्स तो उसके पहले भी हो ही रही थी, ये कोई बहुत नई बात नहीं थी, लेकिन इस साल जो रेलवे की स्ट्राइक हुई वो कुछ मायनों में अलग थी। क्यों अलग थी? देखिए, हुआ ये था कि इस समय रेलवे में एक संस्था थी जिसका नाम था All India Railway Men Federation, All India Railway Men's Federation. Railway की जो सारी फेडरेशन है उन सबको मान लीजिए कि एक ट्रेड यूनियन थी, उसका नाम था एआईआरएफ। 1973 से 1976 तक इसके अध्यक्ष जो थे उनका नाम था जॉर्ज फर्नांडिस, और ये जॉर्ज फर्नांडिस वही हैं जो 1971 के इलेक्शन में संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी से इंदिरा के खिलाफ थे, उस गठबंधन का हिस्सा थे, किंतु बहुत ज्यादा सफल नहीं हुए थे, केवल तीन सीटें जीत पाए थे। क्रांतिकारी नेता थे और इनकी इतनी साख थी रेलवे के अंदर, क्योंकि रेलवे से ही करियर शुरू किया था इन्होंने, फिर लोकसभा भी चले गए थे, किंतु रेलवे में इनका नाम बहुत ज्यादा इस समय भी था।
रेलवे में स्ट्राइक्स होती थी पहले भी, लेकिन ये इतने तेज तर्रार थे कि उन्होंने रेलवे के पक्ष में बहुत कदम उठाए, रेलवे के कर्मचारियों के पक्ष में बहुत कदम उठाए। अगर आप आजकल सुनते हो कि रेलवे के कर्मचारियों को साल में एक बोनस मिलता है, जिसको बोलते हैं प्रोडक्टिविटी लिंक्ड बोनस बोलते हैं, पीएलबी। ये बोनस मिलना शुरू हुआ था जॉर्ज फर्नांडिस के प्रभाव में ही, उनके दबाव में ही। और भी कई काम किए थे, सैलरीज बढ़ी थी उनके दबाव में। और जब जॉर्ज फर्नांडिस ने यह आंदोलन शुरू किया, इस आंदोलन का तात्कालिक उद्देश्य यह था कि जो लोकोमोटिव स्टाफ था, लोकोमोटिव स्टाफ का मतलब है जो ट्रेन्स चलाने वाला स्टाफ था या गार्ड्स थे, जो रनिंग ट्रेन्स में, मूविंग ट्रेन्स में जॉब करते थे, उनकी जॉब को क्लासिफाई किया था कॉन्टिन्यूअस के रूप में, यानी कि जब तक ट्रेन अपने गंतव्य पर नहीं पहुंचेगी वो ड्यूटी पर ही रहेंगे, ड्यूटी चेंज उनकी नहीं होगी। और इसमें कई बार कई कई दिन लग जाते थे, लेकिन उन्हें पूरे पैसे नहीं मिलते थे। इनकी डिमांड थी, इनका भी जो एक वर्क डे है वो आठ घंटे का होना चाहिए और आठ घंटे के बाद सेकंड वर्क डे मानना चाहिए। इस मुद्दे पे आंदोलन हुआ। और खास बात यह है कि यह आंदोलन, पहली बात तो यह है कि 8 मई से 27 मई तक, यानी कि करीब 20 दिनों तक चलता रहा। एक तो ये बड़ी बात है इसमें। दूसरी बात है कि रेलवे के कर्मचारियों का कुल 70% हिस्सा इस आंदोलन या क्रांति या विद्रोह में शामिल हुआ, इस स्ट्राइक में शामिल हुआ। 70% लोगों ने काम करना बंद कर दिया, रेलवे ठप हो गई। जैसे अभी लॉकडाउन के समय रेलवे बंद है, इससे पहले जब रेलवे भारत की बंद हुई थी तो ये 1974 की स्ट्राइक का मामला था। और पूरा देश लगता था कि जैसे ठहर गया हो। Indira Gandhi पर भयानक दबाव था कि वो आखिर करे तो क्या करे। हालांकि उन्होंने उसके बाद भी हार मानी नहीं इस मामले में। उन्होंने धीरे धीरे समझाने का प्रयास किया, जब बात नहीं बनी तो फिर उन्होंने कुछ कठोर कदम उठाए। और इस स्ट्राइक के बारे में सबसे रोचक बातों में से एक बात यह है कि भारत के राष्ट्रपति वीवी गिरी, आपको पता ही है कि उन्नीस सौ उनहत्तर में वीवी गिरी कैसे बने थे राष्ट्रपति, Indira Gandhi के इस आह्वान पे कि अंतरात्मा की आवाज से वोट करो, वो राष्ट्रपति बने थे। पर राष्ट्रपति बनने के बाद उनका और Indira Gandhi का संबंध बहुत अच्छा नहीं था, क्योंकि वो ट्रेड यूनियन की बैकग्राउंड के आदमी थे, बहुत सलाह देते थे, सरकार को बार बार टोकते थे, और Indira Gandhi को ऐसा राष्ट्रपति, एक्टिव प्रेसिडेंट पसंद नहीं था, इसलिए उनके साथ खटपट चलती रहती थी। ये बात खुल के तो नहीं कही गई, लेकिन ये बात दुनिया में सबको पता थी उस समय कि वीवी गिरी यानी भारत का राष्ट्रपति भी इस रेलवे स्ट्राइक के साथ सहानुभूति रखता है। ये बात कोई प्रधानमंत्री कैसे बर्दाश्त करेगा कि उसी के खिलाफ हो रही स्ट्राइक को उसी का राष्ट्रपति समर्थन करता हो या कम से कम भीतर से समर्थन करता हो।
खैर, Indira Gandhi ने कुछ कठोर कदम उठाए, कुछ लोगों को नौकरी से निकाला, कुछ को गिरफ्तार करवाया, कुछ पर दबाव बनाया। आखिरकार 27 मई को स्ट्राइक वापस ले ली गई और यह स्ट्राइक किसी खास परिणाम के बिना समाप्त हो गई। लेकिन यह समझ में आ गया कि इस समय Indira Gandhi की सरकार को गिराने के लिए बहुत बड़े स्तर पर विपक्ष एकीकृत रूप में काम कर रहा है और यह दबाव पूरे देश में महसूस हो रहा था। एक रोचक बात यहां पर है कि ये स्ट्राइक जो खत्म हुई उसके पीछे एक कारण और भी था। 1974 में कुछ और चीजें हैं जिनके बारे में हमें हल्का सा आइडिया होना चाहिए और उनमें से एक चीज बहुत महत्वपूर्ण चीज है, उसको बोलते हैं पोखरण। और पोखरण शब्द सुनते ही आपको ध्यान आ गया होगा कि पोखरण राजस्थान का वो इलाका है जहां पर परमाणु परीक्षण भारत ने किया था, पहली बार भी दूसरी बार भी। आपने सुना होगा कि 1974 में पहली बार पोखरण में परमाणु परीक्षण किया गया था, जो न्यूक्लियर फिजन पर आधारित था, नाभिकीय विखंडन पर आधारित था। मैं उसी की बात कर रहा हूं। उसकी तारीख याद कीजिए, वो बात है 1974 में 18 मई की बात है। 18 मई उस साल जो था वो बुद्ध जयंती थी, बुद्ध पूर्णिमा थी, इसलिए इस ऑपरेशन का नाम था स्माइलिंग बुद्धा, बुद्ध का मुस्कुराना, बुद्ध मुस्कुराए, ये नाम था। 18 मई ध्यान से समझ लीजिए। रेलवे की स्ट्राइक 8 मई से 27 मई तक चली, उसके बीच में आता है 18 मई। ऐसा नहीं कि रेलवे की स्ट्राइक के बीच में अचानक विचार बन गया परमाणु परीक्षण करने का। परमाणु परीक्षण तो एक लंबी तैयारी वाला काम होता है, लेकिन इस परमाणु परीक्षण की बैकग्राउंड को थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो और बेहतर हो जाएगा। और इसके लिए हमें सबसे ज्यादा कृतज्ञ होना चाहिए इस मामले में नेहरू जी के प्रति। 1944 भारत के आज़ाद होने से पहले से ही नेहरू जी इस बात को समझ गए थे कि इस विश्व में जहां अमेरिका है, सोवियत संघ है, जहां बहुत बड़ी-बड़ी शक्तियां परमाणु शक्ति से संपन्न हैं, वहां इंडिपेंडेंट स्टैंड लेने के लिए ज़रूरी है कि हमारे पास परमाणु शक्ति होनी चाहिए, उसके बिना बात नहीं बनेगी। हाँ, हम उससे गलत प्रयोग नहीं करेंगे, ये बात ठीक है। 1944 में ही उन्होंने डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा से ये बात कहनी शुरू कर दी कि हम आज़ाद भारत में ऐसी कोशिश करेंगे। डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा विदेश में काम करने वाले व्यक्ति थे, जब लौट के भारत में आए तो उसके बाद फिर भारत के होके रह गए। एक इंस्टीट्यूट स्थापित हुआ था TIFR, Tata Institute of Fundamental Research, जिसके लिए टाटा खानदान ने, जमशेद जी टाटा ने दिल खोलकर सपोर्ट भी किया था। उसके एक तरह से फाउंडर होमी जहांगीर भाभा हुए, उसके प्रमुख वही हुए। ये संस्था और भारत सरकार का एक परमाणु ऊर्जा विभाग मिलकर काम करते थे कि हमारा परमाणु कार्यक्रम सफल हो।
नेहरू जी की स्पष्ट नीति थी कि हम परमाणु शक्ति का दुरुपयोग नहीं करेंगे, लेकिन अपने पैर पर खड़े होने के लिए हमारे पास परमाणु तकनीक होनी चाहिए। और इसी सिद्धांत पर होमी जहांगीर भाभा काम कर रहे थे। 1960 के आसपास आते आते ऐसा लगने लगा था कि अब भारत चाहे तो दो चार साल में परीक्षण कर सकता है। और नेहरू जी ने कह रखा था कि ठीक है, आप तैयारी करते रहिए, जब वो स्थिति आएगी फिर हम इस पर काम करेंगे। उन्नीस सौ बासठ में आपको पता है कि युद्ध हुआ चीन के साथ। जब चीन से युद्ध हुआ तो नेहरू जी को उम्मीद थी कि सोवियत संघ साथ देगा, किंतु सोवियत संघ ने भारत का साथ नहीं दिया, उसने चीन को ही नैतिक समर्थन दिया। इससे नेहरू जी को यह लगा कि संकट के समय तो कोई काम आता नहीं है, तो क्यों ना हम अपनी शक्ति पर ही ध्यान दें। उन्होंने फिर होमी जहांगीर से कहा कि इस पर तेजी से काम कीजिए, और युद्ध हारने के बाद विशेष रूप से उनका जोर था कि जल्दी ये काम होना चाहिए, किंतु आप जानते हैं कि नेहरू जी की मृत्यु उन्नीस सौ चौंसठ में हो गई और उन्नीस सौ चौंसठ के आसपास हम उस कगार पे थे कि परमाणु परीक्षण कर सकते थे। उन्नीस सौ चौंसठ में ही चीन ने पहला परमाणु परीक्षण किया और वो उन देशों में शामिल हो गया जो परमाणु शक्ति से संपन्न थे घोषित रूप से। ऐसे चार देश पहले थे, पांचवा चीन भी हो गया। अमेरिका था और यूएसएसआर था, इंग्लैंड था, फ्रांस था, पांचवा देश हो गया चीन। और भारत बहुत दिनों से कह रहा था कि परमाणु अप्रसार संधि यानी कि न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी होनी चाहिए। अब एनपीटी की बात हुई तो उसमें एक डिस्क्रिमिनेशन हुआ कि इन पांच देशों को पहले से मान लिया गया कि परमाणु संपन्न है। उन्नीस सौ सड़सठ की डेडलाइन मान ली गई कि उससे पहले जो लोग परीक्षण कर चुके हैं उनको मानेंगे परमाणु शक्ति संपन्न है, बाद के देश अलग तरह से ट्रीट होंगे। इस भेदभाव पर भारत बिफर गया और उसने कहा कि हम इस पर साइन नहीं करेंगे। भारत ने साइन नहीं किया। उन्नीस सौ अड़सठ से आपको पता है कि एनपीटी पर काम शुरू हुआ, भारत ने मना कर दिया तो पाकिस्तान ने मना कर दिया, इसराइल ने मना कर दिया और नॉर्थ कोरिया भी उसको लेके बहुत सहज नहीं हो पाया। चौसठ के बाद शास्त्री जी आए। शास्त्री जी की बहुत ज्यादा रुचि परमाणु परीक्षण में नहीं थी, लेकिन हाँ उनका ये था कि आप काम करते रहिए, बहुत जोर नहीं था इस बात पे कि हम तुरंत उस पर बढ़ें, क्योंकि उनको देश को बहुत बड़े-बड़े संकटों से निकालने की जिम्मेदारी उनके सिर पे आ गई थी। बहुत रोचक और विचित्र और चिंतित करने वाला तथ्य है कि उन्नीस सौ छियासठ में आपको अच्छे से पता है कि ग्यारह जनवरी को शास्त्री जी की मृत्यु हुई ताशकंद में। वो क्यों मरे हमें नहीं पता। कुछ लोग कहते हैं कि स्वाभाविक मौत थी, कुछ कहते हैं कि उसके पीछे कोई साजिश थी। साजिश किसकी थी तो केजीबी की ओर इशारा ज्यादा होता है इस मामले में, पता नहीं क्या बात थी।
उनको अगर उनकी हत्या हुई तो उसकी वजह यह मानते हैं कि लाल बहादुर शास्त्री को कंट्रोल करना आसान नहीं था। वो देशभक्त व्यक्ति इस सेंस में थे कि वो किसी भी मुद्दे पर समझौता नहीं कर सकते थे देश इसके साथ। और इसी साल इसी महीने केवल तेरह दिन बाद 24 जनवरी को एक और व्यक्ति की मृत्यु हुई जिनका नाम था होमी जहांगीर भाभा। इनकी मृत्यु भी स्वाभाविक तरीके से नहीं हुई। ये एक हवाई जहाज की यात्रा पर थे, यूरोप के ऊपर थे उस समय, आल्प्स पर्वत के आसपास से वहां प्लेन क्रैश हो गया। इंडियन एयरलाइंस का प्लेन था। प्लेन का क्रैश होना एक्सीडेंट हो सकता है, प्लेन का क्रैश होना एक्सीडेंट नहीं भी हो सकता है। इस पर भी दोनों मत हैं कि हो सकता है कि भारत के परमाणु कार्यक्रम को खत्म करने के लिए एक साजिश की गई हो, इंटरनेशनल कोई कॉन्स्पिरेसी हो, सीआईए का हाथ हो सकता है। और उसके बाद लगा कि अब हमारा परमाणु कार्यक्रम ठप पड़ जाएगा। Indira Gandhi ने इसके बाद राजा रमन्ना नाम के एक वैज्ञानिक थे, उनके हाथ में सारा कार्यक्रम सौंपा और उनसे कहा कि अब तैयार रहिए, काम करते रहिए, सही समय आने पर हम परीक्षण कर लेंगे। और 1971 में सोवियत संघ से संधि होने के बाद जब ये कॉन्फिडेंस आ गया कि चीन और अमेरिका हमारा कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे, तब इस पर हल्का हल्का काम चल रहा था। वो परीक्षण के लिए तैयार नहीं हो रही थी, लेकिन अंत में 1974 में शायद इसलिए कि इन सारी परिस्थितियों में वो घबरा गई थी। देखिए, युद्ध हो, परमाणु परीक्षण हो, इन सब का एक खास प्रभाव पड़ता है जनता पर और जनता में कॉन्फिडेंस आता है, सरकार को लेकर उनके अंदर विश्वास पैदा होता है। 1971 का युद्ध जीतने के बाद Indira Gandhi की जैसी शानदार छवि बन गई थी, कुछ कुछ वैसी छवि बनने का स्कोप था परमाणु परीक्षण से, और हुआ भी। और 18 मई को जैसे ही परीक्षण संपन्न हुआ, उस परीक्षण के संपन्न होने के बाद पूरे देश भर में एक एक मतलब एक एक पार्टी छोड़ दे, हर पार्टी के नेता ने, हर अखबार के संपादक ने Indira Gandhi के साहस की प्रशंसा की और दुनिया भर में हमारी धाक बनी। कहने वाले कहते हैं कि इसका एक पर्पज उस समय यह भी था कि उस समय जो दबाव था हर तरफ से, गुजरात से, बिहार से, मोरारजी का, जेपी का, फर्नांडिस का, रेलवे स्ट्राइक, इन सब दबावों को कंट्रोल करने का एक उपाय ये किया गया था। 1974 में एक अंतिम घटना और ऐसी है जिस पर हमें थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए क्या मसला हुआ था। आपको पता है कि 1974 में राष्ट्रपति का चुनाव भी होना था, और राष्ट्रपति का चुनाव इसलिए होना था कि उन्नीस सौ उनहत्तर में राष्ट्रपति का चुनाव हुआ था पांच साल के लिए, और अब एक नए राष्ट्रपति की ज्वाइनिंग 24 अगस्त को होने वाली थी।
तो अगस्त महीने में चुनाव होना था, 17 से 20 अगस्त के बीच में। सवाल था कि कौन इलेक्शन लड़ेगा। ये तय था कि कांग्रेस पार्टी यानी कि Indira Gandhi जिसको कहेंगी जीतेगा वही, क्योंकि सारी विधानसभाएं उनके हाथ में थी, लोकसभा उनके हाथ में, राज्यसभा उनके हाथ में। और राष्ट्रपति के चुनाव में वोट कौन डालता है? विधानसभाओं और लोकसभा और राज्यसभा के जो निर्वाचित प्रतिनिधि हैं वो डालते हैं। जिसके पास उन सबका बहुमत है राष्ट्रपति उसका ही बनेगा, कहने की बात नहीं थी। Indira Gandhi को डिसाइड करना था। दो नाम खूब प्रचलित थे उस समय। एक था बाबू जगजीवन राम का, जो दलित जातियों के एक प्रतिनिधि के रूप में भारत की सरकार में अक्सर सक्रिय थे और उनका काफी सम्मान था उस मामले में। और दूसरे थे सरदार स्वर्ण सिंह। ये दोनों नेता Indira Gandhi की कैबिनेट में काम कर चुके थे, अच्छा खासा रसूख रखते थे, प्रतीक भी थे। अगर बाबूजी को राष्ट्रपति बनाते तो एक प्रतीक जाता कि पहली बार एक दलित वर्ग का व्यक्ति भारत का राष्ट्रपति हुआ है। स्वर्ण सिंह जी को बनाते तो ये प्रतीक जाता कि सिख समुदाय का व्यक्ति यानी कि एक माइनॉरिटी कम्युनिटी का व्यक्ति भारत का राष्ट्रपति हुआ है। ये प्रतीक भी थे। पर Indira Gandhi इसके बावजूद इन दोनों को लेकर बहुत सहज नहीं थी, क्योंकि उनको लगता था कि अगर इनमें से कोई राष्ट्रपति बनेगा तो शायद राष्ट्रपति बनने के बाद मेरी बात को उतना आराम से ना माने जितना आराम से भी मानते हैं। उन्हें कैसा आदमी चाहिए था? एक ऐसा आदमी चाहिए था जो सबसे पहली बात बेहद विनम्र हो, दूसरी बात जिसका अपना जनाधार ना हो, क्योंकि जिसका अपना जनाधार होता है उसे कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल काम हो जाता है। ऐसा व्यक्ति जिसका कोई जनाधार ना हो, जो किसी भी रूप में विरोध करने की मतलब कुव्वत ना रखता हो। तीसरा उनके मन में यह था कि अगर संभव हो तो माइनॉरिटी से भी हो। माइनॉरिटी से सरदार स्वर्ण सिंह भी थे, लेकिन एक पॉइंट उस समय चल रहा था कि मुस्लिम समुदाय ने यह कहा कि भाई देखो, एक राष्ट्रपति आपने हमारा बनाया 67 में डॉक्टर जाकिर हुसैन, पर वो तो 69 में डेथ हो गई उनकी, तो, तो कम से कम 5 साल का कार्यकाल तो मिलना चाहिए हमारे किसी प्रतिनिधि को। तो Indira Gandhi को लगा कि यह बात तो ठीक है। हालांकि दुर्भाग्य यह हुआ कि इस बार एक मुस्लिम व्यक्ति राष्ट्रपति बने, उनकी भी मृत्यु 2 साल में हो गई। तो उस समय मजाक चलने लगा था कि जब जब व्यक्ति, कोई मुस्लिम व्यक्ति राष्ट्रपति बनता है वो 2 साल में उसकी मृत्यु हो जाती है। तो जब एपीजे अब्दुल कलाम बनने लगे तो कुछ लोगों ने मजाक किया कि कलाम साहब कुंडली वुंडली देख ली ठीक से, क्योंकि अब तक का रिकॉर्ड बहुत ठीक नहीं है। और उसके बाद 1971 में आपको पता है कि नॉर्थ ईस्ट बहुत टर्मोइल की स्थिति में था। बांग्लादेश से जो आप्रवासियों की समस्या थी, मेघालय, असम उससे प्रभावित थे, थोड़ा सा त्रिपुरा भी प्रभावित था। और Indira Gandhi को लगता था कि नॉर्थ ईस्ट के लोगों को ये ना लगे कि सरकार उन पर ध्यान नहीं देती है, तो उनकी इच्छा थी कि अगर हो सके तो वह व्यक्ति नॉर्थ ईस्ट से हो, तो थोड़ा सा सिंबॉलिक इंपॉर्टेंस होगी कि हाँ नॉर्थ ईस्ट का भी सम्मान हम करते हैं।
ये चारों के चारों कंडीशंस किसी एक ही व्यक्ति में मिल जाए आसान नहीं था, लेकिन अंततः Indira Gandhi को ऐसा एक व्यक्ति मिल गया और उस व्यक्ति का नाम था फखरुद्दीन अली अहमद। कांग्रेसी आदमी थे, वकील थे, इंग्लैंड से कैम्ब्रिज से पढ़े हुए थे, उसके पहले Saint Stephen's College Delhi University से पढ़े हुए थे, इलीट थे जैसा वो चाहती थी, विनम्र थे, जनाधार नहीं था, असम से बिलोंग करते थे और मुस्लिम थे। और इसलिए क्योंकि इन सारी कसौटियों पर फखरुद्दीन अली अहमद फिट बैठते थे, तो Indira Gandhi ने कहा कि हम इन्हीं को कांग्रेस पार्टी का उम्मीदवार बनाएंगे और उम्मीदवार बनने का मतलब वो चुनाव जीतेंगे जीतेंगे। तो अहमद साहब ने इलेक्शन लड़ा, धूमधाम से चुनाव जीत गए। चुनाव जीतने में कोई समस्या उनके सामने आनी थी ही नहीं। लेकिन इस समय खास समस्या उठी। वो समस्या क्या थी, सोच के देखिए। राष्ट्रपति का चुनाव था और आपको ध्यान होगा, थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया कि जो गुजरात की विधानसभा थी वो मोरारजी के दबाव में उसको भंग कर दिया गया था और ये बात 16 मार्च 1974 की है। अगस्त 1974 में राष्ट्रपति का चुनाव होने वाला था। तो गुजरात के लोगों ने खूब विरोध किया, मोरारजी भी विरोध में थे, सब लोगों ने विरोध किया और उन्होंने कहा कि जब गुजरात की विधानसभा ही नहीं है तो इसका मतलब यह हुआ कि राष्ट्रपति का चुनाव यदि इस समय हो गया तो गुजरात का प्रतिनिधित्व तो उस चुनाव में होगा ही नहीं, कम से कम विधानसभा में तो नहीं होगा, लोकसभा में बेशक हो जाए। तो क्या गुजरात के जनता को यह अधिकार नहीं है कि राष्ट्रपति के चुनाव में उसकी भी आवाज सुनी जाए? इसका क्या समाधान होगा? हमारे संविधान में इस प्रश्न का कोई उत्तर नहीं लिखा हुआ था। संविधान में सिर्फ इतना लिखा हुआ है कि राष्ट्रपति की पदावधि पांच साल की होगी और पांच साल पूरे होने से पहले अगला इलेक्शन हो जाएगा, ये लिखा हुआ है। फिर राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए चुनाव के लिए एक एक्ट है, उस एक्ट में भी ऐसा कोई प्रावधान साफ नहीं था। अब सरकार कंफ्यूज हो गई कि इसमें क्या करें। तो अगर आपने संविधान पढ़ा है तो हमारे संविधान में एक आर्टिकल है जिसको बोलते हैं आर्टिकल 143। सुप्रीम कोर्ट की एक शक्ति है, उसको बोलते हैं सलाहकारी शक्ति या सलाहकारी अधिकारिता, यानी कि एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन। इसका मतलब ये शक्ति हर देश में नहीं होती है, अमेरिका में नहीं है, भारत में ये शक्ति है। भारत का राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट से सलाह मांग सकता है, मतलब सुप्रीम कोर्ट के पास ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन होती है, अपीलेट होती है, वो सब तो होती ही है। एक खास जुरिस्डिक्शन होती है जिसको बोलते हैं एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन, जिसका मतलब है कि यदि देश का राष्ट्रपति, राष्ट्रपति का मतलब सरकार, किसी तथ्यात्मक कानूनी मुद्दे पर फंस जाए तो वो राष्ट्रपति अपना पत्र लिखकर सुप्रीम कोर्ट से सलाह मांग सकता है। और ऐसे मामले में 143(1 में जो भाषा है उसका मतलब यह है कि सुप्रीम कोर्ट चाहे तो सलाह दे सकता है, चाहे तो मना भी कर सकता है, और सरकार चाहे तो सुप्रीम कोर्ट की सलाह मान सकती है, चाहे तो नहीं मान सकती है। हालांकि जो राय सुप्रीम कोर्ट की ओर से आती है आमतौर पर उसको मान लिया जाता है, उसको खारिज करने का कोई खास मतलब बनता नहीं है। तो इंदिरा जी को लगा कि अब सही समय इस चीज़ का है कि हम क्यों ना सुप्रीम कोर्ट की मदद लें। और ऐसे मामले क्योंकि संवैधानिक महत्व के होते हैं, इसलिए कम से कम 5 जजेस की पीठ बैठकर इन प्रश्नों पर विचार करती है, ये इसमें निहित है। तो 143 के तहत राष्ट्रपति ने सुप्रीम कोर्ट से सलाह मांगी कि गुजरात विधानसभा की अनुपस्थिति में क्या हम राष्ट्रपति का चुनाव कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। 143 के तहत आज तक करीब 15 मामले गए हैं और एक से बढ़कर एक रोचक मामले हैं। ये छठा मामला था जिस मामले का जिक्र मैं कर रहा हूं। छठा मामला 1974 में हुआ। जो दूसरा मामला था बहुत रोचक था, केरल एजुकेशन बिल, जिस मुद्दे पर केरल की सरकार गिर गई थी, जिसका जिक्र अभी थोड़ी देर के बाद आपके सामने आने वाला है। तीसरा मामला बेरूबाड़ी का था, जिसने हिला दिया था पूरे संविधान को कि क्या भारत की सरकार हमारे संविधान के तहत भारत की जमीन का कोई हिस्सा किसी और देश को दे सकती है, अगर दे सकती है तो कैसे दे सकती है। ये प्रश्न नेहरू जी ने सुप्रीम कोर्ट से पूछा था। जो पांचवा रेफरेंस था वो केशव सिंह के मामले में था, जिसमें सांसदों और विधायकों के विशेषाधिकारों पर प्रश्न उठे थे, बहुत गंभीर प्रश्न उठे थे, वो मामला था। छठा रेफरेंस 1974 में आया, 1965 के बाद 9 साल बाद आया, और सुप्रीम कोर्ट से पूछा गया कि गुजरात विधानसभा के न होते हुए राष्ट्रपति का चुनाव करवाना क्या गुजरात की जनता के साथ अन्याय होगा या ये करवाया जाना चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट की 5 जजेस की बेंच बैठी, उसने विचार विमर्श किया और अंत में सलाह यही दी कि सुप्रीम जो संविधान में लिखा है और उस एक्ट में लिखा है, उन दोनों को पढ़कर जो सार निकलता है वो यही है कि चुनाव होना चाहिए, चुनाव रोके जाने के लिए ये कारण पर्याप्त कारण नहीं माना जाएगा। तो इसके बाद फिर वो विरोध खत्म हुआ, चुनाव हुआ और इस प्रकार से एक बात स्थापित हो गई जिसको बाद में उनतालीस संविधान संशोधन में Indira Gandhi जी ने संविधान में लिखवा भी दिया कि यदि, मतलब आर्टिकल 71 में लिखवा दिया कि यदि किसी राष्ट्रपति के चुनाव के समय किसी राज्य की विधानसभा भंग है या कोई वैकेंसीज खाली पड़ी हैं, इस आधार पर राष्ट्रपति के चुनाव को नहीं रोका जाएगा, ये बात उसमें लिखवा दी थी। 1974 में ये सब हुआ। एक घटना और हुई जिसका जिक्र आज हम करेंगे नहीं क्योंकि उतना समय नहीं है। 1974 में Indira Gandhi ने देश को एक तोहफा और दिया और वो तोहफा सिक्किम के रूप में था।
ध्यान रखना है कि जो नॉर्थ ईस्ट है, उत्तर पूर्व है, उत्तर पूर्व में शुरू से ही जितने भी राज्य थे उनमें सिक्किम भारत का हिस्सा नहीं था। मणिपुर, त्रिपुरा आपको पता है, मैं बताया था कि वो यूटीज थे, बाकी असम था, एक नेफा था, वो सब आपको पता है। सिक्किम ना असम में था ना यूटी था मणिपुर त्रिपुरा की तरह, सिक्किम भारत से अलग था। सिक्किम ने उन्नीस सौ सैंतालीस में इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन वाली संधि तो भारत से साइन कर दी थी, जिसका मतलब था कि डिफेंस के मामले में, इंटरनेशनल रिलेशंस के मामले में और कम्युनिकेशन के मामले में भारत सरकार चीजों को तय करेगी। लेकिन उन्नीस सौ उनचास में जो मर्जर की संधि हुई थी बाकी राज्यों के साथ, वो सिक्किम के साथ नहीं हुई थी। सिक्किम तैयार नहीं था उस समय, सिक्किम का शासक तैयार नहीं था, चोग्याल उसको बोलते हैं, वो तैयार नहीं था। तो अंत में ये हुआ कि सिक्किम एक स्वतंत्र देश है, किंतु सिक्किम भारत द्वारा संरक्षित राज्य है, डिफेंस भारत के पास है, कम्युनिकेशन भारत के पास है, अंतर्राष्ट्रीय संबंध भारत के पास है, लेकिन सिक्किम स्वतंत्र देश भी है, प्रोटेक्टरेट था भारत का, संरक्षित राज्य था। उन्नीस सौ चौहत्तर और उन्नीस सौ पचहत्तर में Indira Gandhi ने दो ऐसे काम किए। उन्नीस सौ चौहत्तर में पैंतीसवां संविधान संशोधन, उन्नीस सौ पचहत्तर में छत्तीसवां संविधान संशोधन। और इन दोनों संविधान संशोधनों की मदद से सिक्किम भारत का बाईसवां राज्य बन गया। और ये आसान नहीं था, चीन का बहुत विरोध था इसमें। चीन लंबे समय तक ये मानने को बाद में भी तैयार नहीं हुआ कि सिक्किम भारत का हिस्सा है, किंतु Indira Gandhi ने अपने सूझबूझ से, इसमें सिक्किम की जनता की सूझबूझ भी शामिल है, उसका भी महत्व है, लेकिन Indira Gandhi ने अपनी सूझबूझ से सिक्किम की जनता की भावनाओं का प्रयोग करते हुए सिक्किम को भारत में मिला लिया। और ये बात इतनी सफाई से की कि पूरे अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में एक भी देश सैद्धांतिक स्तर पर विरोध नहीं कर पाया। व्यावहारिक तौर पर लोगों ने जरूर कहा, लेकिन सैद्धांतिक स्तर पर विरोध करने का मौका तक नहीं दिया। पर यह मुद्दा अपने आप में एक बड़ा मुद्दा है, इसकी हम बात बाद में करेंगे। लेकिन हाँ, सिक्किम के मामले से थोड़ा सा Indira Gandhi की लोकप्रियता बढ़ी, किंतु बहुत फर्क नहीं पड़ा। ऐसा फर्क नहीं पड़ा कि उससे उनकी चिंताएं समाप्त हो जाती, तो वो चिंताएं बनी ही रही। अब उन्नीस सौ पचहत्तर आ गया है, ये वही साल है जब आपातकाल लगा। और उन्नीस सौ पचहत्तर की स्थितियों को अगर देखें, उन्नीस सौ पचहत्तर में एक तरफ बिहार में तनाव की स्थितियां थी, एक तरफ गुजरात में तनाव चल ही रहा था, तीसरी तरफ दिल्ली में एक आंदोलन की तैयारियां बड़े पैमाने पर शुरू हो चुकी थी। नवंबर में जेपी और Indira Gandhi की मीटिंग हुई थी, बेनतीजा निकली थी, कोई फैसला नहीं हो पाया था। और जेपी मूड बना चुके थे कि आंदोलन तो करना है और ऐसा आंदोलन करना है कि इस बार सरकार को उखाड़ के ही मानेंगे।
उनको सत्ता में आने से मतलब था नहीं। मोरारजी को इस बात से मतलब था कि सत्ता में जब सरकार उखड़ेगी तो सरकार बनेगी भी तो सही, तो जो सरकार बनेगी उसका मुखिया कौन होगा। तो उनके मन में ये मंसूबा था कि मैं प्रधानमंत्री बने जाऊं। उनकी उम्र भी इस समय तक 79 इयर्स की हो चुकी थी और इस उम्र में किसी को भी ऐसा लग सकता है कि जितना जल्दी हो जाए उतना बेहतर है, वरना वक्त का क्या भरोसा, कितना समय हमारे पास है। तो इस साल जेपी ने तय किया था, जेपी भी एक लंबे अनुभवी व्यक्ति थे, आंदोलन का अनुभव उनको बहुत ज़्यादा था, उनको पता था कि आंदोलन भी जनता की सहूलियत से होना चाहिए। अगर कोई जून की गर्मियों में आंदोलन शुरू करेगा तो आंदोलन पिटना तय है, क्योंकि उस समय आंदोलन करने वाले छांव देखने के लिए साइड में खड़े हो जाएंगे, सड़क पे आएंगे ही नहीं। मानसून में आंदोलन नहीं चलते हैं, बहुत तेज बरसात आती है लोग भाग जाते हैं। कड़ाके की सर्दियों में आंदोलन नहीं चलते हैं, क्योंकि उस समय लोग ठंड से बचेंगे या आंदोलन करेंगे। इन समयों पे आंदोलन तभी होता है जब कोई तात्कालिक वजह हो, कोई दूसरा रास्ता ही ना हो। लेकिन जब आंदोलनकर्मी के पास ये स्कोप होता है कि वो टाइम तय कर सके अपने हिसाब से, वो ऐसा टाइम कभी तय नहीं करता है। इसलिए आप देखेंगे कि अधिकांश ऐसे आंदोलन जिसमें टाइम खुद तय करना होता है वो होंगे सितंबर अक्टूबर के आसपास या फरवरी मार्च के आसपास। और जेपी ने तय किया था कि 1975 की वसंत ऋतु में, यानी कि फरवरी और मार्च के महीने में, हम Indira Gandhi के विरुद्ध तीव्र आंदोलन करेंगे और सत्ता से उनको उखाड़ के ही मानेंगे। ठीक इसी पॉइंट पर उन्होंने 6 मार्च को दिल्ली में एक बड़ी सभा की और वो सभा बड़ी धूमधाम से संपन्न हुई, बहुत बढ़िया तरीके से हुई। कहते हैं कि 7.5 लाख लोगों ने पार्टिसिपेट किया उस सभा में और खूब नारे लग रहे थे, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। दिनकर बिहार के ये कवि थे, उनकी कविता थी। खूब उस, उस आंदोलन में उस दिन उसका पाठ हुआ। जैसे Indira Gandhi को 7.5 लाख लोग कह रहे हो कि तुम सिंहासन खाली करो, जनता आ रही है। बाद में जनता पार्टी आई 77 में, अलग बात है, लेकिन नारा था कि जनता आ रही है। इस सभा ने Indira Gandhi और सरकार पर ठीक ठाक दबाव बना दिया। दूसरा, बिहार में तो वही आंदोलन चल ही रहा था। इधर गुजरात में अगर आपको ध्यान हो 1974 में विधानसभा भंग हो गई थी, किंतु उसके बाद केंद्र सरकार नए चुनाव की घोषणा कर ही नहीं रही थी। चुनाव आयोग का भी उस समय तर्क ये था कि अभी इलेक्शन के लायक माहौल नहीं है, क्या कर सकते हैं, जब इलेक्शन के लिए माहौल ही ठीक नहीं है तो 6 महीने का नियम कैसे मानेंगे, नियम से बड़ा है इलेक्शन का माहौल होना चाहिए।
अब मोरारजी ने तय किया 6 मार्च के एक महीने बाद 6 अप्रैल को ये फिर से गुजरात जाके अनशन पे बैठ गए। और अनशन इस बार इसलिए था कि किसी भी हालत में गुजरात में इलेक्शन करवाना है। सरकार समझ गई थी कि इस समय पंगा मोल लेना ठीक नहीं है। सरकार ने तुरंत इनकी बात मान ली और तय हुआ कि 10 जून 1975 को गुजरात विधानसभा के चुनाव होंगे। इस समय तक माहौल ये बन चुका है। माहौल बहुत टेंस था और इस बहुत टेंस माहौल में अंत में जून महीने में वो स्थितियां बननी शुरू हुई जिन स्थितियों ने उस परिस्थिति को पैदा किया जिस परिस्थिति में Emergency लगाई गई। और वो परिस्थिति शुरू होती है 12 जून के दिन। 12 जून का दिन आंदोलन के इतिहास में खास दिन है, या यूं कहें कि भारत के इतिहास में खास दिन है। इस दिन क्या हुआ? इस दिन तीन चीजें हुई। 12 जून को Indira Gandhi को तीन झटके लगे। यदि कोई Indira Gandhi का इतिहास पढ़े, उन्हीं से पूछता कि अगर आपको पूरे जीवन में से एक दिन हटाना हो जो सबसे खराब दिन है, तो वो चुनती 12 जून 1975। उस दिन सबसे पहले सुबह सुबह उनको एक समाचार मिला कि उनके एक सहयोगी डीपी धर की मृत्यु हो गई। उनका एक ऑपरेशन हुआ, ऑपरेशन ठीक से नहीं हुआ, उसमें उनकी जान चली गई। डीपी धर कौन थे? देखिए, लाल बहादुर शास्त्री से पहले तो सब कुछ जवाहरलाल नेहरू ही थे। जब शास्त्री जी आए तो सिंडिकेट को लगा कि हम प्रधानमंत्री को कंट्रोल कर लें किसी तरह से। शास्त्री जी कुछ दिनों में समझ गए कि ये जो कामराज हैं, निजलिंगप्पा हैं, ये सब मुझे इतना कंट्रोल करेंगे कि काम करने देंगे नहीं। तो उन्होंने क्या किया कि एक सचिवालय बनाया, उसका नाम रखा PMO, prime minister's office. PMO पहली बार बनाया शास्त्री जी ने, और पीएमओ में चुन चुन के अपने पसंद के ऑफिसर रखे, उन ऑफिसर्स के सलाह लेकर अपना काम करने लगे और सिंडिकेट को ज़्यादा से ज़्यादा मामलों में थोड़ा सा दूर करने लगे। जब Indira Gandhi आई छियासठ में, सिंडिकेट तब भी यही चाह रहा था कि कंट्रोल कर लें, तो Indira Gandhi भी पीएमओ में ज़्यादा इंटरेस्टेड रहती थी। और धीरे धीरे उन्होंने अपने आसपास पांच ऐसे व्यक्तियों का एक समूह बनाया। अब ये संयोग था या इसके पीछे कोई सोच थी कहना मुश्किल है, किंतु ये पांचों व्यक्ति कश्मीर के पंडित लोग थे और इन पांचों के समूह को बैकग्राउंड में लोग बोलते थे कश्मीरी माफिया। ये बहुत योग्य लोग थे, लेकिन एक हंसी मजाक के शब्दों में ऐसा नाम बोलते थे। इनमें जो व्यक्ति सबसे प्रसिद्ध था उसका नाम था पीएन हक्सर। और पीएन हक्सर एक आईएफएस ऑफिसर थे, भारत के पहले प्रिंसिपल सेक्रेटरी, पहले वो पीएमओ के सेक्रेटरी रहे और उसके बाद एक विशेष पद उनके लिए बनाया गया प्रिंसिपल सेक्रेटरी, यानी भारत का सबसे ऊंचा पद जो प्रधानमंत्री के एकदम निकटस्थ पद होगा। पीएन हक्सर बाद में रिटायर हुए। दूसरे व्यक्ति इसमें थे पीएन धर। पीएन धर एक इकोनॉमिस्ट थे और पीएन हक्सर के रिटायर होने के बाद वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हुए। पहले वो दिल्ली विश्वविद्यालय में प्रोफेसर भी थे इकोनॉमिक्स के और वो भी Indira Gandhi के बहुत नज़दीकी समूह में थे। तीसरे व्यक्ति थे डीपी धर, जिनकी मृत्यु का मैंने जिक्र किया। डीपी धर एक पॉलिटिशियन थे, मंत्री भी रहे थे और यूएसएसआर में भारत के राजदूत भी रहे थे, तो इनका कूटनीतिज्ञ और राजनीतिज्ञ दोनों अनुभवों से सरोकार था। चौथे व्यक्ति थे टी एन कौल, और टी एन कौल एक आईएफएस ऑफिसर थे जो भारत के दो बार फॉरेन सेक्रेटरी रहे, लगातार दो बार फॉरेन सेक्रेटरी रहे और कई देशों में राजदूत रहे, यूके में रहे, यूएसएसआर में रहे राजदूत। बहुत विश्वसनीय थे Indira Gandhi के लिए। और जो पांचवें व्यक्ति थे वो भारत के आज तक के सबसे बड़े जासूस माने जाते हैं, जिनका नाम था आर एन काओ, के ए ओ कहीं कहीं मिलता है, आर एन काओ। काओ साहब जासूस थे और इन्होंने ही 1968 में research and analysis wing, raw जिसको बोलते हैं, उसकी स्थापना की। पीएमओ में सेक्रेटरी रिसर्च जिसको बोलते हैं समय, रॉ का जो मुखिया होता है वो व्यक्ति, ये वही थे। और 1968 से 1977 तक लगातार 9 साल तक रॉ के चीफ रहे, रॉ को स्थापित किया और ये Indira Gandhi के सबसे विश्वसनीय सलाहकार हुआ करते थे उस समय। इन पांच व्यक्तियों के भरोसे ही Indira Gandhi का शासन चलता था, ऐसा माना जाता था। और डीपी धर इनमें से एक बड़े महत्वपूर्ण व्यक्ति थे। उनकी मृत्यु 12 जून को सुबह सुबह खबर मिली, मृत्यु शायद रात को हो गई थी, सुबह सुबह खबर मिली और Indira Gandhi तुरंत हॉस्पिटल गई पता करने के लिए और बहुत दुखी मन से, खिन्न मन से लौटी कि आज सुबह सुबह खराब खबर सुनने को मिल गई है। दोपहर होते होते 12 जून को गुजरात विधानसभा चुनाव के परिणाम आने लगे। आपको ध्यान होगा कि जब 6 अप्रैल को मोरारजी अनशन पे बैठे तो तय हुआ था कि 10 जून को इलेक्शंस होंगे। 10 जून को इलेक्शंस हुए और उसके 2 दिन बाद 12 जून को रिजल्ट्स आने शुरू हुए। और इन रिजल्ट्स में कांग्रेस को मिली केवल 75 सीटें 167 में से, जबकि जो उनका विपक्षी गठबंधन था उसको मिली 87 सीटें या 88 सीटें, 88 सीटें। और क्योंकि 88 सीटें स्पष्ट बहुमत था, इसका मतलब यह हुआ कि सरकार कांग्रेस के हाथ से निकल गई गुजरात की। तो गुजरात के आंदोलन से Indira Gandhi को पूरी हार इस दिन यहाँ के नसीब हुई।
सबसे बड़ा झटका लगना बाकी था अभी, वो झटका दोपहर के बाद लगा। और वो झटका जिस शहर से लगा उस शहर का नाम है इलाहाबाद, जहां Indira Gandhi का बचपन गुजरा था, उस शहर से लगा। वो झटका क्या था उसके लिए थोड़ा सा हमें विस्तार में जाना पड़ेगा, ये समझना पड़ेगा कि उसके पीछे की बैकग्राउंड क्या थी। आपको पता है कि 1971 के इलेक्शन में जब Indira Gandhi जीती थी तो न केवल पार्टी जीती थी, वो खुद भी जीती थी, और जिस सीट से वो आई थी उस सीट का नाम था रायबरेली। इलाहाबाद के पड़ोस का जिला है। रायबरेली में जब वो जीती Indira Gandhi तो उनके सामने जो खड़े थे इलेक्शन में वो थे राजनारायण, एक सोशलिस्ट नेता थे, समाजवादी नेता थे। और उस इलेक्शन में एक लाख वोटों से Indira Gandhi ने उनको हराया था। मतलब एक दो वोट का मामला नहीं था, एक लाख वोट से हराया था। तो ऐसा अक्सर होता है कि जब कोई इलेक्शन हार जाता है तो वो एक केस कर देता है कि मैं जो इलेक्शन हारा हूँ या मुझे जो हराया गया है उसमें गलत साधनों का प्रयोग किया गया है या गलत उपाय इस्तेमाल किए गए हैं। इस तरह के केसेस हुआ करते हैं, उनको इलेक्शन पिटिशंस कहते हैं। तो कानून में व्यवस्था ये है कि ऐसी इलेक्शन पिटिशन आमतौर पे एमएलए और एमपी के खिलाफ जब होती है, इलेक्शन के खिलाफ, तो ऐसी इलेक्शन पिटिशन करने का प्रावधान हाई कोर्ट में होता है। तो राजनारायण साहब ने इलाहाबाद हाई कोर्ट में ये पिटिशन डाल दी कि Indira Gandhi का इलेक्शन गलत है क्योंकि उन्होंने गलत साधनों का प्रयोग किया है। ये जो पिटिशन डाली इसमें चौदह आरोप लगाए गए और ये आरोप कैसे लगते हैं? आपने एक एक्ट का नाम सुना होगा, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट। इसको हिंदी में बोलते हैं जन प्रतिनिधित्व अधिनियम या लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम, दोनों नाम चलते हैं। ये एक्ट भी एक नहीं है, दो एक्ट हैं, एक है 1950 का, एक है उन्नीस सौ इक्यावन का। तो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1950 और रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951। जो 1950 का एक्ट है उसका संबंध है उन बेसिक बातों से, जैसे लोकसभा की सीटों का डिलिमिटेशन कैसे होगा, विधानसभा की सीटों का डिलिमिटेशन कैसे होगा, इस तरह की बातें कि कौन से राज्य में कितनी सीटें विधानसभा में होंगी, उनका क्षेत्रफल क्या क्या होगा, ये सब जो चीज़ें होती हैं इसको 1950 के एक्ट में रखते हैं। और 1950 के एक्ट में ये भी रखते हैं कि जो वोट देने वाले हैं, मतदाता हैं, उनकी एलिजिबिलिटी क्या होगी। जबकि उन्नीस सौ इक्यावन का जो एक्ट है वो इलेक्शन के प्रोसेस के बारे में है, और इलेक्शन के प्रोसेस के बारे में ये भी है कि जो उम्मीदवार हैं, कैंडिडेट्स हैं, किन आधारों पर उनके चुनाव को डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है, किन आधारों पर, मतलब वो चुनाव के प्रचार वगैरह में क्या-क्या काम कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते हैं, कौन सी चीज़ उनके खर्च में शामिल हो जाएगी, कौन सी शामिल नहीं होगी, इस तरह की जो सारी चीज़ें हैं वो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 में है।
इस 1951 के एक्ट की दो धाराएँ बड़ी महत्वपूर्ण हैं जो इस केस में कोट की गई थी। उनमें से एक है सेक्शन 123, उसका क्लॉज नंबर 7, और एक है सेक्शन 8A। ये दो क्लॉजेज हैं, मैं इनका जिक्र करूंगा क्योंकि Indira Gandhi के साथ जो हुआ 12 जून को, वो इन दो सेक्शंस के बेस पर हुआ। क्या हुआ? 14 आरोप उनके ऊपर थे, लंबी सुनवाई चली। इस सुनवाई के बीच में जज साहब ने, जज का नाम था जगमोहन लाल सिन्हा, वो लंबे समय तक बरेली में वकील रहे, करीब 14 साल तक। उसके बाद फिर उनको एडीजे के पद पर प्रमोट किया गया, जिला न्यायाधीश बने। जब काम अच्छा था तो उनको हाई कोर्ट में प्रमोट किया गया, तो इस समय वो इलाहाबाद हाई कोर्ट में थे और एक अच्छी छवि वाले जज थे, कठोर जज थे। सिन्हा साहब की अदालत में केस लंबा चला और उनको बीच में लगा कि इस मामले में दूसरे पक्ष की हाजिरी भी जरूरी है, तो Indira Gandhi को उन्होंने अदालत में बुलवाया। ये आज़ाद भारत के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ था कि प्रधानमंत्री खुद किसी अदालत में जाके अपनी सफाई दे या अपना पक्ष रखे। ये मार्च की बात है, 18 मार्च के आसपास की Indira Gandhi इलाहाबाद गई, राजीव गांधी के साथ, सोनिया गांधी के साथ गई और करीब 5 घंटे अदालत में खड़े रह के उन्होंने उन सारे प्रश्नों का जवाब दिया जो उनसे विपक्षी ने और जज साहब ने पूछे। अब उस केस का जजमेंट आने वाला था। 14 आरोप थे और 12 जून के जजमेंट में पहली बात ये कही कि इनमें से 12 आरोप तो ऐसे हैं जो साबित नहीं होते हैं, इसलिए उन पर कोई कार्रवाई नहीं होगी। 2 आरोप सही माने गए। तो जो 2 आरोप सही माने गए वो 2 आरोप क्या क्या थे? उनमें से एक आरोप ये था कि Indira Gandhi के जो चुनाव प्रभारी थे, उनके जो चुनाव एजेंट थे, उनका नाम था यशपाल कपूर। यशपाल कपूर सरकारी सेवा के आदमी थे। उन्होंने सरकारी सेवा से त्यागपत्र दिया, इनके चुनाव एजेंट बने और काम किया। पर हुआ यह कि उन्होंने इनका काम संभाल लिया था 7 जनवरी 1971 को, जबकि इस्तीफा दिया 13 जनवरी 71 को। यानी कि 6 दिन ऐसे थे जब वो सरकारी नौकरी में होते हुए Indira Gandhi की मदद कर रहे थे, और इसका मतलब है कि ये एक गलत काम किया। दूसरा आरोप यह था कि जब Indira Gandhi एक रैली देने के लिए आई थी इलाहाबाद में, तो उस रैली पे जो मंच बना, ऊंचा मंच बना था, वो मंच बनाने में कुछ सरकारी कर्मचारियों ने सहायता की थी। मंच बनाने में, लाउडस्पीकर लगाने में, उस समय सरकारी कर्मचारियों ने सहायता की थी। और इसका मतलब ये हुआ कि Indira Gandhi ने अपना चुनाव जीतने में सरकारी कर्मचारियों का फायदा उठाया। और हमारा जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 है, उसका सेक्शन 123(7 123 बताता है कि कौन-कौन से कृत्यों की वजह से चुनाव खारिज हो सकता है और किसी उम्मीदवार को इलेक्शन लड़ने से वंचित किया जा सकता है। इसका जो सातवीं क्लॉज है वो बताती है कि यदि इलेक्शन में सरकारी कर्मचारियों का फायदा उठाया जाए तो इलेक्शन गलत माना जाएगा। और 123(7 के तहत जज साहब ने माना कि Indira Gandhi जी का चुनाव गलत है, खराब चुनाव है। फिर जब इसे पनिशमेंट दी जाती है तो पनिशमेंट दी जाती है सेक्शन आठ ए के तहत, और आठ ए में प्रावधान है कि यदि कोई कन्विक्ट हो जाता है तो उसको जो सज़ा मिलेगी वो सज़ा प्लस छः साल की अवधि तक के लिए चुनाव लड़ने से रोक दिया जाता है। तो छः साल का प्रावधान है, लेकिन यदि मान लीजिए किसी कृत्य के लिए सज़ा हो दो साल की तो दो साल प्लस छः साल हो जाएगा, सज़ा ना हो तो छः साल रहेगा, ये प्रावधान है। तो जगमोहन लाल सिन्हा जी ने फैसला सुनाया। उनका फैसला ये था कि चौदह में से बारह आरोप तो साबित नहीं हो रहे, किंतु ये दो आरोप साबित हो रहे हैं। इन दो आरोपों के साबित होने की वजह से, और ये आरोप साबित किसमें हो रहे हैं? रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 की धारा 123(7 के तहत साबित हो रहे हैं। और जब ये साबित हो ही गए हैं तो इसके वजह से दंड देना होगा, और दंड ये है, नंबर एक, नंबर एक दंड ये है कि जो चुनाव था उस चुनाव को रद्द किया जाता है, यानी Indira Gandhi इलाहाबाद सीट से उन्नीस सौ इकहत्तर का इलेक्शन जीती ही नहीं थी, ये घोषित किया जाता है। और दूसरा, क्योंकि उन्होंने चुनाव में गलत साधनों का प्रयोग किया, इसलिए निर्णय की तारीख से छः वर्ष के लिए, यानी बारह जून उन्नीस सौ पचहत्तर के जजमेंट की डेट से छः साल यानी कि बारह जून उन्नीस सौ इक्यासी तक के लिए उन्हें कोई भी चुनाव लड़ने से डिबार किया जाता है, यानी वंचित किया जाता है। आप समझ सकते हैं कि ये सुनते ही पूरे अदालत में सन्नाटा छा गया होगा। प्रधानमंत्री जिस चुनाव से जीत के आई हैं वो चुनाव रद्द हो गया। यहाँ तक तो फिर भी ठीक है, चलिए कोई बात नहीं, वो दूसरा चुनाव लड़ लेंगे। अगले छह साल के लिए कोई भी चुनाव लड़ने से लिए उनको वंचित कर दिया गया, खारिज कर दिया गया। इसका व्यावहारिक मतलब ये था कि उनकी सत्ता, उनकी कुर्सी हाथ से निकल गई। साथ में नंबर तीन पे ये कहा कि 20 दिनों का समय दिया जाता है। इस 20 दिन में एक तो इनकी पार्टी अपने वैकल्पिक प्रावधान कर ले, किसको पीएम बनाना है सोच ले, और दूसरा सुप्रीम कोर्ट अगर जाना चाहें तो अपील करने का अधिकार तो है ही, सुप्रीम कोर्ट में जाके अपील कर सकती हैं। मेरी तरफ से, हाई कोर्ट की तरफ से फैसला ये है। 12 जून के इस फैसले ने भारत की पूरी राजनीति में एक तूफान पैदा कर दिया, और ये ऐसा तूफान था कि अब इसका थमना मुश्किल था। मोरारजी को, जेपी को, चरण सिंह जी को, अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी, सभी नेताओं को लगा कि इस समय इस सरकार के गिरने का उपयुक्त समय है, और सबने मिलकर योजना बनाई कि अब हम अगला स्टेप क्या लें।
इधर संजय गांधी, बंसीलाल, सिद्धार्थ शंकर रे, ये सब कांग्रेस के, Indira Gandhi के जो छोटा सा गुट था उसके लोग थे। Indira Gandhi पसोपेश में थी कि क्या इस्तीफा दे दूं या ना दूं, क्या करूं। नानी पालखीवाला इस केस में Indira Gandhi की तरफ से केस लड़ रहे थे और शांति भूषण विपक्ष से राजनारायण की तरफ से लड़ रहे थे। जिस दिन Emergency लगा दी Indira Gandhi ने, नानी पालखीवाला अगले दिन से उनके खिलाफ खड़े हो गए और इस्तीफा दे दिया। मतलब उनसे कहा कि मैं आपका केस नहीं लड़ पाऊंगा। और Indira Gandhi पसोपेश में थी, कह रहे तो क्या करें। ऐसा उनकी जीवनी कैथरीन फ्रैंक ने लिखा है। उनकी जीवनी में सबसे प्रामाणिक जीवनी उनकी कैथरीन फ्रैंक ने लिखी है, बहुत मोटा सा डॉक्यूमेंट है। उसमें लिखा है कि उन्होंने उस दिन ये मन बना लिया कि इस्तीफा दे देना चाहिए, लेकिन उनके सलाहकारों ने समझाया कि इस्तीफा नहीं देना चाहिए। धीरे धीरे उनका भी मन बनने लगा। 20 जून को एक बड़ी रैली हुई बोट क्लब पे, जिसमें Indira Gandhi थी, साथ में संजय गांधी, राजीव गांधी, सोनिया गांधी मंच पे उनके साथ थे। कहते हैं कि 10 लाख लोग इस रैली में आए और उनके सामने Indira Gandhi ने बहुत इमोशनल तरीके से अपील की, समझाया कि देश खतरे में है, देश बुरे हाथों में जा सकता है, और जनता ने हुंकार के साथ उनका समर्थन किया। ये तो एक तरफ की जनता थी। सारी ट्रेन फ्री कर दी गई थी, सारी बसें फ्री कर दी गई थी। हरियाणा के मुख्यमंत्री बंसीलाल प्रमुख जिम्मेदारी निभा रहे थे और लोग भर भर के आए थे। कहते हैं कि उनको पैसा भी दिया गया आने के लिए, जो कि प्रधानमंत्री के लिए बहुत बड़ी बात नहीं है, उसके पास इतने संसाधन होते हैं, विशेष रूप से तब जबकि सारे मुख्यमंत्री भी उसकी पार्टी के हों, तो बहुत मुश्किल काम नहीं इतनी भीड़ जुटाना। इसके जवाब में 22 जून को विपक्ष ने रैली की दिल्ली में ही। इसको संबोधित करना था जेपी को, जो पटना से आने वाले थे, लेकिन उस दिन बरसात हुई बहुत ज़्यादा, काफ़ी बरसात हुई, तो जेपी का विमान पटना से उड़ ही नहीं पाया। अब क्यों नहीं उड़ा समझ सकता है, कोई भी समझ सकता है, लेकिन सरकार ने इंडियन एयरलाइंस से घोषणा कर दी कि तकनीकी खामियों और मौसम को देखते हुए विमान का उड़ना सुरक्षित नहीं है, तो जेपी पटना से दिल्ली आ ही नहीं पाए। तो कोई बात नहीं, मोरारजी ने संबोधित किया और खूब बरसात के बावजूद इस रैली में भी लाखों की संख्या में लोग आए हुए थे। और मोरारजी ने कहा कि एकदम छोड़ेंगे नहीं हम लोग, पीछे नहीं हटेंगे। फिर जेपी भी दिल्ली पहुंच ही गए बाद में।
23 जून को सुप्रीम कोर्ट में अपील की सुनवाई हुई। कौन सी अपील? जो इलाहाबाद हाई कोर्ट का फैसला था Indira Gandhi को आ, उनके चुनाव को रद्द करने वाला फैसला, उसके विरुद्ध जो अपील Indira Gandhi ने की थी वो। ये जो अपील थी, इस अपील में डिमांड की गई थी उस फैसले पर, इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले पर अनकंडीशनल या एब्सोल्यूट स्टे बोलते हैं। एब्सोल्यूट स्टे का मतलब है कि वो फैसला पूरी तरह से अभी रोका जाता है, जब तक सुप्रीम कोर्ट फाइनल फैसला नहीं कर देगा तब तक के लिए उस पर कोई एक्शन नहीं होगा। जब सुप्रीम कोर्ट फाइनल फैसला करेगा तब जो भी निर्णय होगा उस निर्णय को अंतिम माना जाएगा। ये निवेदन था Indira Gandhi की तरफ से। 24 जून को इस पर फैसला आया अगले ही दिन। और ध्यान रखना, इस समय सुप्रीम कोर्ट में छुट्टियां चल रही थी गर्मी की, तो समर वेकेशन चल रहे थे। समर वेकेशंस में कुछ ही जजेस होते हैं जो वेकेशन बेंच पे काम करते हैं। इस वेकेशन बेंच में जो व्यक्ति जिनको केस सौंपा गया था उनका नाम था वी आर कृष्ण अय्यर। भारत के सबसे महान जजेस में से एक माने जाते हैं वी आर कृष्ण अय्यर। पर वी आर कृष्ण अय्यर का भी एक कंटेक्स्ट है, और मैंने कहा ना कि बिना कंटेक्स्ट के आपको कुछ भी समझना ठीक नहीं होता है, कंटेक्स्ट देखना चाहिए। वी आर कृष्ण अय्यर केरल के रहने वाले थे। अगर आपने केरल का इतिहास पढ़ा हो तो केरल में उन्नीस सौ सत्तावन में जब भारत में दूसरे विधानसभा चुनाव हुए, लोकसभा प्लस विधानसभा चुनाव हुए, उन्नीस सौ सत्तावन में पहली बार हमारे देश में एक वामपंथी सरकार बनी जिसके मुख्यमंत्री थे ई एम एस नंबूदरीपाद। ये सरकार केरल में बनी और जैसी ही सरकार बनी बहुत लोगों के पेट में दर्द होने लगा। अमेरिका में सी आई ए के पेट में दर्द हुआ, कई लोगों को दिक्कत हुई। तो जो ई एम एस नंबूदरीपाद की सरकार थी, उस सरकार के मंत्रियों में से एक व्यक्ति का नाम था वी आर कृष्ण अय्यर. ये लॉ मिनिस्टर थे, जस्टिस के मिनिस्टर थे, साथ में होम मिनिस्टर भी थे। लेफ्ट ओरिएंटेशन के वामपंथी आदमी थे और बहुत बड़े समाज सुधारक थे। उनका मन करता था कि समाज में वंचित वर्गों की मदद करूं, उस बैकग्राउंड के व्यक्ति थे। उन्नीस सौ उनसठ में इस सरकार ने एक बिल निकाला जिसको बोलते हैं केरल एजुकेशन बिल, केरल शिक्षा विधेयक। और भी कई बिल निकाले, लैंड रिफॉर्म्स के बहुत सारे बिल निकाले। केरल शिक्षा विधेयक में कुल मिला के सार ये था कि जो वहाँ की प्राइवेट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन थे, स्कूल थे, मिशनरी स्कूल थे, उन सब का प्रबंधन भी सरकार अपने हाथ में ले सकती थी। उन सब के लिए कुछ रूल्स बनाए गए थे कि टीचर्स की सैलरी पूरी देनी होगी, टीचर्स का वेतन सरकार के अकाउंट से सीधे टीचर्स के पास जाएगा, ऐसे कुछ नियम बनाए गए थे।
इन नियमों से वहां की दो संस्थाएं उखड़ गईं। एक को बोलते हैं नायर सर्विस सोसाइटी, जो बहुत सारे स्कूल चलाया करती थी, कॉलेज चलाया करती थी, और एक सीरियन क्रिश्चियंस की एक संस्था थी जो वहां बहुत सारे मिशनरी स्कूल कॉलेज चलाती थी, वो भड़क गई। इन दोनों संस्थाओं ने मिलकर एक आंदोलन चलाया, वहां पर बहुत बड़ा आंदोलन चलाया। उस आंदोलन का दबाव सरकार पर था। रोचक बात है कि कांग्रेस के इतिहास में उन्नीस सौ उनसठ अकेला वर्ष है, उन्नीस सौ अठहत्तर से पहले एक साल के लिए Indira Gandhi बनी थी कांग्रेस की अध्यक्ष उन्नीस सौ उनसठ में। बहुत रोचक सा तथ्य है। उन्नीस सौ पचास में टंडन जी अध्यक्ष थे, इक्यावन से चौवन तक नेहरू खुद अध्यक्ष रहे, चौवन के बाद पांच साल तक यू एन ढेबर अध्यक्ष रहे, जो सौराष्ट्र के मुख्यमंत्री भी रहे थे पहले। उनसठ में Indira Gandhi बनी एक साल के लिए। साठ में संजीव रेड्डी आ गए, दो तीन साल वो रहे। फिर चौंसठ से सड़सठ के कामराज रहे, के कामराज के बाद दो साल निजलिंगप्पा रहे, फिर जगजीवन राम आ गए। इस तरह से सब चेंज होता रहा। उन्नीस सौ अठहत्तर में Indira Gandhi ने खुद अध्यक्ष पद संभाल लिया, जो अपने जीवन उन्नीस सौ चौरासी तक वो अध्यक्ष रहीं। फिर राजीव गांधी ने संभाला तो वो अपने जीवन पर्यंत अध्यक्ष बने रहे इक्यानवे तक। फिर कुछ साल जो प्रधानमंत्री रहे हमारे पी वी नरसिम्हा राव इक्यानवे से छियानवे वो रहे, फिर दो साल सीताराम केसरी रहे, और उन्नीस सौ अट्ठानवे के बाद से लगभग आज तक सोनिया गांधी अध्यक्ष हैं। बीच में दो साल राहुल गांधी बने, लेकिन तब से लगातार सोनिया गांधी ही अध्यक्ष हैं इस पार्टी की। उन्नीस सौ अठहत्तर से पहले केवल एक साल ऐसा था जब Indira Gandhi अध्यक्ष बनी थी उन्नीस सौ उनसठ में। और जब ये अध्यक्ष बनी और इनको दुख होता था कि केरल लगभग अकेला राज्य था जहां कांग्रेस की सरकार नहीं थी, तो इन्होंने अपने पिताजी को बहुत प्रेरित किया कि आर्टिकल तीन सौ छप्पन का प्रयोग करके इस सरकार को बर्खास्त कर दीजिए। और बहाना क्या था? केरल शिक्षा विधेयक और उसके विरुद्ध होने वाला जन आंदोलन। नेहरू जी बहुत आराम से ऐसी बातें नहीं मानते थे, वो संविधान की मर्यादाओं का बहुत गहराई से पालन करना पसंद करते थे, लेकिन पता नहीं ऐसा क्या दबाव था। उससे पहले तीन सौ छप्पन का प्रयोग केवल एक या दो मामलों में हुआ था। उन्नीस सौ तिरपन में पेप्सू जो स्टेट्स हैं, Patiala and East Punjab States Association जिसको बोलते हैं, यूनियन बोलते हैं, जो आजकल का पंजाब है लगभग वो हिस्सा मान लीजिए, उसको पेप्सू पहले बोलते थे, Patiala and East Punjab States Union. उन्नीस सौ तिरपन में वहां तीन सौ छप्पन का प्रयोग यानी कि राष्ट्रपति शासन पहली बार लगाया गया था। एक आध घटना और घटी, पर वो जेन्युइन घटनाएं थीं। उन्नीस सौ उनसठ में पहला दुरुपयोग हुआ तीन सौ छप्पन का, और जो सरकार गिरी थी उस सरकार के विधि मंत्री थे वी आर कृष्ण अय्यर, वकील थे ही अच्छे।
वकालत करते रहे। 1968 में केरल हाई कोर्ट के जज बने। 1971 में Indira Gandhi उनको विधि आयोग में लेके आ गई। विधि आयोग में दो साल मेंबर रहे, बहुत शानदार काम किया। लीगल एड का जो मैकेनिज्म आजकल आप सुनते होंगे, वो लीगल एड मैकेनिज्म के जनक वी आर कृष्णा अय्यर थे। पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, जनहित याचिकाओं के मामले में पी एन भगवती के साथ जो व्यक्ति बहुत एक्टिव थे वो वी आर कृष्णा अय्यर थे, मृत्युदंड के विरोधी थे। और सबसे बड़ी बात, मेनका गांधी फैसला जो आया था, उस मेनका गांधी फैसले में फैसला इन्होंने ही दिया था। व्यक्तिगत आज़ादी के, फ्रीडम के बहुत समर्थक थे। और 73 में, 1973 में सुप्रीम कोर्ट में इनकी नियुक्ति हुई थी और वो नियुक्ति भी श्रीमती Indira Gandhi की कोशिश से हुई थी। और बड़ी दुविधा थी, एक ऐसा व्यक्ति जज है जिसकी सरकार को गिराया था Indira Gandhi ने और आज उसकी सरकार का फैसला इस व्यक्ति के हाथ में था। पर ये बहुत गहरे जज थे, बहुत हल्के जज नहीं थे। आप समझ सकते हैं धर्म संकट कितना गहरा रहा होगा इनके सामने। बहरहाल Indira Gandhi का पक्ष कह रहा था कि एब्सोल्यूट स्टे दीजिए, राजनारायण का पक्ष कह रहा था कि स्टे का सवाल ही पैदा नहीं होता। शांति भूषण खड़े हुए थे अदालत में, शांति भूषण के खड़े होने का मतलब है कि कोई मजाक नहीं था। अंत में वी आर कृष्णा अय्यर ने फैसला दिया। पहली बात यह कही कि देखो ये वेकेशन बेंच है, इस केस का फैसला आने में टाइम लगेगा, मैं अभी जो आदेश दे रहा हूँ वो सिर्फ इंटरलोक्यूटरी ऑर्डर है। इंटरलोक्यूटरी ऑर्डर का मतलब है अंतरिम आदेश है, फाइनल जजमेंट नहीं, अंतरिम आदेश है। बेंच इसका फैसला करेगी, जब करेगी तब करेगी, अभी के लिए जो करना है मैं वो कर रहा हूं। दूसरा, एब्सोल्यूट स्टे नहीं दिया जा सकता, लेकिन पार्शियल स्टे दिया जा सकता है, यानी हम पूरे फैसले को स्टे नहीं करेंगे, कुछ हिस्से को स्टे कर सकते हैं। कौन से हिस्से को स्टे कर सकते हैं? तो उन्होंने कहा कि Indira Gandhi पीएम के तौर पर काम कर सकती हैं जब तक सुप्रीम कोर्ट का फाइनल जजमेंट ना आ जाए। पीएम के तौर पर काम करें, फैसले करें, सब कुछ करें, किंतु क्योंकि लोकसभा की मेंबरशिप को लेकर खतरा है, इसलिए वो लोकसभा के मेंबर के रूप में न तो सदन की बैठक में भाग ले सकती हैं, न वहां वोट डाल सकती हैं, और इसलिए उनसे निवेदन है कि वो जब तक फैसला ना आ जाए लोकसभा में, यानी कि सदन में रह जाएं, जाएं तो केवल अटेंडेंस लगाएं, लेकिन कार्यवाही में भाग ना लें, वोट ना डालें। उसका एक पक्ष यह भी था कि सदन की कार्यवाही के बारे में जुडिशरी के पास अधिकार भी नहीं होता कि वो उसके अंदर के बारे में नियम बना सकें। लेकिन हाँ, पीएम के रूप में काम कर सकती हैं और जब तक फाइनल फैसला नहीं आता, फाइनल फैसला तो जब बेंच करेगी तब करेगी। ये था कि छुट्टियों के बाद बेंच बैठेगी, फिर इसका जजमेंट जल्दी हो जाएगा।
एक सेंस में रिलीफ मिल गया था, क्योंकि पीएम के रूप में काम करने का मौका मिल ही गया था। लेकिन इतिहास में पहली बार ऐसा होने वाला था कि एक ऐसा पीएम है जिस पीएम को लोकसभा में घुसने की, यानी कि कार्यवाही में भाग लेने की परमिशन ही नहीं है। ये अपने आप में इतना अपमानजनक होने वाला था कि कांग्रेस के लोगों ने भी कहा कि इससे तो बात नहीं बनेगी, ये तो ऐसा जजमेंट है कि इससे फायदा नहीं होगा। ये जजमेंट 24 जून को आया, 23 जून को शुरू हुई बात, 24 जून को जजमेंट आ गया। 24 जून को जैसे जजमेंट आया, जेपी ने घोषणा कर दी कि भाई हम कल यानी कि 25 जून को एक बहुत बड़ी रैली करेंगे दिल्ली में, और घोषणा की अब Indira Gandhi को इस्तीफा देना ही होगा। Indira Gandhi अपने घर में थी। 24 जून की शाम को विचार विमर्श चल रहा था, क्या करें, कैसे करें, क्या ना करें। 25 जून को जेपी की रैली हुई। 24 जून को जेपी के पास, जेपी की बातों के बारे में Indira Gandhi के पास एक संदेश आया खुफिया विभाग से कि हो सकता है कि जेपी कुछ ऐसी बातें रैली में बोलें जिससे देश में अराजकता फैल जाए। जैसे वो सेना और पुलिस और अर्धसैनिक बलों से कह सकते हैं कि वो सरकार के आदेश मानने से मना कर दें और वो भी विद्रोह में शामिल हों, सैन्य विद्रोह या म्यूटनी जैसा कुछ हो जाए, ये आशंका है, ये खतरा है। तो बड़ा खतरा था। 25 जून को रैली हुई, अथाह भीड़ थी रैली में, और उस रैली में जेपी ने सचमुच ये बातें कही, पुलिस से कहा, सेना से कहा कि आप भी ऐसी सरकार का आदेश मानने से मना कर दीजिए जो सरकार संविधान के नियमों के तहत काम नहीं करती है। सरकारी अधिकारियों, कर्मचारियों सबसे अपील की कि वो सब सरकार के विरुद्ध आंदोलन में भाग लें और सरकार को न चलने दें। मोरारजी ने एक पत्रकार से कहा कि Indira Gandhi इस आंदोलन को झेल नहीं पाएंगी, हम उनके घर के बाहर लाखों की संख्या में इकट्ठे हो जाएंगे, ना वो घर से निकल पाएंगे, ना घर के अंदर कोई जा पाएगा, वो सरवाइव नहीं कर पाएंगे इस आंदोलन में। जब ये सब हो गया और जेपी ने साफ कह दिया कि 29 जून तक का समय दे रहे हैं, 29 जून से हम अनिश्चितकालीन हड़ताल शुरू करेंगे और वो फैसला होके ही रहेगा उसके बाद। तो अब ये 25 जून के शाम का समय है, ये सब घोषणाएं हो चुकी हैं। Indira Gandhi अपने घर में हैं, उनके सलाहकारों में संजय गांधी हैं। जो बड़ा बेटा है राजीव गांधी, उसका पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट एकदम नहीं था, वो इंडियन एयरलाइंस का पायलट था और वो इन चीज़ों से दूर रहता था। छोटा बेटा संजय गांधी बहुत एक्टिव रहता था। संजय गांधी का सबसे अच्छा दोस्त लंगोटिया यार समझ लीजिए, उसका नाम था बंसीलाल, जो हरियाणा का मुख्यमंत्री था। Indira Gandhi का अच्छा दोस्त, उसका नाम था सिद्धार्थ शंकर रॉय, जो पश्चिम बंगाल का मुख्यमंत्री था। ये सब उस दिन Indira Gandhi के साथ थे।
साथ में थे आर के धवन, जो Indira Gandhi के स्टेनो थे, लेकिन वो धीरे धीरे काफी नजदीक उस कोटरी का मेंबर हिस्सा बन गए थे जो सबसे गहरे फैसले करते थी। साथ में थे पी एन धर, और पी एन धर वो व्यक्ति थे जो पी एन हक्सर के रिटायर होने के बाद से Indira Gandhi के प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे, यानी कि भारत के सबसे ऊंचे नौकरशाह थे, यूं समझ लीजिए। ये सब लोग उस समय Indira Gandhi के साथ में थे। खूब बहस हुई। Indira Gandhi ने सिद्धार्थ शंकर रॉय को बुलाया। सिद्धार्थ शंकर रॉय पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री होने के साथ साथ एक बहुत प्रसिद्ध वकील भी थे, और Indira Gandhi ने उनसे पूछा कि भाई क्या किया जाए। धीरे धीरे सहमति बनी, कुछ ऐसा करना चाहिए कि सरकार चलती रहे। सिद्धार्थ शंकर रॉय को कहा गया कि तुम सोचो जरा, संविधान पे गौर करो। सिद्धार्थ शंकर रॉय ने दो तीन घंटे संविधान को ध्यान से पढ़ा। हालांकि कुछ लोग कहते हैं कि पहले से तय था, लेकिन उस दिन ये सब अभ्यास नाटक किया गया। और तब सिद्धार्थ शंकर रॉय ने कहा, देखिए संविधान में एक अनुच्छेद है तीन सौ बावन, उसके तहत आपात की घोषणा की जा सकती है और उस समय सरकार की सारी शक्तियां हमारे हाथ में आ सकती हैं। फिर यह भी कहा कि उसके पहले से दो बार तीन सौ बावन लगा चुके हैं, उन्नीस सौ बासठ में लगाई थी, उन्नीस सौ इकहत्तर में लगाई थी, वो दोनों चल ही रही हैं घोषणाएं, रुकी नहीं है। तो बाकी लोगों ने पूछा फिर से लगाने की क्या जरूरत है जब वो लगी हुई है? तो उन्होंने कहा कि नहीं, वो बाह्य आपात है, एक्सटर्नल Emergency थी। अब क्योंकि एक्सटर्नल थ्रेट नहीं है, युद्ध नहीं है, अब जो हम लगाएंगे वो होगी इंटरनल Emergency. पहले वाली दोनों थी एक्सटर्नल Emergency, दोनों लगती हैं तीन सौ बावन में ही, पर कारण अलग अलग होता है। और इंटरनल Emergency लगाने के लिए हम ग्राउंड ये लेंगे कि जेपी ने जनता से अपील की है, सेना से अपील की है, पुलिस से अपील की है कि वो सरकार की बात ना माने। ये सीधे सीधे गृह युद्ध की स्थिति है, और यदि गृह युद्ध की स्थिति है तो आंतरिक अशांति मान सकते हैं, क्योंकि तीन सौ बावन में लिखा है यदि युद्ध हो, बाह्य आक्रमण हो या आंतरिक अशांति हो, इंटरनल डिस्टरबेंस हो, तो इसका मतलब है कि इन आधारों पर केंद्र सरकार अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत देश में या देश के किसी हिस्से में आपात की घोषणा कर सकती है। हाँ, ये जरूरी होता है कि दो महीने के अंदर उस दोनों हाउसेस से मेजोरिटी से, मतलब स्पेशल मेजोरिटी से पास करवाया जाए। अब तो एक महीना हो गया, उस समय दो महीने का नियम था। तो मैंने कहा ठीक है, वो भी करवा लेंगे, लेकिन अभी तो फिलहाल ये है कि इसको लगाएं। तय हो गया कि आंतरिक अशांति के नाम पर आपात की घोषणा की जाएगी। उसके बाद Indira Gandhi ने सिद्धार्थ शंकर रॉय से कहा कि तुम राष्ट्रपति को जाकर समझाओ। तो उन्होंने कहा कि देखिए, मैं पश्चिम बंगाल का मुख्यमंत्री हूँ, ये शोभा नहीं देता कि मैं ये बात करने के लिए जाऊं, आपको जाना चाहिए। फाइनली Indira Gandhi और सिद्धार्थ शंकर रॉय दोनों गए राष्ट्रपति जी से मिलने, और राष्ट्रपति कौन थे? फखरुद्दीन अली अहमद साहब थे।
बड़े विनम्र आदमी थे। Indira Gandhi की बात को टालना, खारिज करना मजाक थोड़ना है। पाकिस्तान ने टाला था, पाकिस्तान के दो हिस्से हो गए थे, तो Indira Gandhi से टकराना आसान थोड़ना है। शेख अब्दुल्ला बेचारे कब तक उछलते रहे पाकिस्तान के भरोसे कि कश्मीर लौटूंगा, मैं वहाँ का मुख्यमंत्री बनूंगा, कश्मीर स्वतंत्र होगा। जब Indira Gandhi ने पाकिस्तान के दो हिस्से कर दिए तो शेख अब्दुल्ला ने फिर विचार विमर्श करना शुरू किया, संवाद शुरू किया और 1975 में ही, बल्कि उन्नीस सौ, हाँ, पचहत्तर में फरवरी में जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री बन गए शेख अब्दुल्ला। कांग्रेस पार्टी से बने, न कि अपनी पार्टी से, नेशनल कॉन्फ्रेंस से बने। ये सब Indira Gandhi से टकराना मजाक थोड़ना था। अहमद साहब के पास गई इंदिरा जी और बताया कि देखिए देश के हालात ऐसे ऐसे हैं, तो सोच रहे हैं कि देश में Emergency लगा देते हैं। अहमद साहब ने पूछा उनसे कि क्या आपने कैबिनेट से बात की इस बारे में, और कोई उपाय नहीं है? तो इंदिरा जी बोली और कोई उपाय नहीं है। पूछा कैबिनेट से बात की? बोले कैबिनेट से बात अभी तो नहीं कि कर लेंगे, अभी माहौल ऐसा नहीं है, बात करेंगे तो बात लीक हो जाएगी, लेकिन हाँ जैसी घोषणा होगी हम तुरंत बात कर लेंगे, अब तनाव मत लीजिए, हम, मेरा वायदा है कि बात कर लेंगे। एक घंटा बात हुई, अंत में अहमद साहब बोले ठीक है मैडम, आप ऑर्डर भेज दीजिए Emergency का, मैं साइन कर दूंगा। फिर ये लोग वापस गए। Indira Gandhi के घर में पी एन धर साहब ने ऑर्डर की भाषा तैयार की और जब ऑर्डर तैयार हो गया रात को 9-10 बजे के आसपास, तब आर के धवन जी को भेजा गया कि जाओ राष्ट्रपति साइन करवा लो। वो राष्ट्रपति के पास गए, राष्ट्रपति ने साइन कर दिया। रात को 10 बजे, 25 जून को रात को 10 बजे के आसपास ऑर्डर पर साइन हुआ, Emergency तुरंत प्रभाव से लागू हो गई। फिर घर में मीटिंग चल रही थी। संजय गांधी और बंसीलाल इस मूड में थे कि जिन जिन ने परेशान किया मैडम को या मम्मी को, उन सबको उठा के जेल में डालना है। सिद्धार्थ शंकर रॉय इस पक्ष में नहीं थे, पर चलनी किसकी थी इसमें। रात को 3 बजे सारे नेताओं को उठा के जेल में ठूंस दिया गया। जेपी और मोरारजी को उठा के ले गए हरियाणा में एक अतिथि गृह में कि अब शांति से यहाँ रहो, चू चपड़ मत करना, आराम से यहाँ रहो। उनको नहीं पता था कि अभी लंबे समय तक रहना है, पर आप रहो से यहाँ आराम से। बाकी सबको उठा उठा के जेल में ठूंस दिया। एक दो बड़े महाराजा महारानी परिवार के लोग, महारानी गायत्री देवी भी थी उनमें एक, और विजया राजे सिंधिया भी थी, उन सबको ठूंस दिया जेल में। तो महलों से सीधे जेल की यात्रा उनकी हुई, तो वो उसके भी प्रसंग बहुत रोचक बाद में सामने आए। Emergency में ये सब होना शुरू हुआ और फिर इंदिरा जी बोले कि 26 तारीख को सुबह 6 बजे कैबिनेट की मीटिंग बुला लो। 25 की रात भर वो जागी, 3 4 साढ़े चार बजे तक। 6 बजे कैबिनेट की मीटिंग उनके घर के साथ वाले ऑफिस में हो गई। 8 कैबिनेट मिनिस्टर आए थे, 9 दिल्ली में थे नहीं उस समय।
आठों बैठे, इंदिरा जी आई, उनको बताया। इंदिरा जी की मीटिंग में केवल इंदिरा जी बोलती थी, बाकी लोग केवल हाँ करने के लिए आते थे। करण सिंह भी थे, आई के गुजराल भी थे, बाकी जो मंत्री थे वो लोग भी थे। सबको बताया कि देश के हालात आप देख ही रहे हैं, तो अंत में ये तय हुआ है। और जैसे मंत्री लोग आए उन सबको इमरजेंसी की घोषणा और गिरफ्तार किए गए नेताओं की सूची पकड़ा दी पहले की, पढ़ लो भाई, उसके बाद बात शुरू करेंगे। एक भी मंत्री ने एक भी वाक्य नहीं बोला। केवल स्वर्ण सिंह, स्वर्ण सिंह ने एक वाक्य पूछा कि गिरफ्तारी किस कानून के तहत हो रही है। इंदिरा गांधी ने आवाज दिया, बहुत कम आवाज में बात हो रही थी, कोई सुन नहीं पाया, लेकिन शायद उन्होंने कहा मीसा के तहत हो रही है, एम I S A, मीसा। ये मीसा क्या होता है अगला जब सेशन लूंगा तो उसमें विस्तार में समझाऊंगा। Maintenance of internal security act, एक बहुत खतरनाक कानून था। मजाक में लोग बोलते थे maintenance of Indira and Sanjay act, तो ये भी मजाक चलता था इसके बारे में, लेकिन maintenance of internal security act एक तरह का प्रिवेंटिव डिटेंशन का एक्ट था जो उस समय 1971 से चल रहा था देश में। कोई मंत्री कुछ नहीं बोला। कैबिनेट मीटिंग आधे घंटे में समाप्त हो गई। बाहर निकले तो संजय गांधी ने इंद्र कुमार गुजराल, जो कि सूचना प्रसारण मंत्री थे, उनसे कहा कि आज से किसी भी अखबार, किसी भी रेडियो पर कुछ भी न्यूज़ जाएगी तो पहले मुझे दिखा देना। गुजराल साहब ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। संजय गांधी ने कहा कि ये करना होगा। गुजराल साहब ने कहा, मतलब जैसा कि कैथरीन फ्रैंक ने लिखा है, कि इंदिरा जी और कांग्रेस पार्टी से मेरा संबंध तुम्हारे पैदा होने से पहले का है। अगले दिन फिर संजय गांधी का आदेश पहुंचा कि बीबीसी के जर्नलिस्ट मार्क टली को गिरफ्तार कर लो और कस के पीटो उसको। इन्होंने कहा नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, हमारे मिनिस्ट्री का ये काम नहीं होता है। और संजय गांधी के दोस्तों ने जो आरोप लगाया मार्क टली पे, वो आरोप बाद में झूठा निकला। लेकिन जब इंद्र कुमार गुजराल ने आदेश मानने से मना किया तो अगले ही दिन उनको हटा के विद्याचरण शुक्ला को बनाया गया सूचना प्रसारण मंत्री। आगे चल के स्वर्ण सिंह जो डिफेंस मिनिस्टर थे उनको भी हटा दिया गया और बंसीलाल को डिफेंस मिनिस्टर बना दिया गया। पूरी सरकार कंट्रोल में थी। सारे नेता जो विरोधी नेता थे वो सारे के सारे गिरफ्तार हो चुके थे, सब जेल के अंदर थे। अभी भी ये स्पष्ट नहीं था कि इंदिरा गांधी दरअसल चाह क्या रही है, कितना लंबा चाह रही है, क्योंकि जेपी के गिरफ्तार होने के तुरंत बाद पीएन धर ने जेपी से वार्ताएं की, निवेदन किया कि सर आप मान जाइए, चीजों को शांति से कीजिए, इलेक्शन छिहत्तर में होना ही है, फरवरी मार्च में, छह आठ महीने की बात है, अभी आप आंदोलन स्थगित कर दीजिए, छिहत्तर के इलेक्शन में हरा दीजिएगा, ऐसा क्या है। और इंदिरा गांधी ने चौहत्तर में चैलेंज किया था जेपी को कि आप आंदोलन जो इतने कर रहे हैं, अगर इतना ही दम है, सच में जनता आपको बहुत प्यार करती है, तो इलेक्शन में आइए छिहत्तर में।
और जेपी ने कहा था ठीक है, देख लेंगे इलेक्शन में आपको। तब से वो इलेक्शन के लिए काफ़ी एक्टिव हो गए थे। पीएन धर ने कहा कि हमें अच्छा नहीं लग रहा कि आप गिरफ्तार हैं, हम चाह रहे हैं कि सब चीज़ें खत्म हो, आंदोलन मत कीजिए, छिहत्तर का इलेक्शन आने वाला है। सहमति बन नहीं पाई शायद। जेपी भी थोड़ा थोड़ा मूड बनाने लगे थे कि हाँ अब मैं आंदोलन उतना करने के पक्ष में नहीं हूँ। स्वास्थ्य भी ठीक नहीं था उनका, और उनको बल्कि अक्टूबर में स्वास्थ्य बिगड़ा काफ़ी ज़्यादा। अंत में उनको उनको दिक्कत थी किडनी की, चंडीगढ़ लेके गए, वहाँ डॉक्टर्स ने हाथ खड़े कर दिए। फिर मुंबई जसलोक हॉस्पिटल ले गए, वहाँ एडमिट किया, जान बची। सरकार की जान निकल गई थी इस कल्पना से कि अगर जेपी को जेल में कुछ हो गया तो क्या होगा। खैर वो बच गए और नवंबर में उनको रिहा कर दिया गया। 1975 में उसी साल रिहा कर दिया गया था। Indira Gandhi पसोपेश में थी कि क्या करूं। उनकी पहली चिंता यह थी कि इमरजेंसी की डिक्लेरेशन गलत साबित ना हो जाए, इसलिए उन्होंने सबसे पहले अड़तीसवां संविधान संशोधन कर दिया। और दूसरी चिंता उनको ये थी कि जो मेरे खिलाफ इलाहाबाद हाई कोर्ट का फैसला है उससे कैसे निपटूं, उसको निपटाने के लिए उन्होंने उनतालीसवां संविधान संशोधन कर दिया। ये दोनों संविधान संशोधन कब किए? 21 जुलाई, 25 जून की रात को इमरजेंसी लागू हुई, उसके एक महीने के अंदर 21 जुलाई को संविधान संसद का अधिवेशन हुआ। नियम था कि दो महीने के अंदर दोनों हाउसेस से इस प्रस्ताव को पारित करवाना होगा कि इमरजेंसी क्यों लगाई गई है, तो करवाना ही था। 21 जुलाई को दोनों हाउसेस में पारित कर दिया। लोकसभा में 336 लोग समर्थन में थे, उनतालीस विरोध में थे। राज्यसभा में 136 और 33, दो तिहाई बहुमत धूमधाम से Indira Gandhi के पक्ष में था। इमरजेंसी लागू हो गई संसद की सहमति से। फिर उसी सेशन में कुछ ही दिनों में अड़तीसवां संविधान संशोधन आया। तब तक Indira Gandhi संसद को महत्व कम देने लगी थी। वो क्या करती थी कि जब संसद का सत्र चलता था तो एक्ट लेके नहीं आती थी, बिल लेके नहीं आती थी। सत्र खत्म होते ही अध्यादेश जारी करती थी। अध्यादेश जारी करने में सरकार को दिक्कत कम रहती है, एक झटके में काम हो जाता है। और अगला सेशन जब आया तो उसके बाद वही अध्यादेश का ड्राफ्ट उसके अंदर ले गए, एक्ट पारित करवा लिया। शुरुआती बहस से बचने का उपाय कई सरकारें ऐसा करती हैं। इसमें क्या किया कि अनुच्छेद 123 में चौथी क्लॉज जोड़ दी, 213 में चौथी क्लॉज जोड़ दी, दो सौ उनतालीस बी में चौथी क्लॉज जोड़ दी, और इन सबका एक ही मतलब होता है अध्यादेश निकालने की शक्ति, ऑर्डिनेंस की पावर। 123 के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश निकालता है, 213 के तहत राज्यपाल निकालता है, दो सौ उनतालीस बी के तहत यूटीएस के एडमिनिस्ट्रेटर जो होता है वो अध्यादेश निकालता है। इन तीनों में एक एक क्लॉज जुड़वा दी चौथी, जिसका मतलब था कि जब भी ऐसा अध्यादेश निकाला जाएगा उस अध्यादेश में राष्ट्रपति या राज्यपाल या प्रशासक की मंशा पर या उसे संतोष पर सुप्रीम कोर्ट में जुडिशियल रिव्यू नहीं होगा। एनजेआर का मतलब नो जुडिशियल रिव्यू, कोई रिव्यू नहीं होगा।
साथ में उनको चिंता थी इमरजेंसी की डिक्लेरेशन की। तो इमरजेंसी तीन प्रकार के देश में होती है, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ। तीन सौ बावन जिसके तहत लगाया था राष्ट्रीय आपात, तीन सौ छप्पन का मतलब किसी राज्य विशेष में राष्ट्रपति शासन जिसको बोलते हैं वो, और तीन सौ साठ का मतलब वित्तीय आपात, जिसकी खबरें आजकल चल रही हैं लॉकडाउन के समय कि क्या हमारा देश पहली बार वित्तीय आपात फाइनेंशियल इमरजेंसी में जाने वाला है। इन तीनों के कंटेक्स्ट में लिखवा दिया गया कि यदि कभी सरकार इनमें से कोई आपात लगाती है तो उस मामले में भी जुडिशरी कोई रिव्यू नहीं करेगी, नो जुडिशियल रिव्यू। राष्ट्रपति ने सोच लिया है, मान लिया है तो मान लिया है, सुप्रीम कोर्ट को इसके बारे में दिमाग खराब नहीं करना, अपना दिमाग लगाना नहीं है। एक चिंता और थी उनको तीन सौ बावन में, तो तीन सौ बावन में क्लोज नंबर चार एक और बना दिया गया, अब तो चेंज हो गया है, उस समय जो बनाया था। आपको ध्यान होगा मैंने आपसे कहा था कि सिद्धार्थ शंकर राय ने कहा था कि दो डिक्लेरेशंस पहले से इमरजेंसी की हैं जो बाह्य आपात वाली हैं। सरकार को भय था कि कहीं ऐसा ना हो कि सुप्रीम कोर्ट ये कह के खारिज कर दे कि जब पहले से थी ही तो नहीं क्यों लगा दी, या ये कि आंतरिक अशांति हुई तो नहीं थी, संभावना ही तो थी। तो इसमें लिखवा दिया कि पहली बात तो आपात की घोषणाएँ एक से ज़्यादा हो सकती हैं और ये सारी एक साथ चल सकती हैं, इसमें कोई समस्या नहीं है, अलग-अलग आधार पे हो, अलग-अलग घोषणाएँ हो, एक साथ हो, कोई समस्या नहीं। दूसरी बात, केवल युद्ध हो जाएगा, केवल बाह्य आक्रमण होगा, केवल आंतरिक अशांति हो जाएगी उसके बाद होगा, ऐसा नहीं है। आशंका के आधार पर भी आपात की घोषणा की जा सकती है। और ये आशंका वाला पॉइंट इसलिए था कि अगर सुप्रीम कोर्ट इस पर बात करना चाहे तो हमारे पास तर्क हो कि जेपी की घोषणा के बाद ये आशंका हो गई थी कि म्यूटिनी या सैनिक विद्रोह हो सकता है, इसलिए हमें ऐसा करना पड़ा। ये करते ही इमरजेंसी की डिक्लेरेशन को लेकर वो निश्चिंत हो गई कि अब इसको तो कोई हाथ लगा नहीं पाएगा। सुप्रीम कोर्ट वैसे भी इस समय दबाव में था और ऊपर से आपको पता है इस समय चीफ जस्टिस जो थे ए एन रे थे, और ए एन रे माना जाता था कि वो Indira Gandhi का समर्थन या पक्ष करने वाले चीफ जस्टिस हैं। तो और सुप्रीम कोर्ट ने पूरी इमरजेंसी के उन्नीस महीने में एक भी ऐसा फैसला नहीं दिया जो Indira Gandhi सरकार के खिलाफ हो, महत्वपूर्ण फैसला हो। और सुप्रीम कोर्ट बहुत शानदार काम करने के लिए विख्यात है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की पूरी शान में जो बट्टा लगा है कुछ मामलों में, उनमें से एक मामला है हेबियस कॉर्पस केस, जो इसी इमरजेंसी के दौरान हुआ, जिसका जिक्र आज तो नहीं करेंगे। उसका संबंध मीसा से है, maintenance of internal security act, उससे संबंध है, उसको हम अगली क्लास में देखेंगे क्योंकि वो थोड़ा बात की बात है। अब Indira Gandhi को एक ही भय था कि इलाहाबाद हाई कोर्ट का जो फैसला मेरे खिलाफ आया था उसका मैं क्या करूं। तो उन्होंने क्या किया, सबसे पहले एक एक्ट पारित किया, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट जो था उसमें संशोधन किया। इसमें संशोधन को अंजाम ठीक से देने के लिए एक नया एक्ट ही बना दिया जिसको बोलते हैं इलेक्शन लॉज अमेंडमेंट एक्ट।
निर्वाचन विधि संशोधन अधिनियम, इलेक्शन लॉज अमेंडमेंट एक्ट। ध्यान रखना है, ये एक्ट हो या ये एक्ट हो, ये सारे एक्ट बराबर स्तर के होते हैं, एक एक्ट से दूसरे एक्ट में संशोधन किया जा सकता है। इलेक्शन लॉज अमेंडमेंट एक्ट के तहत क्या किया, इसमें इन्होंने कहा कि हम रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट में कुछ संशोधन करेंगे इसके तहत, और संशोधन किया मुख्य रूप से दो धाराओं में, एक किया आठ ए में और एक किया एक सौ तेईस सात में। आप ध्यान कर पा रहे होंगे दोनों धाराएं। एक सौ तेईस सात में जो सरकारी कर्मचारियों के इलेक्शन में पार्टिसिपेशन के बारे में थी, लिखवा दिया साफ साफ, यदि कोई सरकारी कर्मचारी किसी नेता की रैली में थोड़ा बहुत हेल्प करता है, मंच लगाता है, माइक लगाता है, इत्यादि इत्यादि, तो इन चीज़ों को गलत या भ्रष्ट गतिविधि नहीं माना जाएगा, करप्ट प्रैक्टिस इन चीज़ों को नहीं माना जाएगा। बात ही खत्म कर दी। दूसरा क्या किया, अब उन्होंने इस्तीफा किस दिन दिया, किस दिन से इनके यहाँ ज्वाइन किया था, ये कैसे तय हो, घोषणा कर दी कि किसी सरकारी कर्मचारी की ज्वाइनिंग के मामले में या इस्तीफा उसने दिया उस मामले में, उस मामले में कौन सी तिथि प्रामाणिक है, ये तिथि तय करने का अधिकार उसी घोषणा से होगा जो घोषणा सरकार करेगी, किसी और तरीके से तय नहीं किया जाएगा। यानी अगर सरकार ने घोषणा कर दी, मान लीजिए कि यशपाल कपूर ने सात जनवरी से काम शुरू किया, तेरह जनवरी को इस्तीफा दिया, और सरकार ज़्यादा आगे बढ़ के बोले कि आपका इस्तीफा एक जनवरी से स्वीकार किया जाता है, तो एक जनवरी ही डेट मानी जाएगी, तेरह जनवरी नहीं मानी जाएगी। इसका मतलब ये था। फिर आठ ए में क्या कर दिया कि यदि किसी व्यक्ति को कन्विक्ट किया भी जाता है, गलत उसने किया, अपराध किया, चुनाव अपराध किया है, तो भी जो दंड है छह साल वाला वो फिक्स नहीं होगा। जो भी दंड होगा उस दंड के लिए जो दिया जाएगा उसके बाद उस व्यक्ति के पास अधिकार होगा कि वो राष्ट्रपति के पास जा सके अपने दंड को माफ करवाने के लिए या कम करवाने के लिए। राष्ट्रपति उसकी याचिका पर विचार करेगा, इलेक्शन कमीशन से विचार करने के बाद अंतिम फैसला करेगा। और साथ में कह दिया कि जिन लोगों को पहले दंडित किया जा चुका है या पहले सजा का फैसला आ चुका है, वो भी राष्ट्रपति के पास जाके अपने दंड को खारिज करवाने के लिए निवेदन कर सकेंगे। रास्ता खोल लिया कि वहां जाएंगे। और अंतिम बात इसमें लिख दी कि इस एक्ट के सारे प्रावधान रिट्रोस्पेक्टिव होंगे। रिट्रोस्पेक्टिव का मतलब होता है कि भूतकाल से लागू होंगे, आज से लागू नहीं होंगे। और इसमें लिखा है कि ये सारे प्रावधान इस तरह से लागू होंगे जैसे कि ये शुरू से ही चल रहे थे, अभी लागू नहीं हुए हैं, रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से लागू होंगे। इस एक्ट का सेक्शन टेन जो लास्ट सेक्शन है उसमें ये बात लिखी हुई है।
अब तो सारी बातें स्पष्ट हो गई थी। इसके बाद क्या बचता है? इसके बाद एक ही बात बचती थी, कहीं सुप्रीम कोर्ट इसी को ना खारिज कर दे, इलेक्शन लॉज अमेंडमेंट एक्ट 1975 को ही ना खारिज कर दे। तो Indira Gandhi ने तुरुप का इक्का अपना निकाला और वो तुरुप का इक्का है उनतालीसवां संविधान संशोधन, जो 10 अगस्त 1975 को पारित हुआ। मैंने आपसे क्लास की शुरुआत में कहा था कि आज हम 10 अगस्त 1975 तक चलेंगे या 14 तक चलेंगे, इसके बाद 4 दिन बाद की ये घटना और ले लेंगे, आज उतना करके छोड़ देंगे। उनतालीसवां संविधान संशोधन हमारे देश के सबसे बुरे संशोधनों में से एक है। इसमें क्या किया? इसमें इन्होंने एक तो संशोधन किया आर्टिकल 71 में, उसके बाद तीन सौ उनतीस ए नाम से एक आर्टिकल जोड़ दिया और कुछ संशोधन किए नाइन्थ शेड्यूल में। इसकी शुरुआत में किसी भी एक्ट को अगर आप पढ़ेंगे उसकी शुरुआत में लिखा होता है उद्देश्य क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है इसका। इन्होंने लिखा कि देखो भाई, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का चुनाव होता है, आर्टिकल 71 में व्यवस्था है कि यदि कोई डिस्प्यूट होगी तो सीधे सुप्रीम कोर्ट विचार करेगा उसके बारे में, बात ठीक है। लोकसभा विधानसभा के सांसद या विधायक है उनका हाई कोर्ट विचार करता है, ये भी ठीक है। लेकिन जो व्यक्ति प्रधानमंत्री है या लोकसभा का स्पीकर है उसका महत्व भी तो राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के बराबर है, उन्हें भी तो विशेष छूट मिलनी चाहिए इस चीज से। एक तो ये। दूसरा, आपको ध्यान होगा गुजरात विधानसभा भंग थी तो सवाल था कि गुजरात विधानसभा के बिना राष्ट्रपति का चुनाव हो सकता है या नहीं। एक ये चीज ध्यान रखनी थी, तो 71 में लिखवा दिया यदि राष्ट्रपति का चुनाव है और उस समय निर्वाचक मंडल में से कुछ लोग अनुपस्थित हैं या कोई विधानसभा भंग वगैरह है तो इस वजह से राष्ट्रपति का चुनाव नहीं रुकेगा। ये वही चीज है जो अनुच्छेद एक सौ तैंतालीस, वन फोर्टी थ्री के तहत 1974 में सुप्रीम कोर्ट की राय थी, उसी बात को लिखवा दिया कि संविधान में ही लिखवा दिया, बात ही खत्म हो गई। आर्टिकल 71 में ही संशोधन करवा दिया। तीन सौ उनतीस क्या है? 324 से 329 आर्टिकल जो है उनका संबंध निर्वाचन से, इलेक्शन से है। और 329 का हेडिंग है कि अदालतें निर्वाचन के मामले में क्या-क्या नहीं करेंगी, अदालतों को किस-किस काम से रोका गया है, उसको बोलते हैं आर्टिकल 329। और 329 में ए जुड़वा दिया और उसमें लिखवा दिया, सरल भाषा में अगर कहूं, यदि कोई व्यक्ति प्रधानमंत्री या स्पीकर है लोकसभा का, राज्यसभा नहीं, क्योंकि राज्यसभा का जो चेयरमैन होता है वो उपराष्ट्रपति ही होता है, और राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के लिए पहले ही प्रावधान है कि उनके इलेक्शन डिस्प्यूट सुप्रीम कोर्ट ही मैनेज करता है।
तो यदि प्रधानमंत्री या स्पीकर, लोकसभा के स्पीकर के चुनाव का मसला होगा तो उस डिस्प्यूट को केवल उस अथॉरिटी के पास भेजा जाएगा जो अथॉरिटी तीन सौ उनतीस बी में मेंशन्ड है। वो अथॉरिटी फैसला करेगी और उस अथॉरिटी के फैसले के अनुसार कार्यवाही होगी, अन्यथा नहीं होगी। ये नियम कर दिया गया और साथ में स्पष्ट कर दिया कि जो भी अथॉरिटी इस मामले में जो एक्शन लेगी उसके मामले में कोई भी अदालत रिव्यू नहीं करेगी, नो जुडिशियल रिव्यू, बात ही नहीं करेगी उसके बारे में। यानी कि प्रधानमंत्री और लोकसभा अध्यक्ष के चुनाव को हाई कोर्ट की हदों से बाहर निकाल लिया सीधे। और तीसरी बात ये कर दिया रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से कि ये प्रावधान इस तरह से लागू होगा जैसे हमेशा से ही लागू था, और यदि कोई इलेक्शन पिटीशन किसी ने पहले से कर भी दी है सेटल, कोई फैसला दिया भी है, उस फैसले पर भी ये व्यवस्था लागू हो जाएगी, ये प्रावधान कर दिया, यानी कि इलाहाबाद हाई कोर्ट का फैसला अमान्य हो जाएगा। अंतिम खेल क्या खेला, नाइन्थ शेड्यूल में उस समय तक करीब 86 एंट्रीज थी, अब इन्होंने 87 से 124 तक बहुत सारी एंट्रीज उसके अंदर डाल दी। क्या क्या डाला, इंश्योरेंस का नेशनलाइजेशन था वो डाल दिया, एमआरटीपी डाल दिया, और ऐसे बहुत सारे कानून जो अमीरी गरीबी के बीच में बैलेंस करने के लिए थे, वो तो स्वाभाविक बात है, नाइन्थ शेड्यूल इसलिए बनी थी। लेकिन इसमें और क्या डाल दिया, इसकी एटी सेवन्थ एंट्री में डाल दिया रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट, और डाल दिया जो अभी बनाया था इलेक्शन लॉज अमेंडमेंट एक्ट 1975। आप खेल समझ रहे हैं? रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट की वजह से सजा हुई थी, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट में संशोधन किया, इलेक्शन लॉज अमेंडमेंट एक्ट में बना के आरपीए में फिर संशोधन किया, दोनों को रिट्रोस्पेक्टिव किया और दोनों को उठा के नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया ताकि इनके बारे में रिव्यू करने का स्कोप ही खत्म हो जाए। इतना ही नहीं, Emergency में जो कई हजार लोगों को गिरफ्तार किया गया उस एक्ट का नाम है मीसा। जो हेबियस कॉर्पस केस है, जो एडीएम जबलपुर वर्सेस शिवकांत शुक्ला बोलते हैं जिस केस को, वो मीसा के बारे में था। मीसा पे सवाल ना उठ सके इसलिए मीसा को भी डाल दिया नाइन्थ शेड्यूल में। मीसा का संबंध लैंड रिफॉर्म से नहीं था एकदम। और एक और कानून था जिसको बोलते हैं कोफेपोसा। ये दो एक्ट उस समय थे, मीसा और कोफेपोसा, जिनके तहत गिरफ्तारियां हुई थी। कोफेपोसा तस्करी के बारे में है, इसको कंजर्वेशन ऑफ फॉरेन एक्सचेंज और Protect and prevention of smuggling activities act बोलते हैं इसको, कोफेपोसा एक्ट है। इसके तहत भी प्रिवेंटिव डिटेंशन या प्रिवेंटिव अरेस्ट हो सकती है। इन दोनों को नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया, यानी इन सब के बारे में बात होगी ही नहीं, बात ही खत्म हो गई। इतना करने के बाद ऐसा लगने लगा कि अब Indira Gandhi का रास्ता एकदम साफ है। ये कहना मुश्किल है कि उनकी योजना क्या थी, कितना आगे तक Emergency को लेके जाने की योजना थी, लेकिन उनकी योजना यहां तक सफल हो गई। 7 नवंबर 1975 को सुप्रीम कोर्ट में उस केस की अगली सुनवाई हुई जिस केस में इनको टेम्परेरी बेनिफिट मिल गया था वी आर कृष्णा अय्यर के बेंच से, वेकेशन बेंच से, यानी राजनारायण वाला मामला जो इलाहाबाद हाई कोर्ट का मामला था उसकी अपील थी, उस अपील की सुनवाई हो रही थी। अपील की सुनवाई शुरू हुई। जजेस ने पूछा कि बताइए भाई दोनों पक्षों को क्या बोलना है। इतने में Indira Gandhi जी के वकील ने कहा कि जज साहब आप इस केस की सुनवाई कर ही नहीं सकते। उन्होंने कहा क्यों नहीं कर सकते भाई, ये क्या बात हुई। जज कौन थे? ए एन रे थे, प्लस 4 जजेस और थे। उन्होंने पूछा हम क्यों सुनवाई नहीं कर सकते? तो वकील ने कहा कि इस बीच में एक एक्ट पास हुआ है, इलेक्शन लॉज अमेंडमेंट एक्ट, जिसके तहत 123(7 और 8A representation of peoples act की दोनों धाराएं ही चेंज हो गई हैं जिनके तहत फैसला आया था। वो धाराएं रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से चेंज हुई हैं और ये दोनों एक्ट नाइन्थ शेड्यूल में चले गए हैं। इसके अलावा थर्टी नाइन्थ अमेंडमेंट संविधान में हो गया है जिसके तहत प्रधानमंत्री या स्पीकर के चुनाव से जुड़ी किसी याचिका पर विचार करने की शक्ति सुप्रीम कोर्ट के पास है ही नहीं। सुप्रीम कोर्ट में ए एन रे साहब थे, हालांकि हंसराज खन्ना भी उस बेंच में थे, लेकिन फिर बात हुई और अंत में यह फैसला हुआ कि अब चूंकि ऐसा हो गया है इसलिए सुप्रीम कोर्ट इस केस की सुनवाई नहीं करेगा और इस केस के इलाहाबाद हाई कोर्ट द्वारा किए गए फैसले को रद्द किया जाता है। Indira Gandhi सेफ हो गई। अब सवाल यह था कि जब सेफ हो ही गई तो एक अच्छा तरीका था कि 1976 में इलेक्शन करवा देने चाहिए थे। 1976 के मार्च में तो इलेक्शन हो जाने चाहिए थे। इलेक्शंस को सही टाइम पे नहीं करवाने की वजह क्या हो सकती है? इसकी एक वजह मैं अंतिम 5 मिनट में आपको बता के कोशिश करता हूं। फिर से बांग्लादेश के पास चलते हैं, जहां से बात को शुरू किया था। मैंने आपसे कहा था ना कि बांग्लादेश फिर से आएगा, अब आ गया है। बांग्लादेश में 1972 में मुजीब की सरकार बनी और जिसको मुजीबिज्म कहा गया। लोग बड़ी उम्मीद में थे कि शानदार तरीके से काम चलेगा देश में, पर चला नहीं।
1973 होते होते बांग्लादेश में अकाल पड़ा और ऐसा अकाल पड़ा कि वो सारी राष्ट्रवादी भावनाएं हवा हो गईं और लोग सड़कों पर आने लगे, आक्रामक होने लगे। मुजीब समझ नहीं पा रहे थे कि मैं इस सिचुएशन को कैसे हैंडल करूं। आखिर उन्होंने 1974 के दिसंबर महीने में क्या किया, देश में Emergency लगा दी। और Indira Gandhi ये सब देख रही थी, Indira Gandhi भी खतरे में थी और बांग्लादेश ने प्रेरणा दी कि देखो Emergency भी एक चीज होती है, Emergency लगा दी। इसके बाद 1975 की शुरुआत ही हुई थी जनवरी महीने में, वो थोड़ा और आगे बढ़ गए और उन्होंने कहा कि देश में पार्लियामेंट्री सिस्टम ठीक नहीं है। उन्होंने देश में प्रेसिडेंशियल सिस्टम शुरू कर दिया, राष्ट्रपतीय प्रणाली शुरू कर दी और खुद बन गए उसके तहत पहले प्रेसिडेंट, यानी कि सारी की सारी शक्तियां अपने हाथ में इकट्ठी कर ली। Indira Gandhi के चाटुकारों ने उनको भी सलाह दी कि मैडम प्रेसिडेंशियल सिस्टम लगाइए। बंसीलाल जी के बारे में तो कैथरीन फ्रैंक ने लिखा है कि उन्होंने संजय गांधी से यहाँ तक कहा है कि अरे बार बार इलेक्शन होता ही क्यों है, एक ही बार में संविधान में लिखवाओ कि मैडम राष्ट्रपति रहेंगी, जीवन पर्यंत राष्ट्रपति रहेंगी। संजय गांधी से बातचीत में उन्होंने ये कहा, कैथरीन फ्रैंक की स्टेटमेंट है। मुजीब इतने पे ही नहीं रुके। जून 1975, अब जून 1975 ध्यान रखिएगा, इधर भारत में Emergency लगने वाली है जून में, 25 जून आने वाला है। अब इन्होंने क्या किया, चीन जैसा मॉडल बनाया और कहा सिंगल पार्टी सिस्टम, अब से बांग्लादेश में एक ही पार्टी होगी, अवामी लीग, बस एक ही पार्टी होगी, उस पार्टी के अंदर इलेक्शन होते रहेंगे, उस पार्टी में जो जीतेगा वही नेता हो जाएगा, वही विधायक हो जाएगा, वही सांसद हो जाएगा, जैसे चीन में होता है वैसे ही। ये थोड़ा ज्यादा हो गया, न डेमोक्रेसी बची, न सोशलिज्म बचा, सेकुलरिज्म भी नहीं बचा, क्योंकि माइनॉरिटीज को अधिकार नहीं दिए गए, माइनॉरिटीज को बहुत रुलाया इस सरकार ने। तो जो चार सिद्धांत थे उनमें नेशनलिज्म अगर मान लें बचा, न सेकुलरिज्म बचा, न डेमोक्रेसी बची, न सोशलिज्म बचा। जनता नाराज होने लगी। 14 अगस्त, मैंने आपसे कहा था कि आज हम 14 अगस्त 1975 तक चलेंगे, अब वो आखिरी घटना आ गई है। 14 अगस्त की रात को सेना के कुछ टैंक निकले और मुजीब के घर को घेर लिया।
एक मेजर थे, मेजर हुडा, वो अंदर गए, मुजीब से मिले, एक कागज़ दिखाया जो मुजीब साहब का इस्तीफा था, शेख मुजीबुर रहमान का इस्तीफा था राष्ट्रपति पद से। कहा कि इसे साइन कर दीजिए। मुजीब भड़क गए, बोले तुम्हारी इतनी हिम्मत कैसे हुई? उनके दो बेटे भी साथ में आ गए थे, वो भी भड़क गए, कितनी हिम्मत कैसे हो गई। मेजर हुडा ने अगले एक मिनट में तीनों को गोली मार के ख़त्म कर दिया। शेख मुजीब की हत्या कर दी, दोनों बेटों की हत्या कर दी। उसके बाद ढूंढ ढूंढ के उनकी दोनों बहुओं की हत्या की, शेख मुजीब की पत्नी की हत्या की, उनका एक और छोटा बेटा था उसकी हत्या की, शेख मुजीब का भाई था उसकी हत्या की, और दो सर्वेंट से बहुत क्लोज उनकी भी हत्या कर दी। और एक रात में तख्ता पलट बांग्लादेश में हो गया। उस घर में केवल दो बच्चे बचे, उनकी बेटियां बची, शेख हसीना जो अट्ठाईस साल की थी और पश्चिमी जर्मनी में थी अपनी छोटी बहन रेहाना के साथ, वो बच गई। और उनको बांग्लादेश सरकार ने कह दिया कि लौटना मत। हालांकि वो लौटी और इक्कीस साल बाद वहां की प्रधानमंत्री बनी। आज भी वही प्रधानमंत्री वहां पर हैं इस समय। और जिस दिन ये घटना घटी, Indira Gandhi को काटो तो खून नहीं, उनको लगने लगा कि देश की पूरी ताकत जिस इंसान के हाथ में थी उसकी ऐसी नियति भी हो सकती है। उनको अपनी चिंता से ज़्यादा अपने बच्चों की चिंता होने लगी, बहुओं की, पोते पोते की चिंता होने लगी। और कुछ लोग कहते हैं कि वो उन्नीस सौ छिहत्तर में चुनाव करवाने के मूड में थी, किंतु इस घटना के बाद उनकी हिम्मत जवाब देने लगी। उनको लगने लगा कि ताकत अगर मेरे हाथ से निकल गई तो चीज़ें और बिगड़ जाएंगी। यहाँ तक कि अपने घर में लोगों की एंट्री बंद करवा दी, घर में कौन किस रूम में सोएगा ये चेंज करवा दिया। और इस बात की खबर ये मान के कि रात को अचानक हमला भी हो तो कोई समझ ना पाएगी कौन कहाँ पर है, किस कमरे में है। केवल दो लोग इस दुनिया में जानते थे कि Indira Gandhi किस दिन रात के समय किस कमरे में सोई हैं। उनमें से एक का नाम था संजय गांधी और एक का नाम था आर एन काव। और एक काव साहब वही हैं जो रॉ रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के प्रमुख थे, Indira Gandhi के दाएं हाथ थे। इस खौफ के साए में वो Emergency में थी। और उसी कई बार डरा हुआ आदमी बहुत आक्रामक हो जाता है। वो डरी भी हुई थी, आक्रामक भी थी, और उसी आक्रामक मानसिकता में उन्होंने इतने अधिकारों का उल्लंघन किया जनता के, इतनी गिरफ्तारियां मीस एक्ट के तहत, प्रेस या जर्नलिज्म का जो हाल किया, मीडिया का जो हाल किया, और फिर उन सब का कल्मिनेशन होता है बयालीसवां संविधान संशोधन। और बयालीसवें संविधान संशोधन के विपरीत उसके रिजल्ट को जीरो करने के लिए आए थे तैंतालीसवां और चवालीसवां। चवालीसवां प्रसिद्ध है, लेकिन फोर्टी थर्ड भी इसलिए आया था क्योंकि जनता पार्टी की सरकार ने दो ही संविधान संशोधन किए, तैंतालीस चवालीस।
बहुत लंबी क्लास आज की हो गई है, मेरे ख्याल से तीन चार घंटे की हो गई होगी। पिछली बार आपने जो कमेंट की, मुझे उम्मीद है कि आप फिर इसको भी देखेंगे, बड़ी साहस दिखाएंगे। मुझे बहुत दुख भी होता है इतनी लंबी क्लास लेके कि मैं आपका खून पी रहा हूँ बहुत ज़्यादा, <laughs> लेकिन टॉपिक्स ऐसे हैं कि उसमें इससे कम बात करके वो माहौल नहीं बनता जिस माहौल में जीने से उस चीज़ को समझना आसान हो जाता है। तो मेरा अपना मानना है कि पढ़ाई की प्रक्रिया इतनी रोचक होनी चाहिए कि डूब के पढ़ा जाए, डूब के पढ़ाया जाए। अगर आपको लंबा लगे तो कमेंट में लिख दीजिएगा कि लंबा है, छोटा कर दीजिए, मैं अगली बार से ध्यान रखूंगा। अगर अच्छा लगे तो लिख दीजिएगा कि हाँ इसी तरह से चाहिए। कुछ टॉपिक्स अगर आपको लगते हो कि इस पे आप सुनना चाह रहे हैं कुछ बातें तो लिखिए। जब तक लॉकडाउन चलेगा, क्योंकि अभी स्कूल कॉलेज इंस्टीट्यूट्स मुझे नहीं लगता कि तीन चार महीने शुरू हो पाएंगे, तो जब तक नहीं शुरू होंगे तो मैंने सोचा है कि मैं हर आठ दस दिन में जब भी मौका मिले, समय थोड़ा मुश्किल से मिल पाता है लेकिन हाँ मिल जाता है, तो आठ दस दिन में मैं एक कोई टॉपिक लेके अपने मन की बात टाइप से सारी बात आपसे कर लिया करूँगा, और अच्छा लगे तो आप देखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। अपनी जो भी राय हो लिख दीजिएगा, और यदि आपको सच में अच्छा लगता हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको ऐसा ना हो कि सूचना मिल नहीं पाई, आप अपने आप जान सकें ईमेल के माध्यम से। बहुत बहुत धन्यवाद, जल्दी फिर मिलेंगे। शुक्रिया।